कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग सब सही होंगे। My self CA Mahendra Bohra, जानते ही होंगे आप लोग, बट कोई न्यू आया है चैनल पे तो उसके लिए बता देता हूँ। आज हम लोग रिवीजन करने वाले हैं फॉर customs. ये किस किस के लिए एप्लीकेबल है? CS executive, ये जितने भी चैप्टर है CS executive का कस्टम कंप्लीट हो जाएगा यहाँ पे। CS professional, ये जितने चैप्टर है same to same as it is CS professional के लिए एप्लीकेबल है, और सीएमए के लिए भी ये एप्लीकेबल है, और सीए फाइनल के लिए भी कहीं कहीं पे एप्लीकेबल है, कहीं कहीं पे नहीं, ये वाली चीज़ें तो एप्लीकेबल ही है, करेक्ट है। हाँ जी, पर CS executive और CS professional के लिए तो खास कर, और सीएमए के लिए ये एज it is इतना ही है, और CS professional का पीछे थोड़ा बड़ा है जिसका मैं और Part 2 लेके आ जाऊंगा, बट इतना तो सेम है, करेक्ट है। तो are you ready to revise with me customs? आपको डायरेक्टली फ्रॉम मॉड्यूल में रिवाइज करवाने वाला हूं, तो आपको कोई नोट्स वगैरह की टेंशन नहीं है। अमेंडमेंट customs में कुछ खास है नहीं ये टाइम पे, सो वो भी वरी करने की ज़रूरत है नहीं। पहले ये वीडियो सेपरेटली डाले हुए थे, यहाँ पे एक as a kind of marathon करके डाल दूंगा ताकि आपको क्या हो जाए, एक वन प्लेस पे पूरा customs का क्या मिल जाए, रिवीजन मिल जाए। ये वीडियो को आप क्या कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं ताकि और लोगों तक पहुंचे, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना। चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है, 10,000 का टारगेट है फ़िलहाल के लिए, तो वो आप पूरा करा दीजिए। और करते करते हैं स्टार्ट customs का रिवीजन। उससे पहले मैं ये बता देता हूँ, इनकम टैक्स का मैराथन ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, जो कि CA inter, CS executive, CMA inter और साथ में सीए फाइनल के लिए भी जितने चैप्टर है वो सब एप्लीकेबल है, जहाँ पे पांचों हेड स्टार्टिंग के 3 chapter deduction, TDS, advance tax, TCS, AMT, ये सब चीज़ें क्या कराई है, रिवाइज कराई है। और ये चीज़ ये चीज़ बहुत ज़्यादा आपके काम आ जाएगी। लगभग 16 घंटे में 2 पार्ट है, नीचे मैं लिंक डाल दूंगा, because YouTube का कुछ ऐसा पॉलिसी हो चुका है कि 12 घंटे से ज़्यादा शायद कुछ आप वीडियो नहीं डाल सकते अभी अभी जो आप अपलोड करोगे। तो 2 पार्ट है, एक 9 आवर का है, एक 7 आवर का है। तो ये आप देख लोगे तो आपके इनकम टैक्स के ऊपर बहुत अच्छी कमांड आ जाएगी, करेक्ट है। हाँ जी, CS professional का इनकम टैक्स का और इंटरनेशनल टैक्स का मैराथन ऑलरेडी डाल दिया है, जो कि अराउंड 10 घंटे का है, 10-11 घंटे का है, जिसमें आपका इनकम टैक्स और इंटरनेशनल टैक्स जो 30 मार्क्स का है, जिसमें आपको प्रॉब्लम होता है, वो बहुत अच्छे से मॉड्यूल से रिवाइज करवाया हुआ है। और डेली बेसिस पे यहाँ पे मैं आपको अलग अलग वीडियोस वगैरह प्रोवाइड करता हूँ रिगार्डिंग टैक्स आपके एग्जाम प्रिपरेशन के लिए। तो आपके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाला है, और चैनल को आपको क्या करना है, सब्सक्राइब कर देना है। Is it okay? हाँ जी, ये वीडियो देखने के बाद कोई डाउट नहीं आएगा। अगर आता है तो आप इंस्टाग्राम पे टैक्स सेंटर नाम का जो पेज है, यही जो स्पेलिंग है same to same, tax center पे जाइए और डीएम कीजिए, मैं खुद पर्सनली हैंडल करता हूँ, मैं आपको बात कर लूँगा कुछ अगर इश्यू होगा तो, ठीक है।
आपके फ्रेंड को कोई या आपको कभी टैक्स के लिए क्लास चाहिए तो आप मेरे को टैक्स सेंटर पे डीएम कर सकते हैं या ये नंबर पे आप क्या कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। लोवेस्ट पॉसिबल फ़ी जो कि मार्केट में पॉसिबल है उसमें हाईएस्ट पॉसिबल क्वालिटी आपको मिलेगा। आ, आपको क्या करना है, जस्ट एक बार बात कर लेनी है, जो भी है डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलो स्टार्ट करें कस्टम का रिवीजन। बिल्कुल चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, उससे क्या होगा कि एक मोटिवेशन रहता है कि कुछ अपन काम कर रहे हैं तो अपनी ग्रोथ हो रही है, ठीक है। आ, चलो स्टार्ट करते हैं।
मॉड्यूल में customs के रिलेटेड थर्टी पेजेस है, तो मैं मॉड्यूल के थर्टी पेजेस को तीन पार्ट में डिवाइड करूंगा। फर्स्ट वीडियो आपको दिख रहा है दस पेज का है, नेक्स्ट वीडियो दस पेज, थर्ड दस पेज, मतलब थर्टी टू वगैरह है, तो एक दो पेज जो भी एडजस्ट होगा उस हिसाब से हो जाएगा। सेकंड जो पार्ट रहेगा उसमें Valuation है, तो वो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, बाकी मैं कंसाइज करके फटाफट फटाफट खत्म करने की ट्राई करूंगा। और चौथा एक पार्ट आएगा जिसमें हम लोग क्वेश्चन आंसर डिस्कस कर लेंगे, और ये सब होने वाला है कल तक सब कुछ हो जाएगा, ठीक है। स्टार्ट करें, बिल्कुल स्टार्ट करते हैं सर। लाइक सब्सक्राइब वगैरह जो आपको आपकी इच्छा है वो कर दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। स्टार्ट करते हैं customs law. तो सबसे पहले कुछ मैंने यहाँ पे लिख के रखा है आपके ओवरव्यू के लिए, जिससे फटाफट फटाफट हम कुछ चीजें देख लेते हैं। Custom Act जो है वो कस्टम ड्यूटी की लेवी एंड कलेक्शन की बात करेगा। कस्टम ड्यूटी क्या है, एक तरीके का इनडायरेक्ट टैक्स है। क्या है सर, एक तरीके का इनडायरेक्ट टैक्सेस टैक्स है जो इसको बोला जाता है कस्टम। किसके ऊपर लगता है, अगर कोई व्हीकल, पैसेंजर, गुड्स वगैरह इंडिया में एंट्री लेता है या फिर इंडिया से एग्जिट करता है इनटू इंडिया या फिर आउटसाइड इंडिया, मतलब एग्जिट करता है या एंट्री करता है, मतलब इंपोर्ट या एक्सपोर्ट होता है, तो उसके ऊपर क्या लगेगा, एक इनडायरेक्ट टैक्स लगेगा जिसका नाम है कस्टम ड्यूटी। एप्लीकेबल होने वाला है पूरे इंडिया के ऊपर, होल ऑफ इंडिया, पूरे इंडिया के ऊपर एप्लीकेबल होगा। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज लगी लिखी हुई है कि कोई इंडिया से बाहर भी बैठा है, कमिटेड आउटसाइड इंडिया, कोई इंडिया के बाहर बैठा है तो उससे कुछ कमिट किया है, क्या कमिट किया है, ऑफेंस कमिट किया है या कोई कॉन्ट्रावेंशन मतलब कानून को तोड़ा है या कुछ गलत काम किया है, तो भी आपका Customs Act क्या हो जाएगा, एप्लीकेबल हो जाएगा, उसके ऊपर भी एप्लीकेबल हो जाएगा। करेक्ट है, यस सर। फिर बात करते हैं, नीचे आते हैं, Customs Act 1962 का पर्पस क्या है। देखो अपने को सबसे पहले ये समझो, अगर कस्टम सीखना है तो एक एक्ट नहीं सीखना, एक तो Custom Act 1962 सीखना है, साथ साथ पे Custom tarrif Act भी सीखना है। कोई भी रेट रहेगा वो कहाँ से आएगा, Custom tarrif Act से आएगा। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे Customs Act के बेसिक्स दिए हुए हैं, जिसमें सबसे पहले हम लोग सीख रहे हैं Custom Act का पर्पस क्या है। एक बात समझो, कोई सामान इंडिया में आ रहा है फॉरेन से या कोई सामान इंडिया से जा रहा है फॉरेन में, करेक्ट है, बाहर से इंडिया आ रहा है या इंडिया से बाहर आ रहा है, तो गवर्नमेंट क्या क्या चीजें उसके ऊपर कर सकता है, बस वही पर्पस है। सबसे पहले उसके ऊपर टैक्स लगाना है, तो पहला पॉइंट क्या है, levy and collection of duty.
लेवी कर रहे हो, लगा रहे हो या कलेक्ट कर रहे हो, क्या ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी, जो कि पहला पर्पस है कस्टम एक्ट का। सीधी सीधी बात है, टैक्सेशन का कानून है तो टैक्स लेना पहला पर्पस है। सेकंड पर्पस क्या है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर टैक्स लगेगा तो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का रेगुलेशन करना कि कैसे इंपोर्ट इजी हो जाए, एक्सपोर्ट इजी हो जाए, या रेगुलेट करना, कुछ गलत काम ना हो, ये सब क्या है, पर्पस है Customs Act का। थर्ड है डोमेस्टिक इंडस्ट्री का प्रोटेक्शन करना। देखो फॉरेन से कोई चीज आ रही है, समझो देखो अपने पास में इतना बड़ा चाइना बैठा है जो क्या करता है, दूसरी कंट्रीज में सामान डंप करता है सस्ते भाव में, करेक्ट है। तो इंडिया की जो इंडस्ट्री है उसको डैमेज ना हो, इसके लिए गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा, कुछ कदम उठाने पड़ेंगे। वो भी ये पर्पस है कि डोमेस्टिक इंडस्ट्री को प्रोटेक्शन करना भी Customs Act का एक पर्पस है। चौथा, स्मगलिंग को प्रिवेंट करना। भाई स्मगलिंग नहीं बढ़े, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का मामला है, वाटर का मामला है, सी का मामला है, भाई ड्रग्स डायमंड वगैरह का स्मगलिंग ना हो, तो ये भी किसका काम है, Custom Act 1962 का एक पर्पज है। और पांचवा है फॉरेन एक्सचेंज का कंजर्वेशन करना, बाहर से जो फॉरेन एक्सचेंज आएगा उसको कंजर्व करना, ये भी एक क्या काम है, Customs Act 1962 का एक पर्पस है। पांच पर्पस है सर, कैसे याद रखें, बड़ा ही सिंपल है। सबसे पहले तो टैक्स लगेगा, वो टैक्स का लेवी कलेक्शन करो। दूसरा क्या पर्पस है, बहुत ही सिंपल पर्पस है भाई, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे टैक्स लगने वाला है तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट को रेगुलेट कर दो। इंपोर्ट एक्सपोर्ट होगा तो पैसा आएगा, पैसा आएगा तो फॉरेन एक्सचेंज जो आएगा उसका कंजर्वेशन करो। पैसा है तो स्मगलिंग का भी चांस है, करेक्ट है। तो स्मगलिंग होगा तो क्या आपको करना है, स्मगलिंग का प्रिवेंशन करना है। और स्मगलिंग होगा तो आपके जो डोमेस्टिक इंडस्ट्री है उसको नुकसान हो सकता है, तो उसका प्रोटेक्शन भी आपको करना है। पांच पॉइंट है, सिंपल सी चीज है। तो यहाँ पे मैं वापस आपके मॉड्यूल पे आता हूँ। क्या मैंने जो पढ़ाया वही यहाँ पे लिखा है, तो मैं फटाफट फटाफट आपको क्या करा देता हूँ, रिकैप करा देता हूँ। सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, कस्टम एक इनडायरेक्ट टैक्स है जो कि फॉर्मुले टू Customs Act के हिसाब से आपके ऊपर लगेगा। Custom Act एंट्री और एग्जिट अगर आप इंडिया में करते हो थ्रू वेसल, एयरक्राफ्ट, गुड्स आते हैं, पैसेंजर आते हैं, तो वो केस में लगेगा, होल ऑफ इंडिया पे लगेगा। पर अगर कोई आउटसाइड इंडिया बैठा है जिसने कोई ऑफेंस किया है या कॉन्ट्रावेंशन किया है तो भी लग जाएगा, ठीक है। पर्पस क्या है, levy collection, import export, domestic industry, smuggling और फॉरेन एक्सचेंज, जो है सर कि मैंने आपको याद कराया, ठीक है। फिर यहाँ पे सेक्शन लिखे हुए हैं, सेक्शन याद करने की मुझे नहीं लगता जरूरत है। एक एक सेक्शन कहाँ से लेके कौन सा कहाँ तक कौन कौन से सेक्शन एप्लीकेबल है जो जरूरी है, हम लोग नीचे देखते जाएंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे Custom tarrif Act 1975 हेडिंग दिया हुआ है, पर यहाँ पे सिर्फ हेडिंग ही दिया है, अंदर कुछ नहीं दिया। तो सबसे पहले रूल्स एंड रेगुलेशन के बीच में क्या दिया है, डिफरेंस दिया है। तो रूल्स एंड रेगुलेशन के ऊपर हम लोग आ जाते हैं नीचे, यहाँ पे अपने यहाँ से क्या होगा, आपको फटाफट क्लैरिटी मिल जाएगा। मैंने इजी लैंग्वेज में एकदम लिख दिया है और आपको एमसीक्यूज है तो आपको इजी लैंग्वेज ही समझना है कि आपको चार ऑप्शन में से करेक्ट आंसर करना आना चाहिए। सबसे पहले देखो ये रूल है, ये रेगुलेशन है। रूल कौन से सेक्शन में 156 में फॉर्म होगा, रेगुलेशन 157 में फॉर्म, 156 157। रूल कौन बनाएगा? सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी। रेगुलेशन कौन बनाएगा? सीबीआईसी बनाएगा। सीबीआईसी का मतलब क्या है? Central board of indirect taxes and custom, ठीक है। रूल का पर्पस क्या है? किसको सपोर्ट करना? एक्ट को सपोर्ट करना रूल का पर्पस है। और रेगुलेशन का पर्पस क्या है? किसको सपोर्ट करना? एक्ट के साथ साथ रूल्स को भी सपोर्ट करना, मतलब ये जो रूल है इसको सपोर्ट करना भी किसका पर्पस है? रेगुलेशन का पर्पस है। फिर कंटेंट की बात करें तो मॉड्यूल से मैं आपको बता देता हूँ। 156, 157 रूल सब सेंट्रल गवर्नमेंट बना सकती है, रेगुलेशन सीबीआईसी बनाएगी। रूल का पर्पस क्या है? एक्ट को सपोर्ट करना। रेगुलेशन का पर्पस क्या है? एक्ट के साथ साथ रूल्स को भी सपोर्ट करना, ठीक है। तो section 156, section 157 central government authorise है रूल बनाने के लिए, सीबीआईसी ऑथोराइज है रेगुलेशन बनाने के लिए, सपोर्ट करता है एक्ट को, सपोर्ट करता है रूल और एक्ट दोनों को। आ, तो ये रूल्स किसके लिए बनाएंगे? तो ट्रांजैक्शन वैल्यू टीवी जो अपना सेक्शन 15 होता था ना जीएसटी में, वैसा ही यहाँ पे असेसेबल वैल्यू होता है। तो ट्रांजैक्शन वैल्यू के रिलेटेड क्या चार्जेबिलिटी ऑफ कोई एक्सेसरीज है या कोई रिपेयर मेंटेनेंस हो रहा है, कोई स्पेयर पार्ट है उसका रिपेयर एंड मेंटेनेंस हो रहा है, तो वो केस में रूल बना देंगे। डिटेंशन, किसी गुड्स का डिटेंशन कर रहे हो या कॉन्फिस्केशन कर रहे हो तो उसके रिलेटेड, कोई गुड्स मेंशन है शिपिंग बिल में, ये सब क्या होता है? डॉक्यूमेंट्स होते हैं किसके लिए? एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए, बिल ऑफ एक्सपोर्ट है, बट इधर नॉट एक्सपोर्टेड और एक्सपोर्टेड एंड सब्सिक्वेंटली लैंडेड, या तो आपने एक्सपोर्ट ही नहीं किया या बट एक्सपोर्ट किया पर बाद में वापस रीलैंड हो गया, वापस इंडिया में आ गया, तो ये सब चीजों के लिए क्या बनेगा? रूल बनेगा। सिर्फ चार पॉइंट है, सुन लो। पहला टीवी है, फिर accessories, repair and maintenance of spare part, दूसरा डिटेंशन या कॉन्फिस्केशन हो रहा है गुड्स का वो, या शिपिंग बिल या बिल ऑफ एक्सपोर्ट में कोई गुड्स मेंशन है जो कि आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, एक्सपोर्ट नहीं कर रहे हो, इधर नॉट एक्सपोर्टेड, एक्सपोर्ट करके वापस रिलैंड कर रहे हो, तो वो केस में आपका रूल, रूल के रिलेटेड एक कंटेंट है। और रेगुलेशन के रिलेटेड कंटेंट में क्या है कि कोई बिल, बिल ऑफ एंट्री का फॉर्म है या शिपिंग बिल का फॉर्म है या बिल ऑफ एक्सपोर्ट का फॉर्म है या इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट मैनिफेस्टेशन का फॉर्म है, या फिर form and manner making applicable for refund of duty, कोई रिफंड आपको लेना है जो पहले ड्यूटी पे कर दिया था उसका कोई फॉर्म एंड मैनर बनाना है, या फिर condition for transshipment and removal, या ट्रांसशिपमेंट वगैरह क्या होता है नीचे दिया, तो इसके रिलेटेड कुछ कंडीशन वगैरह, तो ये रेगुलेशन के थ्रू हो जाएगा। ये फटाफट देख लिया। अभी हम लोग आते हैं डेफिनेशंस के ऊपर। डेफिनेशन में पहली डेफिनेशन है एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी। एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी का मतलब क्या हो जाता है? कोई भी अथॉरिटी जिसके कॉम्पिटेंट है, मतलब जिस जो कि कैपेबल है, किसके लिए कैपेबल है कि कोई तरीके का डिसीजन या ऑर्डर दे सके ये कानून के अंदर, पर ये लोग नहीं आएंगे एडजुडिकेटिंग, एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी में। सबसे पहले बोर्ड, मतलब जो अपना सीबीआईसी है वो, कमिश्नर ऑफ अपील या अपीलेट ट्रिब्यूनल, ये तीन लोग आपका एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी में नहीं आएंगे।
Board, CBIC, commissioner appeal और appellate authority. Second assessment. Assessment का मतलब क्या होता है, जो आपका चेकिंग होता है, आप क्या करना है, डिटर्मिनेशन करना है dutiable of any goods and amount of duty. सबसे पहले कौन सा गुड्स है, उसके ऊपर कितना ड्यूटी लगेगा, टैक्स लगेगा, सेस लगेगा या कोई और अमाउंट पे करना है इफ अंडर दिस एक्ट और Custom tarrif Act में, ठीक है, और अंडर कोई और कानून में, तो ये सब या इंक्लूड होगा। प्रोविजनल असेसमेंट भी, असेसमेंट के अंदर provisional assessment, self assessment, reassessment and any assessment in which duty assess is nil. कोई ऐसा असेसमेंट जिसमें ड्यूटी जीरो भरना है, तो हर तरीके के असेसमेंट इंक्लूड हो जाएंगे। और आपको क्या करना है, ऐसा डिटर्मिनेशन हुआ है जिसके अंदर आपको ड्यूटी टैक्स वगैरह भरना पड़ा है, तो ये आपका असेसमेंट का डेफिनेशन है, ठीक। बैगेज का मतलब क्या होता है, बैगेज का डेफिनेशन में कुछ नहीं लिखा। Baggage include unaccompanied baggage but does not include motor vehicle. अभी के लिए आप इतना समझ लो, बैगेज का मतलब क्या होता है, आप फॉरेन से आ रहे हो, आते टाइम अपने साथ कुछ सामान वामान लाओगे ना, अपना कपड़ा बैग वैग लाओगे, वही आपका क्या है, बैगेज है। कन्वेंस का मतलब क्या होता है, अगर आप पानी से आ रहे हो तो वेसल आपका कन्वेंस है, अगर आप हवा से आ रहे हो तो एयरक्राफ्ट आपका कन्वेंस है, अगर आप लैंड से आ रहे हो तो आपका व्हीकल आपका कन्वेंस है, ठीक है। कस्टम एरिया, कस्टम पोर्ट और कस्टम स्टेशन का मतलब क्या होता है, फटाफट दिखा देता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लेना। ये सब चीजें क्या पता एमसीक्यू में पूछ ले तो पूछ लो, अपना करना काम है। कस्टम एरिया में देखो तीन चीजें आएगी। सबसे पहले आएगा कस्टम स्टेशन। कस्टम स्टेशन का मतलब क्या होता है, यहाँ पे दिया हुआ है, नीचे देखेंगे। सबसे पहला क्या आएगा, कस्टम स्टेशन। दूसरा क्या आएगा, वेयर हाउस आ जाएगा। वेयर हाउस मतलब जहाँ पे सामान इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया हुआ रखते हैं। और फिर ऐसा एरिया जहाँ पे इंपोर्ट या एक्सपोर्ट किया हुआ गुड्स रखते हैं। ये तीनों एरिया मिला के क्या बनेगा, कस्टम एरिया। मतलब टोटल कस्टम का एरिया कितना है, तीन चीजें हैं। सबसे पहले है कस्टम स्टेशन, जो कस्टम का स्टेशन है। सेकंड वेयर हाउस जो है वो मतलब जहां पे गोडाउन बोलते हैं वो, और तीसरा कोई भी ऐसा एरिया जहां पे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का सामान रखते हैं, ये क्या माना जाएगा, आपका कस्टम एरिया माना जाएगा। तो सर वेयर हाउस समझा और ऐसा एरिया समझा जहां पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट का सामान रखते हैं। कस्टम स्टेशन का मतलब क्या होता है, तो यहाँ पे एक अलग डेफिनेशन दिया है उसके नीचे। कस्टम स्टेशन का मतलब क्या होता है, देखो अगर पानी से आ रहा है कोई सामान तो कस्टम पोर्ट जो है वो आपका क्या है, कस्टम स्टेशन है। अगर हवा से आ रहा है तो कस्टम एयरपोर्ट आपका क्या है, कस्टम स्टेशन है। अगर कुरियर वुरियर के रिलेटेड कोई चीज है तो अगर कुरियर वगैरह के रिलेटेड चीज है तो जो इंटरनेशनल कुरियर टर्मिनल है वो आपका क्या है, कस्टम स्टेशन है। आ, फिर कोई पोस्ट ऑफिस के रिलेटेड फॉरेन पोस्ट ऑफिस जो है वो आपका क्या है, कस्टम स्टेशन है। और एक और पॉइंट है, एक सेकंड, पोस्ट ऑफिस है वो भी आपका क्या है, कस्टम कस्टम स्टेशन है। और पांचवा, अगर कोई रोड के थ्रू आ रही है सामान या जा रही है तो जो लैंड कस्टम स्टेशन है वो भी आपका क्या है, कस्टम स्टेशन है। सिंपल सी चीजें देखो, अगर पानी के थ्रू आ रही है तो जो कस्टम पोर्ट है, सेकंड अगर हवा के थ्रू आ रही तो कस्टम एयरपोर्ट है, अगर रोड के थ्रू आ रही तो लैंड कस्टम स्टेशन, अगर कोई कुरियर आ जा रहा है तो इंटरनेशनल कुरियर टर्मिनल, और अगर कोई पोस्ट ऑफिस के थ्रू जा रहा है तो फॉरेन पोस्ट ऑफिस। ये पांच चीजें क्या है आपका कस्टम स्टेशन है। तो अभी नेक्स्ट आपका आता है कस्टम पोर्ट का मतलब क्या होता है सर वो बताओ। तो कस्टम पोर्ट का भी डेफिनेशन दिया है जो कि कुछ खास नहीं है। जो सेक्शन सेवन ए कोई है आगे उसमें अपॉइंटेड है वो आपका एक कस्टम पोर्ट बन जाएगा, और कोई इनलैंड कंटेनर डेपो है वो भी आपका क्या मान लिया जाएगा, कस्टम पोर्ट मान लिया जाएगा। तीन डेफिनेशन क्लियर है, कस्टम एरिया क्या होता है, कस्टम स्टेशन क्या होता है और कस्टम पोर्ट क्या होता है। ये तीनों डेफिनेशन हम लोग ने यहाँ से कवर कर लिया। ये देखो कस्टम पोर्ट, कस्टम स्टेशन और कस्टम एरिया। फिर नेक्स्ट बात करते हैं ड्यूटेबल गुड्स। ड्यूटीएबल गुड्स का मतलब क्या है, ऐसे गुड्स जिसके ऊपर ड्यूटी चार्ज होने वाला है वो क्या है, ड्यूटीएबल गुड्स है। भले ही पे किया नहीं किया फर्क नहीं पड़ेगा, पर अगर चार्ज होता है तो वो ड्यूटीएबल गुड्स है। ड्यूटी का मतलब क्या है, जो कस्टम ड्यूटी जिस जो कस्टम ड्यूटी लेविएबल है वही ड्यूटी है। एक्सपोर्ट का मतलब क्या है, taking out of India to place outside India. India से बाहर लेके जा रहे हो, कहाँ पे लेके जा रहे हो, इंडिया से बाहर लेके जा रहे हो, प्लेस आउटसाइड इंडिया लेके जा रहे हो, taking out of India, correct है। एक्सपोर्ट गुड्स का मतलब क्या होता है, जो गुड्स जो इंडिया से बाहर लेके जाए जा रहे हैं वो क्या है, आपके एक्सपोर्टेड गुड्स है। और एक्सपोर्टर का मतलब क्या होता है, एंट्री फॉर एक्सपोर्ट। जब आपके कोई गुड्स एक्सपोर्ट के लिए एंट्री करते हैं वहां से लेके जब तक आपके गुड्स टाइम व्हेन एक्सपोर्टेड, जब वो एक्सपोर्ट हो जाते हैं, ठीक है, जब एंट्री करते हैं वहां से लेके एक्सपोर्ट हो जाते हैं, उसके बीच में जो भी पर्सन है, भले ही वो ओनर है या बेनिफिशियल ओनर है या फिर पर्सन क्लेम कर रहा है कि वो क्या है, एक्सपोर्टर है, तो वो लोग क्या मान लिए जाएंगे, एक्सपोर्टर मान लिए जाएंगे। Exporter in relation to any goods at any time between their entry for export, जब वो गुड्स एंट्री कर रहा है एक्सपोर्ट के लिए वहां से लेके जब वो एक्सपोर्ट हो जाता है, इंक्लूड होगा कोई ओनर है तो वो, बेनिफिशियल ओनर है तो वो, या फिर कोई person holding himself as a exporter, ठीक है। फिर फॉरेन गोइंग वेसल या एयरक्राफ्ट का डेफिनेशन का मतलब, नाम से देखो ना क्या कर रही है, कोई वेसल है या कोई एयरक्राफ्ट है जो कहाँ जा रहा है, फॉरेन में जा रहा है। तो कोई भी ऐसा वेसल या एयरक्राफ्ट जो कि एंगेज है किसमें, कैरेज ऑफ गुड्स या पैसेंजर में, गुड्स या पैसेंजर का क्या कर रहा है, कैरेज कर रहा है, बिटवीन पोर्ट या एयरपोर्ट इन इंडिया, मतलब इंडिया के पोर्ट या एयरपोर्ट से इंडिया के बाहर पोर्ट या एयरपोर्ट पर, सिंपल है, यस सर। पर उसमें तीन चीजें इंक्लूड हो गई। पहली नेवल वेसल, मतलब जो मिलिट्री वाली वेसल होती है ना, शिप, जो मिलिट्री शिप होती है। दूसरे कोई वेसल एंगेज इन फिशिंग या एनी अदर ऑपरेशन, मतलब फिशिंग या कोई और तरीके का ऑपरेशन, मछली पकड़ने वाला या कोई और ऑपरेशन, और वो आउटसाइड इंडिया जा रही है। और थर्ड पॉइंट है आ, कि कोई भी वेसल या एयरक्राफ्ट जो आ, इंडिया से बाहर जा रहा है तो वो भी आपका फॉरेन गोइंग वेसल में आ जाएगा, कोई भी पर्पज के लिए। आ, फिर डेफिनेशन है गुड्स का। गुड्स के डेफिनेशन में आपको ए बी सी डी आता है क्या? बिल्कुल आता है sir. A B C D की जगह ए बी सी एस है यहाँ पे। ए यानी क्या है, कोई भी एयरक्राफ्ट, कोई भी वेसल, कोई भी व्हीकल क्या है आपके लिए गुड्स है। कोई भी एयरक्राफ्ट, कोई भी वेसल, कोई भी व्हीकल आपके लिए गुड्स है। बी यानी क्या, बैगेज आपके लिए गुड्स है, वो सामान आता है। सी यानी कोई भी करेंसी या नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट आपके लिए क्या है, गुड्स है। और एस यानी कोई भी स्टोर, मतलब जो सामान होता है, एक्सप्लेन करेंगे वो मोटर वगैरह के साथ में कोई भी व्हीकल आएगी, वेसल आएगी बेसिकली, तो समझो कहीं पे इंडिया में रुक गई तो वो छः छः महीने के लिए वेसल चलती है वहां से, तो उसके अंदर खाना बनाना, उसके अंदर उसके फ्यूल, उसके अंदर उसकी गाड़ियां, सब कुछ रहती है, तो उसको स्टोर्स बोला जाएगा। आगे देखेंगे क्या होता है। तो A B C S, A यानी एयरक्राफ्ट वेसल व्हीकल, मतलब जो मोटर व्हीकल है वो आपका गुड्स है, बी यानी बैगेज आपका गुड्स है, सी यानी करेंसी प्लस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट आपका गुड्स है, और चौथा एस यानी क्या स्टोर्स आपका गुड्स है, any other kind of movable property. पांचवा उसके अलावा कोई भी तरीके का मूवेबल प्रॉपर्टी आपका कस्टम के लिए क्या माना जाएगा, गुड्स माना जाएगा। ए बी सी डी भूल जाओ, ए बी सी एस याद रखो। ए यानी एयरक्राफ्ट वेसल व्हीकल, बी यानी बैगेज, सी यानी क्या था याद करो, याद करो करेंसी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, और डी, डी की जगह एस, एस यानी स्टोर। उसके अलावा पांचवा पॉइंट कोई भी तरीके का मूवेबल प्रॉपर्टी आपका क्या माना जाएगा, स्टोर्स गुड्स माना जाएगा। हाँ, तो यहाँ पे फॉरेन गोइंग वेसल का डेफिनेशन मतलब कोई भी फॉरेन जा रहा है, सिंपल सी बात है। गुड्स का डेफिनेशन देख लिया। फिर इंपोर्ट का मतलब क्या है, एक्सपोर्ट का मतलब क्या था, टेकिंग आउट ऑफ इंडिया, यहाँ पे bringing into India from place outside India, outside India से आप ब्रिंगिंग कर रहे हो कहाँ पे, इंडिया में। इंपोर्ट रिपोर्ट का मतलब क्या होता है, कोई भी रिपोर्ट या मैनिफेस्ट जो कि रिक्वायर है टू डिलीवर अंडर सेक्शन 30, तो याद रखने की जरूरत नहीं है। इंपोर्टेड गुड्स का मतलब क्या होता है, कोई भी ऐसे गुड्स जो बॉट कर रहे हो इंडिया में लेके आए जा रहे हैं from place outside India but does not include, ऐसे गुड्स इंक्लूड नहीं होंगे जो होम कंजम्पशन के लिए क्लियर हो चुके हैं। होम कंजम्पशन का मतलब क्या है, गुड्स आएंगे या तो वेयर हाउस पे रहेंगे या फिर घर पे लेके चले जाएंगे। घर पे लेके चले जाएंगे मतलब क्या, जो भी ड्यूटी वगैरह आपने पे कर दिया, अभी गुड्स उठा के आप कहाँ लेके जा रहे हो, अपने सामान जो भी आपका गोडाउन वगैरह है खुद का वहां पे लेके जा रहे हो। तो जो क्लियर हो चुके हैं होम कंजम्पशन के लिए वो आपके इंपोर्टेड गुड्स नहीं माने जाएंगे, सिंपल है। फिर इंपोर्टर की डेफिनेशन जो सेम एक्सपोर्टर की थी वैसी ही है कि टाइम कौन से इंपोर्टेशन के टाइम से लेके जब वो होम कंजम्पशन क्लियर हो जाते हैं, एक सेकंड में ये रुक जाएगा, ये इंपोर्टेशन का एंट्री है, यहाँ से लेके होम कंजम्पशन के बीच में कोई भी ओनर है या डीम ओनर है या कोई होल्ड कर रहा है, बेनिफिशियल ओनर है या फिर कोई होल्ड कर रहा है कि मैं ही इंपोर्टर हूँ, तो वो लोग क्या मान लिए जाएंगे, आपके सिंपल सी चीज क्या मान लिए जाएंगे, इंपोर्टर मान लिए जाएंगे। फिर नेक्स्ट आते हैं इंडिया के डेफिनेशन। इंडिया के अंदर इंडिया का टेरिटोरियल वाटर आ जाएगा, यही डेफिनेशन है। टेरिटोरियल वाटर का मतलब क्या है, टेरिटोरियल वाटर एक्सीड करेगा, एक्सटेंड करेगा 12 nautical miles from the base line of coast of India. समझो कि दमन एंड दीव है, उसका वो पानी का जो कोस्ट लाइन है वहां से लेके 12 नॉटिकल माइल भी इंडिया का टेरिटोरियल वाटर ही माना जाएगा, सिंपल है। वहां से लेके 12 नॉटिकल माइल तक क्या माना जाएगा, इंडिया का टेरिटोरियल वाटर ही माना जाएगा। फिर नेक्स्ट है इंडियन कस्टम वाटर। ये क्या देखा, इंडिया का डेफिनेशन देखा, उसमें टेरिटोरियल वाटर भी इंडिया का पार्ट है, पहले ये बोला। फिर कस्टम वाटर क्या होता है उसके बारे में बताया। सबसे पहले टेरिटोरियल वाटर बताया, फिर कस्टम वाटर बताया। कस्टम वाटर में आ जाएगा आपका exclusive economic zone, continental shelf, EEZ and other maritime zone, जो कि मेंशन किए हुए हैं, इंक्लूडिंग बे, गल्फ वगैरह सब आ जाएंगे। ये काम का नहीं है, काम का ये है जो यहाँ पे नोट दिया हुआ है ना, इंडियन कस्टम वाटर जो है वो आपकी बेसलाइन से 12 नॉटिकल माइल तो क्या एक्सटेंड होता है, टेरिटोरियल वाटर एक्सटेंड होता है, पर इंडियन जो कोस्ट लाइन का बेस है वहां से लेकर 24 नॉटिकल माइल तक क्या एक्सटेंड हो जाएगा, आपका कस्टम वाटर एक्सटेंड हो जाएगा। मतलब फर्स्ट 12 नॉटिकल माइल क्या रहेगा, टेरिटोरियल वाटर रहेगा, और टेरिटोरियल वाटर से भी आगे 12 नॉटिकल माइल आपका क्या रहेगा, कस्टम वाटर रहेगा। फिर पर्सन इंचार्ज का डेफिनेशन का मतलब क्या है, अगर आपकी ये वेसल आ रही है, मतलब शिप आ रही है तो उसका मास्टर उसका पर्सन इंचार्ज है, अगर कोई एयरक्राफ्ट आ रही है तो उसका पायलट या कमांडर उसका पर्सन इंचार्ज है, अगर कोई रेलवे ट्रेन आ रही है तो उसका कंडक्टर या गार्ड या कोई भी ऐसा आदमी जो डायरेक्शन देता है ट्रेन चलाने के लिए वो उसका पर्सन इंचार्ज है, अगर कोई अदर कन्वेंस है तो उसका ड्राइवर या पर्सन इंचार्ज है उसका पर्सन इंचार्ज है। पर्सन इंचार्ज का मतलब क्या है, वो कौन चला रहा है या कौन वो डायरेक्शन दे रहा है चलाने के लिए। अगर शिप है तो उसका मास्टर, एयरक्राफ्ट है तो उसका पायलट या कमांडर, रेलवे है तो उसका कंडक्टर या गार्ड, अगर कन्वेंस कोई दूसरा है तो उसका ड्राइवर, सिंपल। फिर बात करते हैं प्रोहिबिटेड गुड्स का मतलब क्या होता है। प्रोहिबिटेड गुड्स का मतलब ऐसे कोई गुड्स जो कि इंपोर्ट या एक्सपोर्ट के लिए प्रोहिबिटेड किए गए हैं बाय कस्टम लॉ या, या कोई और लॉ भी है तो भी आपका क्या मान लिया जाएगा, वो प्रोहिबिटेड गुड्स है, मतलब जिसका इंपोर्ट एक्सपोर्ट बंद है। स्मगलिंग का मतलब क्या होता है, कोई भी एक्ट या एनी एक्ट और omission which will render, कोई भी ऐसा काम है या फिर कोई छुपा रहे हो जिसकी वजह से आपको क्या कर दिया जाएगा, आपके गुड्स कॉन्फिस्केट कर लिए जाएंगे, मतलब कब्जे में ले लिए जाएंगे, तो वो क्या माना जाएगा, स्मगलिंग मान लिया जाएगा। वेयर हाउसिंग का मतलब क्या है, यही सेक्शन में जो वेयर हाउसिंग डिफाइन किया है वो वेयर हाउसिंग है। और वेयर हाउस गुड्स का मतलब क्या है, जो गुड्स वेयर हाउस में डिपॉजिट कराए जाते हैं वो क्या है, वेयर हाउस गुड्स है। तो यहाँ पे सिर्फ 4-5 डेफिनेशन जो ऊपर गया है उसमें इंपॉर्टेंट है, बाकी सब तो मैंने मॉड्यूल करा रहा हूँ तो मेरा काम है सब फटाफट रीड कराना, बस मैंने रीड करा है। कुछ आपको देखोगे तो पता चल जाएगा 4-5 ऐसे डेफिनेशन है जिसके ऊपर एमसीक्यू बन जा बन सकते हैं। 12 नॉटिकल माइल, 12 24 नॉटिकल माइल, वो एक चीज़ ध्यान रख लेना। जो मैंने लिख के यहाँ पे रखा था कस्टम एरिया क्या होता है, कस्टम पोर्ट क्या होता है, वो एक बार का समझ लेना, बहुत ही सिंपल सिंपल है, कुछ वो नहीं है। स्टार्ट करते हैं levy and collection of custom duty. Levy का मतलब क्या होता है, कोई भी चीज का चार्ज लगा रहे हो, कलेक्शन का मतलब क्या, पैसे को कलेक्ट कर रहे हो, कस्टम ड्यूटी का कैसे करोगे। सबसे पहले गुड्स कब लायबल होंगे इंपोर्ट या एक्सपोर्ट ड्यूटी के लिए, जब या तो आप उसको इंपोर्ट करोगे इंडिया में या उसको एक्सपोर्ट करोगे इंडिया से, सिंपल सी बात है। यस सर, लेवी एक ऐसा स्टेज है जहां पे डिक्लेरेशन होता है लाइबिलिटी का और ड्यूटी का। अगर वो पर्सन अगर is made and the person और properties in respect of which the duty is leviable levied is identified, अगर वो पर्सन या प्रॉपर्टी आइडेंटिफाइड हो जाती है तो उसके ऊपर क्या होगा, लेवी लगेगा, मतलब चार्ज लगेगा टैक्स का। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो वो पब्लिक इंटरेस्ट में क्या कर सकता है, ऑफिशियल गजट में नोटिफिकेशन डाल देगा और एग्जेम्प्ट कर देगा, या तो जनरली पूरी तरीके से एब्सोल्युटली, या फिर सब्जेक्ट टू कंडीशन, या तो पूरा का पूरा कर देगा या फिर कुछ कंडीशन लगा के कर देगा, या तो विदाउट कंडीशन या कंडीशन के साथ। एज मे बी स्पेसिफाइड, वो नोटिफिकेशन में लिखा रहेगा क्या क्या कंडीशन है। Goods of the specified description from the whole, या तो पूरा का पूरा एग्जेम्प्ट कर देगा या पार्ट एग्जेम्प्ट कर देगा, किससे, कस्टम ड्यूटी से। क्या बोला है, सबसे पहले बोला लेवी लगेगा।
फिर बोलेगा अगर गवर्नमेंट चाहे तो ऑफिशियल गजट में नोटिफिकेशन डाल के क्या कर सकता है, एग्जेम्प्ट कर सकता है, या तो एब्सोल्युटली एग्जेम्पशन दे देगा विदाउट एनी कंडीशन, या फिर कंडीशन के साथ देगा। कंडीशन कहाँ बताया रहेगा, आपका नोटिफिकेशन में लिखा रहेगा कि ये ये गुड्स को ऐसे ऐसे कंडीशन मिलेगा, या तो पूरा का पूरा एग्जेम्पशन मिल जाएगा या पार्टली मिल जाएगा, तो फिफ्टी परसेंट एग्जेम्पशन मिल जाएगा। और एग्जेम्पशन कैसे मिलेगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में वो डाल देंगे ऑफिशियल गजट में। An exemption notification cannot be withdrawn and duty cannot be demanded with retrospective effect. आपका जो exemption withdraw notification जिससे आपका टैक्स आप माफ कर रहे हो वो विड्रॉ नहीं कर सकते और ड्यूटी नहीं लगा सकते रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से। मतलब पहले आपने बोला हुआ था कि एग्जेम्पशन मिलेगा, दस साल तक एग्जेम्पशन दिया, ग्यारहवें साल में बोलते हो कि पिछले दस साल का सब टैक्स भरो, ऐसा नहीं कर सकते। फिर सेक्शन ट्वेल्व, सेक्शन ट्वेल्व आपका क्या है, चार्जिंग सेक्शन है। कस्टम, कस्टम एक्ट 1962 का चार्जिंग सेक्शन है। चार्जिंग सेक्शन आपको पता है क्या होता है, जिसके थ्रू चार्ज लगाते हैं वो टैक्स का। जो क्या बोलता है, as per this section custom duty जो है वो इम्पोज होगा किसके ऊपर, ऐसे गुड्स के ऊपर जो इंपोर्ट हो रहा है या एक्सपोर्ट हो रहा है। सिंपल सी बात है, जिस कौन सी रेट से लगेगा, सबसे पहले चार्ज किसके ऊपर है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर है। फिर रेट कहाँ से लाओगे, Custom tarrif Act से रेट लाओगे या फिर कोई और वो टाइम पे कानून रहेगा, अभी Custom tarrif Act है फिर नया कानून गवर्नमेंट लेके आ गए तो वो कानून के हिसाब से। तो ये सेक्शन को एनालाइज करते हैं तो सबसे पहले लिखा है कस्टम ड्यूटी लेवी होगा इंपोर्ट के ऊपर या एक्सपोर्ट के ऊपर। दूसरा लिखा है कि levy is subject to other provision of this act और एनी अदर लॉ, ठीक है। रेट कहाँ से लाओगे, Custom tarrif Act से लाओगे, और अगर गवर्नमेंट चाहे तो उसको एग्जेम्प्ट कर सकता है, गवर्नमेंट के ऊपर है। फिर Custom tarrif Act जो है ना उसमें दो शेड्यूल है, दो शेड्यूल है, सिंपल सी चीज है, एमसीक्यू में क्या पता पूछ ले, ध्यान रखो। शेड्यूल वन में इंपोर्ट के रिलेटेड टैरिफ दिया हुआ है, रेट्स दिए हुए हैं, और शेड्यूल टू में एक्सपोर्ट के रिलेटेड टैरिफ दिए हुए हैं। वन में क्या इंपोर्ट, सेकंड में क्या एक्सपोर्ट, वन में क्या अंदर आ रहा है, सेकंड में क्या बाहर जा रहा है, ठीक है। आ, फिर टाइप्स ऑफ कस्टम ड्यूटी के बारे में बात करते हैं। दस टाइप की कस्टम ड्यूटी है, दस अलग अलग टाइप के, मेरी गारंटी है सब कुछ याद हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। सबसे पहले बात करते हैं basic custom duty. Basic custom duty का क्या मतलब होता है, जो बेसिक टैक्स लगने वाला है उसकी बात करने वाले हैं। तो जो सेक्शन 14 में हम लोग वैल्यू निकालेंगे वो वैल्यू के ऊपर टेन परसेंट मल्टीप्लाई कर दो, ये आपका क्या हो जाएगा, बेसिक कस्टम ड्यूटी हो जाएगा। बेसिक कस्टम ड्यूटी या तो स्टैंडर्ड रेट लगेगा या प्रेफरेंशियल रेट लगेगा। प्रेफरेंशियल रेट का मतलब क्या होता है, कोई ऐसे गवर्नमेंट ने एरिया बनाए हुए हैं, समझो इंडिया का कोई दोस्त कंट्री है, तो उधर से आप अगर इंपोर्ट कर रहे हो तो हम आपको प्रेफरेंशियल रेट देंगे, मतलब कंसेशनल रेट लगा देंगे, दस की जगह पांच लगा देंगे, सात लगा देंगे, जो भी होगा, मैं हाइपोथेटिकल बोल रहा हूँ। तो या तो देखो सबसे पहले क्या बोला कि बीसीडी क्या होगा, आपका जो वैल्यू है उससे मल्टीप्लाई कर दो रेट, आपका बीसीडी आ जाएगा। सेकंड क्या बोला, या तो स्टैंडर्ड रेट लगेगा जो दस परसेंट है, या फिर प्रेफरेंशियल रेट लग जाएगा। थर्ड, प्रेफरेंशियल रेट किसके किसको बताना है कि मैंने प्रेफरेंशियल जगह से इंपोर्ट किया है, उसका ओनस, उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी वो गुड्स के ओनर के पास है, जो इंपोर्ट कर रहा है उसके पास है, या एक्सपोर्ट कर रहा है उसके पास है, मतलब जो ड्यूटी पे कर रहा है उसके पास है, ठीक है, मतलब उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Onus is on the person to substantiate with the supporting evidence that the goods are chargeable to a preferential rate of duty. Simple है।
और अगर आप इंपोर्ट कर रहे हो प्रेफरेंशियल एरिया से as may be specified by government, तो गवर्नमेंट स्पेसिफाई करती है ये प्रेफरेंशियल एरिया है। सबसे पहला बीसीडी समझा, बेसिक कस्टम ड्यूटी। सेकंड क्या है, एडिशनल कस्टम ड्यूटी। ये वो बेसिक ड्यूटी लगाया, अभी कहाँ लगा रहे, क्या लगा रहे, एडिशनल ड्यूटी लगा रहे हैं, जिसको काउंटर वेलिंग ड्यूटी सीवीडी भी बोला जाता है। क्या है देखो, सिंपल सी बात समझो, पहले इंडिया में लगता था एक्साइज ड्यूटी। एक्साइज ड्यूटी किसके ऊपर लगता था, मैन्युफैक्चर के ऊपर लगता था। मैंने बहुत अच्छे से चिल्ला चिल्ला के क्लास में समझाया था, मैन्युफैक्चर के ऊपर लगता था। तो समझो कोई गुड्स मैन्युफैक्चर हुआ है चाइना में, उधर समझो लगता ही नहीं है एक्साइज, उन्होंने दस रुपए में बना दिया, इंडिया में पचास रुपए में बना, उसके ऊपर इंडिया में एक्साइज लग रहा है, उनके ऊपर सिर्फ कस्टम लग रहा है, करेक्ट है। तो उसकी वजह से क्या प्रॉब्लम हो रहा है कि इंडिया वाले एक्साइज भर रहे हैं, पर वो लोग इंडिया में ला रहे हैं, इसकी वजह से वो एक्साइज भर ही नहीं रहे। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला कि अगर हमारे वाले एक्साइज भरेंगे तो तुम भी एक्साइज भरोगे। तो उसके लिए हमने काउंटर वेलिंग ड्यूटी निकाला। किसके लिए निकाला, जो एक्साइज ड्यूटी का अमाउंट है इंडिया में जो प्रोड्यूस होते हैं, जिसके ऊपर एक्साइज जितना लगता है उतना हम तुम्हारे ऊपर भी लगाएंगे, ठीक है। तो जीएसटी रिजाइम में अगर आपको पता रहेगा तो एक्साइज तो निकाल दिया है, तो यहाँ से भी एक्साइज निकाल दिया है, उसकी जगह पे क्या लगेगा, आईजीएसटी लगेगा। पर कुछ ऐसे प्रोडक्ट है जैसे अल्कोहल हो गया, अल्कोहल फॉर ह्यूमन कंजम्पशन या पेट्रोलियम के प्रोडक्ट हो गए, जिसके ऊपर अभी आज तक जीएसटी नहीं लगता, तो वो केस में ये सीवीडी लगेगा, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है। और चौथा पॉइंट क्या है, in case inward taxable supplies are in nature of imported goods. अगर आपने क्या किया, जो इनवर्ट टैक्सेबल सप्लाई जिसके ऊपर आईजीएसटी पे किया है, आपने इंपोर्ट किया, तो उसका क्रेडिट भी मिल जाएगा, प्रोवाइडेड आपने वो जो इंपोर्ट किया उसको इंडिया में कुछ मैन्युफैक्चर वगैरह कर, करके आउटवर्ड उसका सप्लाई कर दिया, तो उसका क्रेडिट भी मिल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सबसे पहले बीसीडी पढ़ा जो कि बहुत सिंपल है। सीवीडी क्या है, एडिशनल कस्टम ड्यूटी या काउंटर वेलिंग ड्यूटी कब लगेगा, एक्साइज के रिलेटेड लगा है कि अगर इंडिया में एक्साइज लग रहा है तो तुम्हें भी भरना पड़ेगा। फिर नेक्स्ट है एडिशनल ड्यूटी, जिसको स्पेशल एडिशनल ड्यूटी भी बोला जाता है। ये वैट की जगह पे लगा है। वैट क्या था, सेल्स टैक्स था, सीएसटी या वैट टैक्स मैंने जो समझाया था आपको। अगर यहाँ पे वैट लग रहा है इंडिया में तो तुम्हें भी क्या करना पड़ेगा, तुम्हारी <laughs> जो टैक्स की अमाउंट है उसके ऊपर तुम्हें भी वैट देना पड़ेगा, जिसका नाम ये रखा हुआ है स्पेशल एडिशनल ड्यूटी। अभी जैसे सेम प्रॉब्लम है कि वैट और सेल्स टैक्स है नहीं, तो उसकी जगह क्या लग जाएगा, जीएसटी लग जाएगा। पर कुछ ऐसे प्रोडक्ट है जिसके ऊपर आज जीएसटी नहीं लगता, तो उसके ऊपर अभी भी यही लगेगा स्पेशल एडिशनल ड्यूटी। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले बीसीडी अगर आपको दिख रहा है तो टेन परसेंट रेट दिया, लीगेसी रेट दिए हुए हैं। सीवीडी का कैसे निकालना है, जो आपका असेसेबल वैल्यू है उसके ऊपर आपको बेसिक कस्टम ड्यूटी ऐड करना है, जो दोनों का अमाउंट आएगा उसके ऊपर क्या लगाना है, सीवीडी लगाना है ट्वेल्व परसेंट। मतलब सबसे पहले वैल्यू निकालना है या दिया रहेगा जो भी, उसके ऊपर आपको बेसिक कस्टम ड्यूटी लगाना है, वो दोनों के टोटल के ऊपर आपको क्या लगाना है, सीवीडी लगाना है। जैसे आपका वो हेल्थ एंड एजुकेशन सेस होता है ना, पहले टैक्स लगता है उसके ऊपर सरचार्ज लगता है, दोनों के टोटल के ऊपर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस लगता है, करेक्ट है। फिर यहाँ पे क्या लिखा, now CVD and SAD have been subsumed under GST, तो and only BCD is applicable, IGST applicable होगा on assessable value plus BCD. तो इसके ऊपर अगर सीवीडी नहीं लग रहा है तो आईजीएसटी लगेगा। पर कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिसमें आज भी जीएसटी नहीं लगेगा, तो उसके केस में क्या लगेगा, सीवीडी लगेगा। फिर एसएडी कैसे लगेगा, जो आपका बीसीडी है प्लस सीवीडी है प्लस सेस है, तीनों के टोटल के अमाउंट के ऊपर चार परसेंट क्या लग जाएगा, एसएडी लग जाएगा, जो कि यहाँ पे आपका समझाया हुआ है।
फिर यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर कोई प्रोडक्ट के ऊपर जीएसटी नहीं लगता तो वो केस में सीवीडी और एससीडी ही लगेगा, सिंपल सी बात है। और यहाँ पे लिखा है कि Custom tarrif Act 1975 का सेक्शन 37 बोलता है any article which is imported in India, अगर कोई आर्टिकल आप क्या करो इंडिया में इंपोर्ट कर रहे हो इन एडिशन और उसके ऊपर आईजीएसटी अगर मतलब जो नॉर्मल जीएसटी लगेगा वो तो लगेगा, इन एडिशन टू that आपका ये कस्टम का भी आपका क्या लगेगा, जीएसटी लगेगा, जिसको आईजीएसटी बोला जाएगा। आ, किसके जगह पे, सीवीडी और एसएडी की जगह पे। अभी तक 10 में से 3 चीजें सीखी है जो कि सबसे मेन है। सबसे पहले बीसीडी लगता है, सिंपल सी बात है। फिर एक्साइज की जगह पे टैक्स लगेगा, ठीक है। और तीसरा क्या, वैट की जगह पे या सेल्स टैक्स की जगह पे क्या लगेगा, टैक्स लगेगा। यहाँ पे 12% है, यहाँ पे 4% है, ऊपर कितना है, 10% है बीसीडी, ठीक है। फिर जीएसटी कंपेंसेशन सेस आपको समझाया था, कुछ प्रोडक्ट के ऊपर गवर्नमेंट कंपेंसेशन करने के लिए और जीएसटी कंपेंसेशन सेस लगाती है। वैसे प्रोडक्ट अगर आप इंपोर्ट करते हो तो उसके ऊपर जीएसटी कंपेंसेशन सेस भी लगेगा। फिर पांचवा प्रोडक्ट क्या है, पांचवा ड्यूटी कौन सा है, प्रोटेक्टिव ड्यूटी। नाम से ही देखो ना क्या कर रहा है, प्रोटेक्टिव ड्यूटी। गवर्नमेंट क्या करना चाहता है, अपने डोमेस्टिक इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए एक ड्यूटी लगाना चाहता है, जिसको नाम बोल देंगे protective duty. In order to protect any industry established in India, a duty may be imposed on imported goods on recommendation of tariff commission. अपने को नहीं समझना कैसे रिकमेंडेशन होगा, क्या होगा, क्योंकि अपना मॉड्यूल ही अपना मेन है, मॉड्यूल से अपन कर रहे हैं। मॉड्यूल में सिर्फ इतना ही लिखा है प्रोटेक्टिव ड्यूटी किसके लिए लगेगा, इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए लगेगा, खत्म। फिर सिक्स्थ है सेफगार्ड ड्यूटी। सेफगार्ड ड्यूटी क्या है, सेफगार्ड ड्यूटी समझो एक बार। सेंट्रल गवर्नमेंट इंपोज करेगा safeguard duty on specified imported goods, सिर्फ स्पेसिफाइड इंपोर्टेड गुड्स, पहला पॉइंट हो गया, ठीक है। On the opinion that goods जो है वो लार्ज स्केल में इंडिया में इंपोर्ट हो रहे हैं और वो इंजरियस है इंडिया की इंडस्ट्री के लिए। पहला कोई स्पेसिफिक प्रोडक्ट होंगे, सेकंड वो वाले गुड्स लार्ज स्केल में इंडिया में भेजे जा रहे हैं, चाइना लार्ज स्केल में से इंडिया में भेज रहा है और उसकी वजह से जो इंडिया की इंडस्ट्री है उसमें क्या हो रहा है, प्रॉब्लम हो रहा है, उसको इंजरी हो रहा है। तो यहाँ पे ये जरूरी है कि इंडिया की इंडस्ट्री को क्या होना चाहिए, इंडस्ट्री इंजरी होना जरूरी है, तो सेफगार्ड ड्यूटी लगेगा, ठीक है। This is levied on a goods imported into India, सिर्फ इंपोर्ट के केस में, when such goods are already manufactured in India, जब same to same goods India में भी मैन्युफैक्चर हो रहे हैं, तुम लार्ज स्केल में इंडिया के बाहर से इंडिया में भेज रहे हो, जिसकी वजह से हमारी इंडियन इंडस्ट्री में क्या हो रहा है, इंजरी हो रहा है, ठीक है। But the cost are higher as compare to import prices, क्योंकि वो इंपोर्ट में सस्ते में भेज रहे हैं और हमारे इंडिया का कॉस्ट महंगा है, तो जिसकी वजह से हमारी इंडस्ट्री से कोई खरीदेगा नहीं। तो इसके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड बनाने के लिए हम लोग क्या लगाएंगे, सेफगार्ड ड्यूटी भी लगाने वाले। Uh, फिर यहाँ पे लिखा हुआ है कि प्रोविजनल सेफगार्ड ड्यूटी भी लग सकता है ऑन प्रिलिमिनरी डिटर्मिनेशन that अगर इंपोर्ट की वजह से आपका क्या होने वाला है, फ्यूचर में सीरियस इंजरी होने वाला है, तो हम प्रोविजनल बेसिस पे ही पहले ही सेफगार्ड ड्यूटी लगा देंगे, पर बाद में इंजरी नहीं हुआ तो रिफंड कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर यहाँ पे फाइनेंस एक्ट टू 2020 मतलब ये साल में टैरिफ कोटा फिक्सेशन आया है, जिसका मतलब क्या है, बहुत ही सिंपल सी चीज है, लोअर टैरिफ रेट लगेगा अगर आपने जो क्वांटिटी बोला है वो क्वांटिटी के हिसाब से अगर आप प्रोडक्ट को इंपोर्ट कर रहे हो तो आपके ऊपर लोअर टैरिफ लगेगा, और अगर आपने वो क्वांटिटी जो था उससे हायर एक्सीड कर दिया तो आपके ऊपर क्या लगेगा, हायर टैरिफ रेट लगेगा। Uh, तो as deem fit under tariff rate tariff rate quota a lower tariff rate is impose, come tariff rate लगेगा on import of a given product with specified quantity. अगर उतनी क्वांटिटी में आप ला रहे हो तो आपके ऊपर कम टैरिफ लगेगा, हायर टैरिफ रेट लगेगा अगर इंपोर्ट एक्सीड कर देता है that quality which provide provide the desired degree of import protection. ठीक है, यहाँ तक अपने सात आठ ड्यूटीज हो गई है। फिर नेक्स्ट है countervailing duty on subsidise article. Subsidise article पे ये कौन सा ड्यूटी है, सिंपल सी बात समझो, बहुत ईजी है। चाइना को आप, चाइना का पता है आपको, ये लोग क्या कर रहे हैं, समझो सौ रुपए का प्रोडक्ट है, उसमें फिफ्टी रुपीज का गवर्नमेंट ही सब्सिडी दे रहा है, तो वैल्यू कितना हो जाएगा, वैल्यू हो जाएगा फिफ्टी रुपीज, करेक्ट है। अभी फिफ्टी के ऊपर बीसीडी वगैरह लगेगा, फिर भी कितना भी लगा दो टैक्स तो भी क्या हो जाएगा, सेम टू सेम, इंडिया का प्रोडक्ट महंगा रहेगा, उनका प्रोडक्ट सस्ता रहेगा, करेक्ट है। तो ये केस में क्या किया, ये केस में गवर्नमेंट ने एक और ड्यूटी निकाला, countervailing duty on subsidise article. अगर कोई गवर्नमेंट, दूसरी गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, तो हम क्या लगाएंगे, ये वाला ड्यूटी लगाएंगे। वेयर एनी कंट्री और टेरिटरी पेस या बेस्टो मतलब गिव्स या डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कोई सब्सिडी देती है ऑन मैन्युफैक्चर और प्रोडक्शन, और बाद में क्या करो तुम एक्सपोर्ट करो, तो हम क्या लगाएंगे, हम उसके ऊपर ये वाला ड्यूटी लगाएंगे। ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट बाय नोटिफिकेशन क्या करेगी, ये ड्यूटी लगा देगी। फिर एंटी डंपिंग ड्यूटी, मतलब बहुत सारे ऐसे कंट्रीज होते हैं जिनका ह्यूज मैन्युफैक्चरिंग होता है, फिर वो दूसरे देशों में क्या करते हैं, अपना सामान डंप करते हैं जाके, करेक्ट है। तो वो डंपिंग को रोकने के लिए हम क्या लगाएंगे, एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाएंगे। Where any article is exported by an exporter और producer from any country और टेरिटरी टू इंडिया, इंडिया में तुम भेज रहे हो लेस देन नॉर्मल वैल्यू, जो नॉर्मल वैल्यू है उससे कम वैल्यू में डंप कर रहे हो basically, then upon the importation of such article into India, central government क्या लगा देगी, एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा देगी। ई एफ जी एच, आठ पॉइंट है, आठ अलग अलग तरीके की ड्यूटी है, नीचे दो तरीके के अलग अलग सेस है। तो आठ ड्यूटी में कोई प्रॉब्लम है? देखो फर्स्ट क्या था, बेसिक कस्टम ड्यूटी था जो कि बहुत सिंपल है। फिर क्या था, आ, फिर आपका सेकंड वो एक्साइज की जगह पे लगता है ना, वो था सीवीडी, काउंटरवेलिंग ड्यूटी। थर्ड क्या था, वैट की जगह जो लगता है एसएडी, स्पेशल एडिशनल ड्यूटी। ये तीन को अलग रखो और बाकी पांच को अलग रखो। ये तीन को अलग रखा, फिर क्या है, जीएसटी कंपेंसेशन सेस आ गया, जो कि ठीक है, आपको पता है कि अगर वो वाले प्रोडक्ट आप लाओगे तो कंपेंसेशन सेस वैसे भी लगना था, ऐसे भी लगेगा। ये चार पॉइंट अलग हो गए। अभी चार पॉइंट में सबसे पहले प्रोटेक्टिव ड्यूटी, इंडिया की इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए, तो पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिंपल है। सेफगार्ड ड्यूटी एक बार पढ़ लेना अच्छे से। सेफगार्ड ड्यूटी का मतलब क्या है, अगर लार्ज स्केल में इंडिया में इंपोर्ट करें जिसकी वजह से इंडिया की इंडस्ट्री क्या हो रही है, इंजरी हो रही है, तो लेवल प्लेइंग फील्ड में खिलाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, एक और ड्यूटी लगाएंगे। ये प्रोविजनल भी लगा सकते हैं और टैरिफ रेटा को रेट कोटेशन भी, कोटा फिक्सेशन भी कर सकते हैं, जिसमें अगर लोअर टैरिफ लगेगा, अगर आपने जितना क्वांटिटी बोला था उतना ही लाया है, हायर लगेगा अगर आपने आ, वो जो भी क्वांटिटी था वो एक्सीड कर दिया। अगर सब्सिडी देंगे तो उसके केस में ये वाला countervailing duty on subsidise article लगाएंगे, अगर डंप कर रहे हैं तो एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाएंगे। Is it clear? मैं बहुत फास्ट जा रहा हूँ पर आपके लिए आपको खुद को मजा आ रहा रहेगा, इतने कम टाइम में इतना खत्म हो रहा है। That is के ऊपर social welfare surcharge on imported goods, मतलब ये सिर्फ किसके ऊपर लगेगा, इंपोर्टेड गुड्स के ऊपर ही लगेगा, एक्सपोर्ट पे नहीं लगेगा। तो सबसे पहला लाइन वही लिखा है कि इंपोर्टेड गुड्स के ऊपर लगेगा। फर्स्ट शेड्यूल में इंपोर्टेड गुड्स आते हैं। रेट क्या है, टेन परसेंट, जो बीसीडी का रेट है वही टेन परसेंट है, पर किसके ऊपर टेन परसेंट लगेगा, total aggregate of duties, taxes and cess, मतलब total tax, total duty, total cess which are levied and collected under central government. ये ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, किसके ऊपर नहीं लगेगा वो ध्यान दे दो तो बाकी सबके ऊपर लगेगा। पहला सेफगार्ड ड्यूटी पे नहीं लगेगा, दूसरा काउंटरवेलिंग ड्यूटी के ऊपर नहीं लगेगा, थर्ड एंटी डंपिंग ड्यूटी के ऊपर नहीं लगेगा, चौथा जीएसटी कंपोनेंट पे नहीं लगेगा, जीएसटी पे नहीं लगेगा, एंटी डंपिंग पे नहीं लगेगा, काउंटरवेलिंग पे नहीं लगेगा, सेफगार्ड पे नहीं लगेगा। सिंपल है। तो GST, safeguard, countervailing, anti dumping इसके ऊपर नहीं लगेगा। रेट क्या है, टेन परसेंट है, इंपोर्ट पे लगेगा, एक्सपोर्ट पे नहीं लगेगा। फिर रोड इंफ्रास्ट्रक्चर सेस क्या है, अगर आप सिर्फ पेट्रोलियम प्रोडक्ट को क्या कर रहे हो, इंपोर्ट कर रहे हो बेसिकली, अगर आप मोटर स्पिरिट मतलब जो पेट्रोल और हाई स्पीड डीजल मतलब डीजल, पेट्रोल या डीजल का इंपोर्ट कर रहे हो तो हर एक लीटर के पीछे आठ रुपए का आपके ऊपर क्या रोड एंड इंफ्रास्ट्रक्चर सेस लगेगा for the purpose of financing infrastructure project, जो इंडिया के रोड वोड बनाने हैं उसके लिए लगाएंगे, ठीक है। Introduction of health and education cess, ये यही साल से लगा है तो इसके ऊपर क्वेश्चन पूछने का चांस है। शांति से समझो, बहुत ही सिंपल सी चीज है। आ, ये जो सेलिएंट फीचर है ना, बस ये इतना देख लो, इसमें से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सबसे पहले रेट क्या रहेगी, फाइव परसेंट रहेगी। किसके ऊपर, असेसिबल वैल्यू के ऊपर फाइव परसेंट रहेगी। जो वैल्यू है उसके ऊपर फाइव परसेंट आपको क्या रहेगी, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है, हेल्थ सेस है, सिर्फ हेल्थ सेस है, सॉरी वो आदत हो गया ना इनकम टैक्स का health and education cess. Health cess लगेगी कितना, five percent on assessable value. But medical device ऐसे जो कि बीसीडी से एग्जेम्प्ट है, वो वाले मेडिकल डिवाइस जो कि बीसीडी से एग्जेम्प्ट है वो हेल्थ सेस पे उस, उसके ऊपर हेल्थ सेस नहीं लगेगा। और थर्ड पॉइंट क्या है, health cess is not available, credit नहीं मिलेगा, मतलब अगर आपने एक बार हेल्थ सेस पे कर दिया उसका आपको क्रेडिट नहीं मिलने वाला है, ये ऐसे ही जाएगा। तो यहाँ से एमसीक्यू बनने का चांस है। सबसे पहला रेट फाइव परसेंट किसके ऊपर, असेसेबल वैल्यू के ऊपर। मेडिकल डिवाइस ऐसे जो कि एग्जेम्प्ट है बी बीसीडी से, उसके ऊपर ये नहीं लगेगा। और थर्ड इसका क्रेडिट नहीं मिलेगा। क्लियर है? यस। उसके बाद आते हैं, तो ये पहला पार्ट मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। इसके बाद जो क्लासिफिकेशन एंड वैल्यूएशन है उसका सेकंड पार्ट आपको मिल जाएगा, और लास्ट में इसके अलावा जो बचा वो सब थर्ड पार्ट में मिल जाएगा। करेक्ट है। Hello friends, my name is Mahendra and welcome to your own YouTube channel that is Taxxcenter, and in this video we will revise Custom Act का second part. First part we already did where approximately 10 pages we have completed. Uh, आपके मॉड्यूल में 30 पेजेस है, 10 पेजेस हम लोग ने कंप्लीट कर लिए हैं। ये ये वीडियो में, ये सेकंड पार्ट में और 10 पेज हम लोग खत्म करेंगे, वैल्यूएशन तक खत्म करेंगे और उसके बाद कुछ और बेसिक डिटेल्स है वो खत्म करेंगे, जैसे कि कस्टम ऑफिसर्स के क्या पावर होते हैं, ये सब Revise कर रहे हैं और ये इनफ है। मॉड्यूल से करा रहा हूँ डायरेक्टली, थर्ड पार्ट में बचा हुआ और फोर्थ पार्ट में क्वेश्चन सब आज मिल जाएगा, कोई टेंशन नहीं है। Is it okay? <coughs> Okay, start करते हैं। uh, जो भी लाइक वगैरह करना है कर दो, uh, थोड़ा मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। सबसे पहले क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन का मतलब क्या है, आप क्या कर रहे हो, एक टाइप के गुड्स का एक ग्रुप बना रहे हो तो ताकि वो ग्रुप के ऊपर सेम काइंड ऑफ ड्यूटी लगा सको। सिंपल है भाई। कितने टाइप के अलग अलग गुड्स हो सकते हैं ना, फूड में इतने टाइप के हो सकते हैं, मेटल में इतने टाइप के टाइप के हो सकते हैं, सबके ऊपर एक एक परसेंट लगाना मुश्किल है यार भाई, इतना कैसे करे। तो क्या किया कि ग्रुप बना दिए, ग्रुप के ऊपर क्या लगा दिया, टैक्स लगा दिया। तो क्लासिफिकेशन किसके लिए किया गया है, ग्रुप और सब ग्रुप में, in order to apply the single rate of duty. किसके लिए, ताकि आपके ऊपर सिंगल रेट ऑफ ड्यूटी लगा सके ऑन ईच ग्रुप और सब ग्रुप। क्लासिफिकेशन कौन से बेसिस पे होगा, एचएसएन के बेसिस पे होगा। एचएसएन क्या होता है, जीएसटी में हम लोग ने देखा था, एचएसएन इंटरनेशनली एक्सेप्टेड है कोडिंग सिस्टम जो कि फॉर्मुलेट और एन्यूसिएटेड है under GATT general agreement on trade and tariff, ठीक है। इंटर ये सब थियोरी है, आपको ये गेट के थ्रू क्या है फॉर्मुलेटेड है, इतना समझ लो। At international level HSN classification होता है सिक्स डिजिट पे, पर इंडिया में होता है एट डिजिट पे, जो हम लोग ने जीएसटी में देखा था। एट डिजिट में से फर्स्ट टू डिजिट होते हैं चैप्टर नंबर, कि वो चैप्टर नंबर क्या है, उसके नेक्स्ट टू डिजिट होते हैं हेडिंग नंबर, उसके नेक्स्ट टू डिजिट होते हैं सब हेडिंग नंबर, और लास्ट टू डिजिट होते हैं प्रोडक्ट कोड। एचएसएन के कैसे फर्स्ट टू डिजिट क्या होंगे, चैप्टर नेम होंगे। तो वो चैप्टर के अंदर आपको जाना है। अगर आपको समझो eight one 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 eight times one कोई प्रोडक्ट आपको पता है कि ऐसा ये कोड है, इसके ऊपर क्या रेट ढूंढना है, तो आपको कैसे ढूंढना है। सबसे पहले इलेवन नंबर चैप्टर में जाना है। फर्स्ट टू डिजिट क्या है, आपके चैप्टर नेम है, फिर उसके सेकंड दो डिजिट क्या है, हेडिंग है, उसके दो डिजिट क्या है, सब हेडिंग है, उसके लास्ट दो डिजिट क्या है, प्रोडक्ट कोड है। तो first two digit chapter, second दो डिजिट क्या है, हेडिंग, फिर नेक्स्ट टू डिजिट क्या है, सब हेडिंग, और उसके नेक्स्ट टू डिजिट क्या है, प्रोडक्ट कोड। सिंपल है, यस सर। फिर ये जो क्लासिफिकेशन के रिलेटेड इंटरप्रिटेशन दिया हुआ है कि इंटरप्रेट कैसे करना है, तो भाई देखो छह रूल है। कितने रूल है, छह रूल है। फर्स्ट रूल और लास्ट रूल कोई काम का नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। फर्स्ट रूल क्या बोलता है कि आपको टाइटल नहीं देखना है, जो टाइटल दिया हुआ है ना वो चैप्टर वगैरह के ऊपर वो कोई रेलेवेंस नहीं है। आपको क्लासिफिकेशन के टाइम पे हेडिंग को देखना है और सब हेडिंग को देखना है। एसेंस ऑफ दिस रूल, ये रूल का एसेंस क्या है कि with reference to the rule may be made in case of ambiguity, अगर एम्बिग्विटी है तो that is the reference to six rule of interpretation is not required. आगे जो बताइए टोटल छह रूल है ना, ये जरूरत नहीं है। When classification possible है on the basis of heading and sub heading, on the basis of description in heading, मतलब अगर आप हेडिंग के थ्रू या सब हेडिंग के थ्रू अगर आप देख सकते हो, आप पता लगा सकते हो, तो आप वहां से लगा लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं, आगे जाने की जरूरत नहीं है। ये क्या हो गया, रूल वन हो गया। रूल टू क्या बात करता है, अगर रूल वन से पॉसिबल नहीं है क्लासिफिकेशन करना, जो रूल वन है उससे क्लासिफिकेशन करना पॉसिबल नहीं है दो केसेस में। कौन से दो केसेस में, समझो पहला केस क्या है, अगर कोई प्रोडक्ट है जो फॉरेन से आ रहा है, फॉर एग्जांपल मेरे को टेस्ला की गाड़ी मंगानी है तो मैं टेस्ला की गाड़ी मंगा रहा हूँ, उनका ऑपरेशन ऐसा है कि गाड़ी वो लोग वहां से बेचते हैं पर उसमें सीट जो है, टायर जो है, ये जो बेसिक चीजें होती है ना वो इनके इंडिया में ही मैन्युफैक्चर होती है, और जो इंजन वगैरह है वो सब वहां से पूरा बन के आता है, सिर्फ कार और सीट बेल्ट यहाँ पे लगा देते हैं और वो टायर वायर लगा देते हैं, छोटी मोटी चीजें लगा देते हैं, बाकी सब एज it is वहां से आती है। तो ये केस में क्या किया जाए सर? तो ये केस में अगर any reference in heading to article shall be deemed to include reference to that article in unfinished stage, अगर कोई अनफिनिश्ड स्टेज पे है तो as long as in the present present stage the incomplete article exhibit the essential characteristic of characteristic of article in complete and finished form. अगर जो वो इनकम्प्लीट आर्टिकल है वो आज के टाइम पे प्रेजेंट मोमेंट में वो जो कंप्लीट हो जाता है आर्टिकल, उसका जो भी एसेंशियल कैरेक्टर है वो उसके अंदर है, तो हम लोग क्या मान लेंगे, जो फिनिश प्रोडक्ट है उसी का जो प्रोडक्ट कोड वगैरह है वो उसके लिए लग जाएगा। एग्जाम्पल, कार विदाउट टायर और without seats would be constitute as a car, car ही माना जाएगा, but not car without engine, engine के बिना आएगा तो कार नहीं माना जाएगा because वो कार का फंक्शन नहीं फुलफिल कर पा रहा है। तो यहाँ पे क्या बोला, कोई अनफिनिश्ड स्टेज पे आ रहा है पर वो एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक उसमें सब कुछ है जो कि फिनिश प्रोडक्ट में होने चाहिए, तो जो फिनिश प्रोडक्ट का क्लासिफिकेशन होता है वैसे ही हम अनफिनिश्ड का भी कर देंगे, सिंपल है। पर ये लाइन इंपॉर्टेंट है कि उसका एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक जो होता है वो होना चाहिए। ये पहला हो गया। अगर अनफिनिश्ड स्टेज पे आता है तो क्या। सेकंड क्या बोलता है, any reference in heading to material और सब्सटेंस। ये क्या बोल रहा है कि मटेरियल है कोई आप ले रहे हो या सब्सटेंस ले रहे हो, उसको क्या किया हुआ है, उसका हेडिंग नोटिफाई किया हुआ है, तो वही हेडिंग माना जाएगा। किसके केस में, अगर कोई मिक्सचर है या कॉम्बिनेशन ऑफ मटेरियल है तो ये सिंगल मटेरियल का ही हेडिंग माना जाएगा। फॉर कॉम्बिनेशन ऑफ मटेरियल और mixture substance with other material और सब्सटेंस, मतलब कोई मिक्स होके आया है मटेरियल तो भी सेम हेडिंग लिया जाएगा। अगर हेडिंग को मटेरियल या सब्सटेंस का दिया हुआ है तो अगर मिक्स भी होके आ रहा है या कॉम्बिनेशन में आ रहा है तो सेम हेडिंग लिया जाएगा। एग्जाम्पल दिया हुआ है यहाँ पे, नेचुरल रबर जो है would include its mixture with synthetic और अदर फॉर्म ऑफ रबर। जो नेचुरल रबर है उसके अंदर क्या माना जाएगा, सिंथेटिक और अदर फॉर्म ऑफ रबर के साथ कॉम्बिनेशन होके आएगा तो भी वो नेचुरल रबर का ही जो डेफिनेशन में आ जाएगा, हेडिंग में आ जाएगा। तो देखो याद कैसे करने का, सबसे पहले मैं पहला पॉइंट एक ही था, करेक्ट है। एक क्या था कि आपको हेडिंग सब हेडिंग के हिसाब से जाना है। सेकंड क्या बोलता है, अगर वैसे पता ना चले तो, तो यहाँ पे दो स्पेसिफिक केस दिए हुए कि अगर अनफिनिश्ड स्टेज में आए तो अगर सेम एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक है तो जो फिनिश स्टेज में होता है वही हेडिंग ले लो। सेकंड बोलता है कि अगर मिक्सर वगैरह हेडिंग दिया हुआ है और सामान आ रहा है कॉम्बिनेशन ऑफ मटेरियल या कॉम्बिनेशन ऑफ सब्सटेंस, तो कॉम्बिनेशन भी आपका जो नॉर्मल हेडिंग दिया है वही मान लिया जाएगा, करेक्ट है। अभी जो रूल थ्री है इसमें तीन चीजें दी हुई है। पहले में एक दिया हुआ था, रूल टू में दो चीजें दी हुई थी, रूल थ्री में तीन चीजें दी हुई है, ठीक है। Classification of goods classify under more than one head, अगर एक से ज्यादा हेड में आप क्लासिफाई कर पाते हो तो क्या करोगे, तो उसके लिए तीन रूल दिए हुए हैं। सबसे पहले स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन, इसका मतलब क्या होता है, गुड्स क्लासिफाई होगा वो हेडिंग से जो कि क्लोजेस्ट होगी उसके स्पेसिफिक डिस्क्रिप्शन से।
नाम से देखो ना, स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन, आपका वो हेडिंग से क्लासिफाई करना है जो आपका क्या होगा, क्लोजेस्ट होगा टू स्पेसिफिक डिस्क्रिप्शन। यहाँ पे एग्जांपल दिया है कि मिंट टी जो है उसको सेपरेटली डिफाइन नहीं किया हुआ है, तो जो टी का हेडिंग रहेगा उसमें ही क्या हो जाएगा, मिंट टी भी क्लासिफाई हो जाएगा क्योंकि ये क्लोजेस्ट है। पहला क्या था, स्पेसिफिक डिस्क्रिप्शन। सेकंड है एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक प्रिंसिपल। यहाँ पे अगर देखो कंपोजिट गुड्स आता है, मतलब एक से ज्यादा गुड्स एक साथ आ रहा है, तो आपको देखना है shall be classified on the material और substance that define the essential characteristic. समझो एक दारू का बॉटल किसी ने गिफ्ट दिया, उसके साथ ग्लास भी गिफ्ट दिया, वो एग्जांपल दिया, लिकर गिफ्ट सेट दिया है कि मतलब दारू की बॉटल है साथ में दारू की ग्लास भी है, ठीक है। तो ये केस में किससे क्लासीफाई किया जाए, दोनों कॉम्बिनेशन में आया है, तो जो दारू की बॉटल है वो एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक है ना, गिफ्ट तो वो देने का पर्पज था, तो उसकी हेडिंग में क्लासिफाई हो जाएगा ग्लास भी, करेक्ट है। तो ये एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक प्रिंसिपल। और लास्ट है later the better principle. Later the better principle क्या बोलता है, अगर तुम लोग से ये रूल थ्री ए और थ्री बी जो ऊपर दो दिए ना, एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक और स्पेसिफिक डिस्क्रिप्शन, इससे तुम नहीं निकाल पा रहे हो, तो तुम क्या करो, तुम बहुत ही सिंपल काम करो। क्या सर सिंपल काम करो, जो, जो प्रोडक्ट कोड जो सबसे लास्ट में आता है वो ही ले लो। एग्जाम्पल देखो, a gift set which has socks and tie, मतलब एक ऐसा गिफ्ट सेट है जिसमें सॉक्स भी है और टाई भी है, can be classified under any of the above rule, वो क्लासिफाई नहीं हो रहा है कि कोई भी रूल में, and therefore should be classified as a ties जो कि 6117 है ओवर सॉक्स जो कि 6115। हेडिंग्स किसका, सॉक्स का क्या है 6115 है, पर टाइज का क्या है 6117 है, तो जो लेटर है कौन सा है, बाद वाला कौन सा है 6117 है, तो 6117 ही क्या मान लिया जाएगा, लेटर द बेटर, उसका ही प्रोडक्ट कोड ले लिया जाएगा, उसके ऊपर जो रेट लगता है वही हम लोग लगा देंगे। सिंपल है। फर्स्ट में एक पॉइंट था, सेकंड में दो पॉइंट थे, थर्ड में तीन पॉइंट थे। तीन क्या थे, स्पेसिफिक डिस्क्रिप्शन जो क्लोजेस्ट है, एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक जो कि मेन कैरेक्टरिस्टिक बता रहा है, और लेटर द बेटर लास्ट वाला ले लो। रूल टू में दो पॉइंट क्या थे, अगर अनफिनिश्ड स्टेज में आता है, या फिर सेकंड पॉइंट क्या था, अगर कोई मटेरियल या मिक्सचर कॉम्बिनेशन में आता है। अनफिनिश्ड में तो जो फिनिश वाले का एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक है वही ले लो, और कॉम्बिनेशन में आता है तो क्या जो मेन प्रोडक्ट है उसका ले लो, ठीक है। आ, ये तीन अभी हम लोग ने देख लिए। अभी रूल फोर क्या बोलता है, छह ही रूल है, यहाँ पे खत्म हो जाएगा। रूल फोर के ऊपर आते हैं। रूल फोर क्या बात करता है, अगर आप रूल वन, रूल टू, रूल थ्री से नहीं निकाल पा रहे हो कोई चीज, तो आप क्या करो, जो कि गुड्स के सबसे सिमिलर नेचर के प्रोडक्ट है उसके हिसाब से क्या करो, क्लासीफाई कर दो। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल दिया है, कोई एंटी ग्लेयर फिल्म्स है जो कि कार विंडो में यूज होती है, या कोई वेनेटियन ब्लाइंड्स है जो कार विंडो में यूज होती है, ये सब कहीं क्लासीफाई नहीं किया हुआ है। तो आपको जो बिल्डर्स वेयर प्लास्टिक का जो भी हेडिंग में दिया हुआ है रेट वगैरह वही ले लो, क्योंकि वो सबसे सिमिलर है, सबसे रिलेटेड प्रोडक्ट है, तो आपको क्या करना है वो ले लेना है, करेक्ट है, क्योंकि निकाल ही नहीं पा रहे हो तो क्या करोगे, कुछ तो लेना पड़ेगा। अभी रूल फाइव क्या बोलता है, रूल फाइव डब्बे के बारे में बोलता है आ, कि समझो कि आप कैमरा लेके आ रहे हो, कैमरे का डब्बा है, कैमरे के डब्बे के अंदर क्या है, कैमरा है, तो कैमरा का तो रेट दिया हुआ है, वो डब्बे का क्या रेट लेने का, आ, मतलब वो डब्बे का क्लासिफिकेशन कैसे करने का, तो वो जो बॉक्स है उसका क्लासिफिकेशन आपको उसके अंदर जो आइटम है उसके हिसाब से करना है, जो उसका कोड है वही रहेगा। Goods which are in nature of container और packages such as necklace box, camera cases, musical instrument cases, या फिर विल बी क्लासीफाई होगा specific article which are generally sold within this package. ये डब्बे के अंदर क्या बिक रहा है उसके हिसाब से क्लासीफाई हो जाएगा। However, this is the applicable to container which are fitted for the article they will contain are suitable for a long term use, protect the article when not in use and are of kind normally sold with article. ये तब होगा जब वो नॉर्मली उसी के साथ बिकता है, अगर अलग से बिक रहा है तो उसके हिसाब से देख लो, उसका जो हेडिंग वगैरह दिया है वो आपको लेना है, पर साथ में ही बिक रहा है तो जो उसका अंदर वाले प्रोडक्ट का हेडिंग वगैरह है उस हिसाब से ही क्या होगा, क्लासिफिकेशन होगा। और रूल सिक्स बात करता है, आप सब हेडिंग के हिसाब से क्या करो, क्लासिफिकेशन करो, जिसके अंदर कुछ आपका डिटेल नहीं लिखा तो हमें भी कोई जाने की इतनी जरूरत नहीं है अभी के लिए, ठीक है। आ, तो रूल सिक्स क्या बोलता है, सब हेडिंग के हिसाब से। तो छह है, फर्स्ट तीन, नेक्स्ट तीन। फर्स्ट तीन क्या थे, सबसे पहले मैं एक चीज बताई हुई है, आप क्या करो हेडिंग के हिसाब से देख लो, सब हेडिंग के हिसाब से देख लो। दूसरे में दो चीज बताई हुई है, अनफिनिश्ड प्रोडक्ट, दूसरा है मटेरियल जो मिक्स आते हैं। तीन में तीन चीजें बताई हुई है, specific description, essential characteristic, later the better. चौथे अभी चार पांच छह को अलग रखो, चौथा अकिन प्रिंसिपल सिमिलर के हिसाब से, पांचवा कोई डब्बा आ रहा है, छठा सब हेडिंग के हिसाब से कर दो, सिंपल है। यस सर। अब वैल्यूएशन स्टार्ट करने से पहले वैल्यूएशन की दो टर्मिनोलॉजी समझ लीजिए आपके मॉड्यूल से। एक है एफओबी, दूसरा है सीआईएफ। एफओबी का मतलब क्या होता है, free on board value, free on board या फिर फ्रेट ऑन बोर्ड बोल सकते हो। सीआईएफ का मतलब क्या है, cost insurance and freight value. FOB value क्या होता है, बेसिकली सिर्फ समझो कि अगर आप क्या करते हो, कोई कॉस्ट लग रहा है, ये सब क्या है, एफओबी और सीआईएफ एक तरीके का कॉस्ट है कि इतना ये वैल्यू हुआ। ये कौन सा कॉस्ट है एफओबी, अगर कोई गुड्स डिलीवर हो रहा है नियरेस्ट पोर्ट तक, कोई सप्लायर है, सेलर है, वो क्या कर रहा है, जो भी नियरेस्ट पोर्ट है, एयरपोर्ट है, वहां तक क्या कर रहा है, वो गुड्स को क्या कर देता है, छोड़ देता है। अभी उसके बाद बायर का रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो कैसे लेके जाना चाहता है वो गुड्स को, तो ये वैल्यू क्या बोला जाएगा, एफओबी बोला जाएगा। मतलब उसके आगे का जो भी इंश्योरेंस कराना है, फ्रेट कराना है, ये सब खर्चा किसका है, बायर का है, तो वो वैल्यू का पार्ट नहीं है। तो एफओबी मतलब क्या, फ्री ऑन बोर्ड वैल्यू, जिसमें आपका सिर्फ पोर्ट जो है, नियरेस्ट पोर्ट तक का खर्चा ही क्या है, कॉस्ट जो है वो इन्वॉल्व है। मतलब जो मटेरियल का कॉस्ट हो गया, सप्लायर के जगह से लेके ट्रांसपोर्टेशन हो गया, कहाँ तक, नियरेस्ट पोर्ट तक का ट्रांसपोर्टेशन हो गया, तो ये सब क्या आएगा, फ्री ऑन बोर्ड वैल्यू में आ जाएगा। हाउएवर सीआईएफ वैल्यू का मतलब ही देखो क्या है, जो आपका सब कॉस्ट है जो ऊपर वाला plus insurance plus freight value है, this would add on the insurance and freight, जो इंश्योरेंस और फ्रेट है वो एड ऑन हो जाएगा टू द एफओबी वैल्यू। जो ऊपर वाला एफओबी वैल्यू है उसके ऊपर क्या हो जाएगा, ये दोनों ऐड हो जाएंगे, इंश्योरेंस और फ्रेट ऐड हो जाएंगे। ये दो टर्मिनोलॉजी समझ गया या सर समझ गया। इससे पहले मैं आपको ऊपर लेके आता हूँ वैल्यूएशन में। ये मैंने थोड़ा नीचे, ये नीचे दिया हुआ था एज अ नोट्स करके, तो पहले ही मैंने बता दिया क्योंकि बार बार उसका रेफरेंस आएगा।
Valuation of custom duty, custom value, custom duty का वैल्यूएशन कैसे होगा? सेम जीएसटी का होता था ना, टीवी बेसिस पे, ट्रांजैक्शन वैल्यू पे, वहां पे सेक्शन 15 था, यहाँ पे सेक्शन 16 14 है बस। टीवी बेसिस पे, ट्रांजैक्शन वैल्यू बेसिस पे क्या होगा? कस्टम का वैल्यूएशन होगा। ट्रांजैक्शन वैल्यू इंक्लूड्स प्राइस जो पे कर रहे हो कंसिडरेशन में, पर आपको ये ध्यान रखना है जो बायर एंड सेलर है वो रिलेटेड पार्टी नहीं होने चाहिए। तो रिलेटेड का मतलब क्या होता है? रिलेटेड का मतलब वो जीएसटी में बहुत सारी चीजें थी, यहाँ पे छह चीज है बस। अगर छह चीजें इन्वॉल्व है तो आप क्या हो, रिलेटेड हो। अगर आप एम्प्लॉयर एम्प्लॉय हो तो आप रिलेटेड हो पहला। अगर आप पार्टनर हो कोई बिजनेस में तो आप रिलेटेड हो। एम्प्लॉयर एम्प्लॉय हो रिलेटेड हो, कोई बिजनेस में पार्टनर हो आप रिलेटेड हो। अगर आप कोई बिजनेस में ऑफिसर या director of each others business, एक दूसरे के बिजनेस में ऑफिसर या डायरेक्टर हो तो आप रिलेटिव हो। अगर आप one of them directly और इनडायरेक्टली कंट्रोल अदर, अगर कोई एक आदमी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली दूसरे आदमी को कंट्रोल करता है तो तुम दोनों क्या हो, रिलेटेड हो। अगर कोई एक तीसरा आदमी ये दोनों आदमी को कंट्रोल करता है तो आप क्या हो, रिलेटेड हो। पांच पॉइंट तो क्लियर है, बहुत क्लियर है सर। एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशन है, पार्टनर रिलेटेड है। अगर एक दूसरे के बिजनेस में आप क्या हो, डायरेक्टर या ऑफिसर हो तो भी आप क्या हो, रिलेटेड हो। अगर ए और बी में से ए अगर इनडायरेक्टली या डायरेक्टली बी को कंट्रोल करता है तो आप दोनों रिलेटेड हो। कोई एक सी पर्सन है जो ए और बी को डायरेक्टली इनडायरेक्टली कंट्रोल करता है तो भी आप दोनों क्या हो, रिलेटेड हो। लास्ट पॉइंट है, एनी पर्सन होल्ड डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पांच परसेंट से ज्यादा वोटिंग राइट और शेयर इन अदर। पर आप क्या करते हो, पांच परसेंट से ज्यादा वोटिंग राइट अगर कंपनी है, पार्टनरशिप फर्म वगैरह है तो उस पर पीएसआर वगैरह क्या करते हो, होल्ड करते हो, तो भी आप क्या हो, रिलेटेड हो। सिंपल है। फिर valuation rules, valuation rule section 14(1 क्या बोलता है, टीवी के बेसिस पे होगा। तो टीवी का क्राइटेरिया यहाँ पे दिया है कि price which is such or like goods, ये याद करने की जरूरत नहीं है, सोल्ड और ऑफर्ड फॉर सेल। प्राइस कौन सा होगा, price at which such or like goods, वो खुद गुड्स या उसके जैसे गुड्स आर ऑर्डिनरी सेल होते हैं, मतलब ऐसी कौन सी प्राइस है जिसके ऊपर ऑर्डिनरीली वैसे गुड्स सेल होते हैं वो प्राइस रहेगा। Price for delivery at time and place of importation और एक्सपोर्टेशन, डिलीवरी के टाइम का देखना है। Price should be in a course of international trade, जो इंटरनेशनल ट्रेड में प्राइस चल रहा है वही होना चाहिए। सेलर एंड बायर जो है वो रिलेटेड नहीं होने चाहिए। प्राइस सोल कंसिडरेशन होना चाहिए। ये दोनों पॉइंट तो जीएसटी के टीवी में भी यही तो थे, ये सेलर और बायर जो है वो क्या होने चाहिए, एक दूसरे से रिलेटेड नहीं होने चाहिए और प्राइस सोल कंसिडरेशन होना चाहिए। ऊपर क्या बोला है, प्राइस वो जो इंटरनेशनल मार्केट वगैरह का होना चाहिए, ठीक है। फिर यहाँ पे रेट ऑफ एक्सचेंज क्या लेना है, तो यहाँ पे लिखा है कि इंपोर्ट के केस में सीबीआईसी का लेना है, कौन से डेट का, जब आपका पहला बिल ऑफ एंट्री प्रेजेंट होता है वो डेट का आपको क्या लेना है, रेट ऑफ एक्सचेंज लेना है। यहाँ पे रेट ऑफ एक्सचेंज की बात हो रही है, कौन से डेट का एक्सचेंज रेट लेना है, तो इंपोर्ट के केस में जब बिल ऑफ एंट्री प्रेजेंट होता है, जब when the bill of entry is presented is considered for import, और एक्सपोर्ट के केस में जब ऑफिसर में करता है क्लियरेंस के लिए जाने देता है सामान को, उस दिन का एक्सचेंज रेट लेना पड़ता है, ठीक है। एक्सचेंज रेट किस दिन का लेना पड़ता है, इंपोर्ट के केस में सीबीआईसी देगा, कब का देगा, जब बिल ऑफ एंट्री पहली बार प्रेजेंट होगा तब का। एक्सपोर्ट के केस में जब ऑफिसर में क्लियरेंस करेगा तब का क्या लेना है, रेट ऑफ एक्सचेंज लेना है। अभी रूल थ्री वन देखो, rule three, rule four, rule five, rule six, rule seven, rule eight पढ़ना है अपने को, पर ये सब काम के नहीं, सबसे काम का रूल है रूल टेन, जो कि यहाँ पे इतना अच्छे से नहीं दिया है। यहाँ पे लिखा है accordance with a provision of rule ten. तो मैं अपने नोट्स में आपको लेके जाना चाहूंगा, ये नोट्स हैंड रिटन है, ये आपको Telegram channel पे, Instagram पे, हर जगह मैं अभी डाल दूंगा वीडियो से पहले। आ, सबसे पहले आपको क्या करना है, देखो रूल टेन में कंपलसरी एडिशन करना है। मैं इसे बोल रहा हूँ सुन लो, बाद में मॉड्यूल करेंगे, अगर ये चीज इसमें से जो जो चीज मॉड्यूल में नहीं है वो सब आपको करने की जरूरत है, पर ये फ्लो है, ये जो फर्स्ट वाला पार्ट है इसके ऊपर एमसीक्यू बनेगा, आ, बनेगा इसके ऊपर एमसीक्यू ज्यादा चांसेस है, आएगा ही क्वेश्चन। तो ये वाला पार्ट जो कंपलसरी एडिशन है वो बस समझ लो, इजी है, कुछ नहीं। रूल टेन में आपको कंपलसरी एडिशन करने पड़ेंगे। देखो आपको बहुत अच्छा है कि आपको एमसीक्यू आने वाले तो आपको वैल्यूएशन के क्वेश्चन सॉल्व नहीं करने, ठीक है, पहली बात। तो वैल्यूएशन के कंसेप्ट में क्या होगा, free on board FOB price होता है, उसमें कुछ यहाँ पे जो एड लेस करना है वो एड लेस करेंगे, एडजस्टेड एफओबी आ जाएगा। उसके ऊपर आपको क्या करना है, फ्रेट और इंश्योरेंस का अमाउंट डालना है, लास्ट में सीआईएफ वैल्यू आ जाएगा। तो यहाँ पे कंपलसरी एडिशन में दो चीजें कंपलसरी आपको ऐड करनी ही पड़ेगी, एक है फ्रेट और दूसरा है इंश्योरेंस। क्या क्या बोला मैंने, आ, ये कट कर दो, हैंडलिंग वाला नहीं आएगा। पहला है फ्रेट, दूसरा है इंश्योरेंस, दो चीजें आपको ऐड करनी है। सबसे पहले कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस की बात करें, to the place of importation, जहां से इंपोर्टेशन हो रहा है वहां तक का इंश्योरेंस आपको ऐड करना पड़ेगा। अगर क्वेश्चन में दिया है इंश्योरेंस का वैल्यू तो आपको जो वैल्यू दिया है वही आप ले लो, करेक्ट, वही ऐड कर दो। मतलब ये सिर्फ एमसीक्यू में पूछ सकता है, आपको क्वेश्चन तो नहीं आएगा, फिर भी यही फ्लो है। अगर क्वेश्चन में दिया नहीं है इंश्योरेंस का वैल्यू तो कितना लेना पड़ता है, जो एफओबी प्राइस है, जो एफओबी प्राइस है उसका 1.125%, एफओबी प्राइस का 1.125% आपका क्या माना जाएगा, इंश्योरेंस माना जाएगा। इंश्योरेंस अगर क्वेश्चन में दिया है तो जो दिया है वो ऐड कर दो, अगर क्वेश्चन में नहीं दिया है तो जो फ्री ऑन बोर्ड प्राइस है उसका 1.125% आपका क्या मान लिया जाएगा, इंश्योरेंस मान लिया जाएगा, ठीक है। फ्रेट की बात करें तो फ्रेट में देखो, ट्रांस फ्रेट का मतलब क्या है, कोई ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा, लोडिंग का खर्चा, अनलोडिंग का खर्चा to the place of importation, ठीक है। तो अगर देखो फ्रेट क्वेश्चन में नहीं दिया है, नॉट एसर्टेनेबल, तो आपको क्या करना है, 20% ले लेना है एफओबी का। इंश्योरेंस कितना लेना था, 1.125% एफओबी का लेना था। फ्रेट कितना लेना है, 20% लेना है, 20% एफओबी का लेना है। अगर एसर्टेनेबल है मतलब क्वेश्चन में दिया हुआ है फ्रेट, तो आपको ये देखना है कि इंपोर्ट कैसे हो रहा है, एयर से हो रहा है या एयर को छोड़ के लैंड या वाटर से हो रहा है। अगर लैंड या वाटर से हो रहा है तो जो दिया हुआ है, जो फ्रेट का अमाउंट दिया हुआ है क्वेश्चन में, वही आपको ऐड करना है, सिंपल है। अगर क्वेश्चन में नहीं दी, और इंपोर्टेड बाय एयर है, नहीं दिया है तो आपको 20% ऑफ एफओबी लेना है, पर अगर आपने इंपोर्ट किया है एयर से तो आपको क्या लेना है, 20% ऑफ एफओबी और which ever is और actual cost whichever is lower आपको क्या करना है, ऐड कर देना है। सर क्या बोला, वापस एक बार बोलता हूँ, बहुत सिंपल है, ये सामने दिख रहा है, तीन मिनट लगेंगे आपको पढ़ने में, उससे ज्यादा नहीं लगेगा। अगर इंश्योरेंस कॉस्ट है, कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस आपको कैसे लेना है, अगर क्वेश्चन में दिया हुआ है तो जो दिया है वो ले लो, अगर क्वेश्चन में नहीं दिया है, अनअसर्टेनेबल है तो 1.125% ऑफ एफओबी ले लो। फ्रेट की बात करें तो फ्रेट कैसे लेना है, अगर क्वेश्चन में नहीं दिया, नॉट एसर्टेनेबल है, पता नहीं है, तो 20% ऑफ एफओबी ऐड कर दो फ्रेट। अगर क्वेश्चन में दिया हुआ है तो आपको ये देखना पड़ेगा कि इंपोर्ट कैसे हुआ है, लैंड या वाटर से हुआ है या एयर से हुआ है। अगर लैंड या वाटर से हुआ है तो जो असर्टेनेबल है, पता है अपने को फ्रेट का कॉस्ट, तो वही ऐड कर दो। अगर पता नहीं है तो एयरपोर्ट मतलब एयरपोर्ट से, एयर से क्या हुआ, इंपोर्ट हुआ है, तो आपको देखना है ट्वेंटी परसेंट ऑफ एफओबी और जो एक्चुअल कॉस्ट हुआ है दोनों में से लोअर अमाउंट है वो आपको क्या कर देना है, ऐड कर देना है, ठीक है। Uh, फिर बात करते हैं if FOB value of goods is not given but value plus insurance plus freight given, तो इसमें क्या हो जाएगा, 1.125 वगैरह क्या है इंक्लूड हो जाएगा। समझो ऐसा दिया है क्वेश्चन में, इंपोर्ट आपके लेवल पे है कि नहीं मुझे पता नहीं, पर फिर भी मैं बता देता हूँ। वैल्यू दिया है प्लस इंश्योरेंस दिया है, फ्रेट का वैल्यू नहीं दिया है, तो 20% किसका निकालने का, वैल्यू प्लस इंश्योरेंस का ही निकाल देने का, मतलब बाइफर्केशन नहीं दिया है तो क्या करने का। फिर कोई डीमरेज चार्जेस है, लाइटरेज चार्जेस है या बार्ज चार्जेस है, ये सब हमेशा आपको ऐड करना है। After came in India shall not included, अगर डीमरेज चार्जेस वगैरह कोई चार्जेस है जो इंडिया में आने के बाद, सामान इंडिया में आ गया उसके बाद कुछ खर्चा कर रहे हो तो वो आपको ऐड करने की जरूरत नहीं है। ये मैं अभी आपको मॉड्यूल पे लेके जाऊंगा, मुझे नहीं पता इसमें से कितनी चीजें मॉड्यूल में है, पर एक बार के लिए पहले समझ लो तो आपका काम बन जाएगा। और फिर कमीशन की बात करें तो हर तरीके का कमीशन का खर्चा आपको क्या करना है, ऐड करना है, पर बाइंग कमीशन ऐड करने की जरूरत नहीं है, बाइंग कमीशन ऐड करने की जरूरत नहीं है, बाइंग कमीशन ऐड नहीं होता। कंटेनर की बात करें तो कंटेनर अगर रिटेनेबल नहीं है, अगर रिटेनेबल नहीं है मतलब कोई सामान फॉरेन से आया है, इंपोर्ट किया है, कोई कंटेनर के साथ आया और कंटेनर आपने रख लिया, मतलब रिटर्न नहीं करने वाले हो, तो वो क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। अगर रिटर्न कर दोगे तो ऐड करने की जरूरत नहीं है एफओबी में। और सर ऐड करने के बाद क्या होगा, ऐड करने के बाद उसका वैल्यू जितना बढ़ेगा उसके ऊपर ज्यादा टैक्स देना पड़ेगा ना, उसकी बात है। अगर पैकिंग चार्जेस है हमेशा ऐड करना है। आ, अगर कोई मटेरियल है लाइक टूल, मोल्ड्स, जैसे नट बोल्ट वगैरह होते हैं ना, स्पेयर्स वगैरह होते हैं, उसकी बात करते हैं। अगर आपने फ्री ऑफ कॉस्ट दिए हैं, आपने क्या किया, फिल फ्री ऑफ कॉस्ट दिए तो फुल वैल्यू जो है वो आपको ऐड कर देना है। अगर आपने कंसेशनल रेट पे दिए है तो जितना कंसेशन दिया है वो आपको क्या कर देना है, ऐड कर देना है। इंजीनियरिंग वर्क, आर्ट डिजाइन वगैरह कुछ ले रहे हो तो इफ आउट ऑफ इंडिया जा रहा है तो क्या करना है, आपको ऐड करना है। मतलब कोई आउट ऑफ इंडिया आपने किया है तो क्या कर देना है, ऐड कर देना है। और रॉयल्टी की बात करें तो on which buyer is required to pay, अगर बायर को रॉयल्टी पे करनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा।
इतना क्लियर है। यही था रूल टेन। रूल टेन में इसके अलावा कुछ नहीं दिया। तो आपको क्या क्या समझना है, वो 1.125% और 20% वाला लॉजिक समझना है, उसके ऊपर क्वेश्चन बन सकता है। और यहाँ पे बाइंग कमीशन कभी ऐड नहीं होता, कंटेनर अगर इंडिया में ही पड़ा हुआ है, रिटर्न नहीं करोगे तो ऐड होगा, बाकी सब ठीक है। ठीक है, अभी मैं आपको मॉड्यूल में लेके आऊंगा। ये रूल थ्री वगैरह क्या है सर, ये रूल थ्री वगैरह भी मैंने नीचे लिख के रखा है, जो कि इतना कंपेरेटिव इंपॉर्टेंट नहीं है जितना रूल टेन इंपॉर्टेंट है। ये भी इंपॉर्टेंट है, ऐसी बात नहीं है, एक एक लाइन के रूल है, कुछ वो बड़ी बात नहीं है। तो आपके मॉड्यूल में देखोगे ना तो रूल टेन के रिलेटेड सिर्फ इतनी चीजें लिखी है। तो यहाँ पे आपके केस में क्या लिखा हुआ है, वो जो बाइंग कमीशन वगैरह जितनी भी चीजें थी ना वो कुछ नहीं है आपके मॉड्यूल में, तो ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है, सीआईएफ का मतलब क्या होता है, सबसे पहले एफओबी ले लो, उसमें ऐड कर दो cost of transport plus insurance, मतलब फ्रेट प्लस इंश्योरेंस ऐड कर दिया तो सीआईएफ बन जाएगा। फ्रेट आपको कितना लेना है, मैक्सिमम twenty percent of FOB लेना है, पर एयर के केस में नीचे बाइफर्केशन लिखा है, यहाँ पे ये लोग ने बेसिकली ऊपर ऊपर से पता है। और insurance 1.125% of FOB, exchange rate applicable होगा on date of presentation of shipping bill और bill of export as determined by CBIC और ascertain in manner determined by CBIC। ठीक है, अगर वैल्यूएशन रूल थ्री के हिसाब से नहीं हुआ, रूल थ्री में क्या, पहले रूल टेन के एडजस्टमेंट करो फिर वहां पे लिखा हुआ है। अगर रूल थ्री के हिसाब से नहीं हुआ तो ये सब रूल लाइन से आपको फॉलो करना है, मतलब रूल थ्री नहीं हुआ तो रूल फोर देखो, नहीं तो रूल फाइव देखो। ऐसा रूल फोर क्या बोलता है कि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के केस में आइडेंटिकल गुड्स है क्या वो देखो। आइडेंटिकल गुड्स का मतलब क्या, अगर आप इंपोर्ट कर रहे हो तो same commercial level plus same quantity के गुड्स आपने कोई इंपोर्ट किए तो वो वैल्यू ले लो। एक्सपोर्ट के केस में आपको देखना है transaction value of the goods like kind and quality. Like kind and quality पता है जीएसटी में वैल्यूएशन में पढ़ा था। लाइक काइंड एंड क्वालिटी का गुड्स अगर कोई एक्सपोर्ट किया है और अबाउट द सेम टाइम किया है टू सेम डेस्टिनेशन कंट्री, या अगर सेम डेस्टिनेशन कंट्री नहीं है तो कोई और, मतलब एक लाइक काइंड क्वालिटी का गुड्स जो एक्सपोर्ट किया है उतना वैल्यू आप लो। ठीक है, ये रूल अप्लाई करना है। और if more than one transaction value of identical goods is found, अगर एक से ज्यादा टीवी निकल गया तो जो लोवेस्ट टीवी रहेगा वो आपको क्या लेना कंसिडर करना है। तो यहाँ पे क्या देखा, इंपोर्ट के केस में आपको सिंपल देखना है कि same commercial level plus same quantity है तो वो टीवी, अगर एक्सपोर्ट के टाइम पे लाइक काइंड एंड क्वालिटी देखना है। ठीक है, अगर एक से ज्यादा टीवी निकल गया तो लोवेस्ट टीवी। फिर ये रूल फोर बोलता है। रूल फाइव क्या बोलता है, सिमिलर गुड्स और import and computed value method for export. Import के केस में आपको देखना है सिमिलर गुड्स और एक्सपोर्ट के केस में देखना है कंप्यूटेड वैल्यू। तो टीवी फॉर इंपोर्टेड गुड्स क्या रहेगा, सिमिलर गुड्स के बेसिस पे रहेगा। सिमिलर गुड्स का मतलब क्या है, कैरेक्टरिस्टिक सेम है या कंट्री ऑफ प्रोडक्शन सेम है। एक्सपोर्ट के केस पे आपको देखना है कंप्यूटेड वैल्यू के हिसाब से, मतलब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ले लो जो खर्चा हुआ है, प्लस उसमें चार्जेस लगा दो, डिजाइन ब्रांडिंग, प्लस उसमें प्रॉफिट ऐड कर दो, तो आपका क्या आ जाएगा, एक्सपोर्ट का आ जाएगा एज पर रूल फाइव। अलग अलग रूल दिए हैं जिसके हिसाब से अलग अलग तरीका दिया हुआ है कि कैसे आप देखोगे। रूल सिक्स कुछ नहीं है, रेसिडुअल मेथड है, देखने की जरूरत नहीं है। रूल सेवन और रूल एट क्या बोलते हैं, रूल सेवन डिडक्टिव वैल्यू है। डिडक्टिव वैल्यू का मतलब ही क्या है, डिडक्टिव मतलब रिडक्शन वाला वैल्यू है, करेक्ट है। तो सबसे पहले जो सेलिंग वैल्यू, सेलिंग प्राइस है वो ले लो, उसमें से क्या लेस करो, कमीशन लेस कर दो, सेलिंग एक्सपेंस लेस कर दो, प्रॉफिट लेस कर दो, ट्रांसपोर्ट इंश्योरेंस टैक्स लेस कर दो, ये चार चीज लेस कर दो। C S P T, C S P T और आई इंश्योरेंस बोल सकते हैं, मतलब फ्रेट इंश्योरेंस है, ट्रांसपोर्ट इंश्योरेंस हो, फ्रेट इंश्योरेंस हो गया। प्रॉफिट लेस करना है, कोई सेलिंग का खर्चा हुआ है वो लेस करना है, कमीशन लेस करना है और टैक्सेस लेस करना है। जो इंडिया में आपने क्या किया है, इनकर किया है, विद इन इंडिया किया है, वो लेस कर दो और ऊपर सेलिंग प्राइस ले लो, तो जो आया वो आपका क्या बन जाएगा, टीवी बन जाएगा। पर आपको ये ध्यान रखना है कि जो गुड्स आए हैं वो नब्बे दिन के अंदर अंदर सोल्ड हो जाने चाहिए अगर डिडक्टिव वैल्यू में आना है तो। फिर नेक्स्ट आता है कॉम्प्यूटेड वैल्यू। कॉम्प्यूटेड वैल्यू का मतलब क्या है, रूल एट आपको कॉम्प्यूट करना है। कॉम्प्यूट कैसे करेंगे, कुछ नहीं करना है आपको, सबसे पहले ले लेना है जो खर्चा हुआ है वो ले लो। आ, आ, सबसे पहले कॉस्ट ऑफ मटेरियल ले लो, उसमें आपको इंक्लूड कर देना है कोई फैब्रिकेशन कॉस्ट है, उसके ऊपर कुछ प्रॉफिट है वो ऐड कर देना है, वो किया। उसके बाद रूल टेन के एडजस्टमेंट कर दो जो ऊपर देखा था, तो आपका आ जाएगा कॉम्प्यूटेड वैल्यू। ये रूल तब लगेगा जब सामने वाला सप्लायर ये सब देने को चीजें तैयार है। तो चार पांच रूल पढ़े हैं। सबसे पहले रूल थ्री पढ़ा था, रूल थ्री में जो मेन रूल टेन के एडजस्टमेंट है वो इंपॉर्टेंट है। फ्रेट और इंश्योरेंस याद रखना आएगा, ये हो गया। रूल थ्री के बाद रूल फोर क्या बोलता था, इंपोर्ट के केस में आपको क्या देखना है, सेम क्वांटिटी होना चाहिए और कमर्शियल वैल्यू सेम होना चाहिए। एक्सपोर्ट के केस में आप कंप्यूट कर लो, ठीक, reasonable like kind and quality की बात हुई थी। रूल फाइव के केस में क्या था, रूल फाइव के केस में इंपोर्ट के केस में सिमिलर गुड्स और एक्सपोर्ट के केस में कंप्यूटेड वैल्यू। कंप्यूटेड वैल्यू का मतलब क्या, कॉस्ट ले लो प्लस चार्जेस जो भी है वो ले लो प्लस प्रॉफिट लगा दो। रूल सिक्स कोई काम का नहीं है। रूल सेवन डिडक्टिव वैल्यू, उल्टा कैलकुलेशन करो, सेल प्राइस ले लो, उसमें से लेस करो commission, selling price, profit, transportation, insurance, taxes जो कि इंडिया में इनकर हुए हैं। और रूल एट में आपको क्या लेना है, कॉम्प्यूटेड वैल्यू लेना है। कॉम्प्यूटेड वैल्यू का मतलब क्या, आपको कॉम्प्यूट कर लो, जो कॉस्ट लगा है, खर्चा लगा है, उसमें fabrication cost plus usual profit वगैरह ऐड कर दो, आ, पर प्रोवाइडेड और प्लस रूल टेन का एडजस्टमेंट कर दो, प्रोवाइडेड सामने वाला डिटेल देना चाहिए आपको, तभी ये लगेगा। आ, फिर जो मैंने आपको बताया था एडिशनल कॉस्ट ऑफ इंपोर्ट, अगर आपका एयर से कर रहे हो तो 20% ऑफ एफओबी और actual freight whichever is lower, other है तो एक्चुअल फ्रेट, अगर ये असर्टेनेबल है तो मतलब क्वेश्चन में दिया है, अगर नहीं दिया है तो हमेशा 20% ऑफ एफओबी। बाकी क्या लिखा है, इंश्योरेंस के केस में अगर दिया है तो एक्चुअल कॉस्ट, नहीं दिया है तो 1.125% ऑफ एफओबी, जो मैंने आपको बता दिया। अभी यहाँ पे दिया हुआ है रेलेवेंट डेट कैसे निकालने का, मतलब कौन से डेट का ड्यूटी लेने का रेलेवेंट डेट, तो यहाँ पे मैंने वो भी ऐड कर दिया है, तो आपको यहाँ से क्या एकदम ईजिली आपको पता चल जाएगा, समझ जाएगा। देखो सबसे पहले सेक्शन 16 एक्सपोर्ट के केस में बात करेगा रेलेवेंट डेट क्या होगा ड्यूटी का और टैरिफ वैल्यूएशन का, और सेक्शन 15 बात करेगा इंपोर्ट के केस में। सेक्शन 16 एक्सपोर्ट के केस में, सेक्शन 15 इंपोर्ट के केस में। एक्सपोर्ट के केस में देखो बहुत ही सिंपल है, अगर गुड्स एंटर होते हैं एक्सपोर्ट के लिए तो जब export order, late export order मिल जाएगा तब का ड्यूटी या टैरिफ वैल्यूएशन होगा, उस दिन का ड्यूटी लगेगा या उस दिन का टैरिफ वैल्यूएशन होगा। कोई अदर रीजन है, मतलब एंटर फॉर एक्सपोर्ट नहीं हुए, तो जब पेमेंट करोगे ड्यूटी का, जब भी ड्यूटी का पेमेंट करोगे, टैक्स जब भरोगे, उस दिन का क्या ले लेंगे, ड्यूटी ले लेंगे।
अगर एंटर होता है एक्सपोर्ट के दिन, जिस दिन late order, late export order pass होता है उस दिन का लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर जब मिलता है उस दिन का आपको क्या लग जाएगा, ड्यूटी लग जाएगा। नहीं तो जब टैक्स पेमेंट करोगे तब मिल जाएगा। ये तो एक्सपोर्ट का हो गया। अभी इंपोर्ट की बात करें तो एनी अदर में वही है, जब आप ड्यूटी पे करोगे तब आपको मिल जाएगा। अगर आपने गुड्स वेयर हाउस से क्लियर किया है, कहाँ से क्लियर किया है, वेयर हाउस से क्लियर किया, मतलब आपने वेयर पहले इंपोर्ट किया फिर वेयर हाउस में रख दिया था, अभी वेयर हाउस से होम कंजम्पशन के लिए निकाल रहे हो, तो जब आपका ex bond bill of entry का मतलब क्या है, वेयर हाउस का बिल ऑफ एंट्री जब आप क्या करोगे, प्रेजेंट करोगे ना, उस दिन का आप क्या ले लोगे, रेट ऑफ ड्यूटी ले लोगे। जिस दिन आप ex bond bill of entry मतलब वेयर हाउसिंग का बिल ऑफ एंट्री जब फाइल करोगे तो उस दिन आप क्या ले लोगे, रेट ले लोगे। पर अगर आपने गुड्स डायरेक्टली होम कंजम्पशन के लिए निकाल लिए, एंटर किया, इंपोर्ट किया, इंपोर्ट के बाद सीधा अपने फैक्ट्री में लेके जा रहे हो, तो डिपेंड करेगा वेसल है या व्हीकल है। तो अगर व्हीकल या एयरक्राफ्ट है तो वो केस में date of filing of bill of entry, vessel के केस में भी वही है, date of filing of bill of entry, पर दूसरा डेट अलग है। अगर व्हीकल या एयरक्राफ्ट है तो जिस दिन व्हीकल या एयरक्राफ्ट आता है, अराइव होता है, वो डेट दोनों में से जो लेटर डेट होगा उस दिन का आपको क्या ले लेना है, आ, वो रेट ऑफ ड्यूटी ले लेना है। और अगर वेसल के केस में date of exchange, date of filing of bill of entry, पहला डेट तो दोनों में सेम ही है, दूसरा क्या entry inward to vessel, vessel के केस में जब वेसल अराइव हुआ वो नहीं, जब एंट्री इनवर्ड उसको मिल गया, दोनों में से लेटर डेट है उस दिन का आपको क्या ले लेना है, रेट ऑफ ड्यूटी ले लेना है। सर थोड़ा समझा, थोड़ा थोड़ा नहीं समझा, कुछ नहीं है भाई। एक्सपोर्ट के केस में आपको क्या करना है, गुड्स जब एक्सपोर्ट के लिए एंटर होता है, गुड्स जब एक्सपोर्ट के लिए एंटर होता है उस दिन लेट एक्सपोर्ट ऑर्डर जब मिलता है उस दिन का क्या ले लेना है, रेट ऑफ ड्यूटी ले लेना है। नहीं तो अगर कुछ पता नहीं है क्या है तो आपको क्या लेना है, uh, जब ड्यूटी का पेमेंट कर दिया उस दिन का आपको ले लेना है, ठीक है। इंपोर्टेड गुड्स में अगर वेयर हाउसिंग से होम कंजम्पशन लेके जा रहे हो तो जिस दिन ex bond bill of entry file कर रहे हो उस दिन का रेट ऑफ ड्यूटी। अगर कोई और रीजन है तो आपका पेमेंट जब कर रहे हो, पर अगर आपका गुड्स होम कंजम्पशन के लिए लेके जा रहे हो तो आपको देखना पड़ेगा वेसल है या या फिर व्हीकल या एयरक्राफ्ट है, करेक्ट है। व्हीकल एयरक्राफ्ट है तो जिस दिन बिल ऑफ एंट्री प्रेजेंट किया वो, और दूसरा दिन कौन सा था जब अराइव हो गया व्हीकल या एयरक्राफ्ट, दोनों में से लेटर डेट आपका bill of date of duty देखा जाएगा। और वेसल के केस में जब बिल ऑफ एंट्री प्रेजेंट किया है वो और एंट्री इनवर्ड टू वेसल, दोनों में से लेटर डेट आपका क्या मान लिया जाएगा, ड्यूटी, रेट ऑफ ड्यूटी मान लिया जाएगा, उस दिन का रेलेवेंट डेट मान लिया जाएगा, ठीक है। Section 15 and 16 not applicable on baggage and post, ठीक है। और ये तो केस लॉ आपके सिलेबस में है ही नहीं, तो यहाँ से यही लिखा हुआ है, बस फॉर्मेटिंग वो थोड़ा बेटर था, यहाँ पे कैसा टेबल फॉर्मेट है। फिर कुछ स्पेसिफिक एडिशन करने पड़ेंगे, करने पड़ेंगे जो मैंने आपको बताया था ना, कमीशन वमीशन, वो यहाँ पे लिखा नहीं है, बस बोल दिया है। यहाँ पे फिर टेम्पलेट दिया है कि असेसेबल वैल्यू 1000 है, फिर बेसिक कस्टम ड्यूटी कितना टेन परसेंट हंड्रेड हो जाएगा। फिर for safeguard duty for example three hundred percent है तो थ्री हंड्रेड परसेंट लग जाएगा वन थाउजेंड का। टेन परसेंट बीसीडी है तो सोशल वेलफेयर सरचार्ज बीसीडी जो रहेगा उसका टेन परसेंट लग जाएगा, बिकॉज सेफगार्ड ड्यूटी के ऊपर सोशल वेलफेयर सरचार्ज नहीं लगता, तीन चार चीजों पे नहीं लगता। Anti dumping duty for example two hundred है, ये सब एग्जाम्पल ही ये लोग ने लिए हुए, टोटल वन सिक्स वन जीरो होता है, तो इसके ऊपर आपका आईजीएसटी लगेगा two eighty nine point eight taken as eighteen percent of total, जितना भी ये टोटल है उसके ऊपर एटीन परसेंट लिया है। जीएसटी कंपेंसेशन सेस पंद्रह परसेंट टोटल के ऊपर लिया है, तो ऐसा करके आपका टैक्स निकल रहा है। तो यहाँ से एक बार ये देख लेना किसके ऊपर कितना परसेंट लगता है, बस समझने के लिए। इसमें हेल्थ सेस नहीं लिया है क्योंकि आपका मॉड्यूल जो है वो इतना अपडेटेड नहीं है। यहाँ पे बड़े बड़े क्वेश्चन दिए हैं जो मुझे नहीं लग, आपको करोगे तो देखो फ्रेट और इंश्योरेंस के एडजस्टमेंट ही है one point one two five percent वो वाले, और इसमें हेल्थ सेस ऐड नहीं किया है जो कि फाइव परसेंट ऑफ असेसेबल वैल्यू का लगता है। फिनांस एक्ट टू थाउजेंड ट्वेंटी का अमेंडमेंट है, पता नहीं क्यों नहीं किया है, तो वो आप देख लेना। और ये क्वेश्चन आप इजीली कर सकते हो, पर मेरी मानो तो अभी स्कैनर और एमसीक्यूज प्रैक्टिस करो, that is much better option. इससे ज़्यादा बेटर ऑप्शन वो है क्योंकि आपको एग्जाम में पूरे सॉल्व करने को क्वेश्चन नहीं आने वाले हैं, आपको एमसीक्यूज आने वाले, करेक्ट है। आपके पास जो भी स्कैनर वगैरह रहेगा उससे आप क्या कर सकते हो, वो सॉल्व कर सकते हो, तो आपको हो जाएगा क्लियर। फिर बात करते हैं एग्जेम्पशंस। एग्जेम्पशन जो हम लोग ने लास्ट लेक्चर किया था ना, लेक्चर वन के रिवीजन में, ऊपर भी same to same as it is exemption डाला हुआ था, बस एक लाइन ही एक्स्ट्रा है कि अगर आपका ड्यूटी का अमाउंट कितना है, सौ रुपया या उससे कम है, हंड्रेड रुपीज या उससे कम है, तो आपको ड्यूटी कोई भी कलेक्ट करने की जरूरत नहीं है। मतलब पचास रुपया साठ रुपया ऐसा कुछ ड्यूटी का अमाउंट है तो ठीक है भाई, no duty is to be collected. फिर बात करते हैं power of custom officers, officers of custom law, custom officers के क्या पावर होते हैं। एक पुलिस वाले को सोचो, पुलिस वाले का क्या काम होता है। देखो तीन काम होते हैं पुलिस वाले के, ध्यान करो क्या होते हैं। सबसे पहले चोर को ढूंढना, करेक्ट है, फिर चोर को पकड़ना, फिर चोर को अरेस्ट करना। तो यही तीन काम है। सबसे पहले पावर टू सर्च, क्या सर्च करना है, वेसल, कन्वेंस या पर्सन। फिर वो सर्च किया, उसके बाद क्या सीज कर देना है, पकड़ना है, उसके बाद क्या करना है, अरेस्ट करना है। तो तीन तो ये हो गए। दो एक्स्ट्रा पावर है, क्या एक्स्ट्रा पावर है, एक तो वेयर हाउस स्टेशन को डिक्लेयर करना और दूसरा वेयर हाउस को सेटअप करना। वेयर हाउस को डिक्लेयर करना, वेयर हाउस को सेटअप करना, चोर को ढूंढना, पकड़ना, जेल में डालना। पांच पॉइंट हो गए, ठीक। फिर बात करते हैं administration in custom law. Administration किस हिसाब से होगा, सबसे पहले पर्सन इन चार्ज का मतलब क्या होता है, जो ड्राइवर होता है वही पर्सन इन चार्ज होता है। अगर वेसल है तो उसका मास्टर, अगर एयरक्राफ्ट है तो पायलट या कमांडर, अगर रेल है तो उसका कंडक्टर, गार्ड या जो डायरेक्शन दे रहा है, और कोई और कन्वेंस है तो उसका ड्राइवर या कोई भी पर्सन इन चार्ज, ठीक है। इनका रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है, सबसे पहले इंपोर्ट या एक्सपोर्ट मैनिफेस्ट क्या करो आप, सबमिट करो। मतलब ये तुम लोग आओगे बाहर से तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा, अगर आ रहे हो या जा रहे हो तो सबसे पहले कोई डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा कि भाई हम यहाँ जा रहे हैं या यहाँ से आए हैं, तो इंपोर्ट या एक्सपोर्ट मैनिफेस्ट सबमिट करो। उसके बाद क्या करो कि इंश्योर दैट कन्वेंस जो है वो प्रॉपर रूट से आया है, तुम कहीं से भी घूमते घूमते नहीं आ सकते, जहां पे बोला है वहां पे ही तुमको वही रूट से आना है, करेक्ट है।
थर्ड, आपको कन्वेंस लैंड कहाँ करना है, अप्रोप्रिएट प्लेस में लैंड करना है, जहां लैंड करना चाहिए वहां पे ही तुम उतरे हो, कहीं दूसरी जगह नहीं उतर गए, दूसरी जगह उतर जाओगे तो भाई स्मगलिंग मान लिया जाएगा। और चौथा पॉइंट है गुड्स आर लोडेड और अनलोडेड ओनली आफ्टर परमिशन। तुम गुड्स निकाल नहीं सकते या डाल नहीं सकते परमिशन के बिना। सबसे पहले क्या कर रहे हो, डॉक्यूमेंट दे रहे हो, आ रहे हो या जो जा रहे हो प्रॉपर रूट से सही जगह पे लैंड कर रहे हो और गुड्स विदाउट परमिशन नहीं निकाल रहे हो। अभी यहाँ पे सवाल उठता है कि इंपोर्ट मैनिफेस्ट का मतलब क्या होता है, जो ऊपर था ना, ये आपको डिलीवर करना होता है अंडर सेक्शन 30, ठीक है, वो ध्यान मत दो। Which states that person in charge, PIC का मतलब क्या है, person in charge in case of vessel और एयरक्राफ्ट। पानी के केस में और हवा के केस में आपको इंपोर्ट मैनिफेस्ट डिलीवर करना पड़ेगा प्रायर टू अराइवल। मतलब जब वेसल या एयरक्राफ्ट इंडिया में आ रहा है उससे पहले आपको क्या इंपोर्ट मैनिफेस्ट सबमिट करना पड़ेगा। बट दूसरे केस में, मतलब व्हीकल के केस में, जब आप लैंड किए उसके 12 घंटे के अंदर अंदर आप क्या दे सकते हो, इंपोर्ट मैनिफेस्ट दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है इन प्रिस्क्राइब फॉर्मेट। तो आपको क्या ध्यान रखना है, वेसल और एयरक्राफ्ट के केस में पहले देना है इंपोर्ट मैनिफेस्ट, और व्हीकल के केस में 12 घंटे के अंदर अंदर दे सकते हो। ऑल्सो इंपॉर्टेंट इंपरेटिव का मतलब क्या, important to note that import is completed only जब आपका होम कंजम्पशन के लिए गुड्स निकल जाएगा। अभी यहाँ पे बोला एस्टेब्लिशमेंट अंडर कस्टम, कस्टम के अंडर क्या एस्टेब्लिशमेंट है, तो सीबीआईसी क्या कर सकता है, अपॉइंट कर सकता है इन ऑफिशियल गजट। किसको अपॉइंट कर सकता है, कस्टम पोर्ट को। पोर्ट क्या होता है आपको पता है, एयरपोर्ट को, इनलैंड कंटेनर को, लैंड कस्टम स्टेशन को, मतलब ये हवा पानी, हवा के लिए, पानी के लिए, ये रोड के लिए, ठीक है। रूट्स प्रिस्क्राइब कर सकता है, कोस्टल पोर्ट प्रिस्क्राइब कर सकता है, पोस्ट ऑफिस प्रिस्क्राइब कर सकता है, कुरियर टर्मिनल प्रिस्क्राइब कर सकता है। तो मतलब 1 2 3 4 5 6 7 चीजों में से देखो, हवा और पानी के लिए पोर्ट, एयरपोर्ट, कोस्टल पोर्ट हो गया तीसरा, ठीक है। फिर इनलैंड कंटेनर और डेपो, रोड से आ रहे हो तो land custom station, foreign post office, international courier terminal, मतलब जहां से आप आओगे या जाओगे उसके रिलेटेड क्या कर सकते हैं, प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। किसके लिए प्रिस्क्राइब करेंगे, फॉर क्या रीजन क्या है, ये वही 8 पॉइंट लिखे हुए, 7-8 पॉइंट जो ऊपर लिखे थे वो एज it is यहाँ पे छापे हैं। For unloading of imported goods और लोडिंग ऑफ एक्सपोर्टेड गुड्स, मतलब आपको एक्सपोर्ट करना है तो उसको लोड करोगे, अगर इंपोर्ट किया तो उसको निकालोगे, उसके लिए कोई जगह तो होनी चाहिए, पोर्ट होना चाहिए, एयरपोर्ट होना चाहिए, कुरियर टर्मिनल होना चाहिए, इनलैंड कस्टम पोर्ट होना चाहिए, तो वो सब बताया, ठीक है। Route for import into India और export out of India route बताएगा और क्लियरेंस करेगा वो गुड्स का, ठीक है, सिंपल है। थियरी है, ती-, 2 से 3 मिनट भी नहीं लगेगा, पढ़ोगे सब चीज बैठ जाएगा, कोई दिमाग की बात नहीं। एडमिनिस्ट्रेशन क्या होगा, एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर एडमिनिस्ट्रेशन थोड़ा सा थियरी पार्ट है, कुछ नहीं है भाई। बेसिक से सबसे पहले हम लोग ने पर्पस देखा था, कस्टम लॉ का पर्पस क्या है, एक पर्पस था रेगुलेशन करना इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का, तो वही है regulation of import and export. Second point क्या है, इंपोर्ट या एक्सपोर्ट अलाउड होगा कहाँ पे, सिर्फ डेजिग्नेटेड पोर्ट पे। सही बात है, हर जगह थोड़ी कर सकते हो। डेजिग्नेटेड पोर्ट, कोई गवर्नमेंट जो है वो सिटी को भी पोर्ट कर सकता है डिक्लेयर।
फिर बाद में कस्टम क्या करेगा, डेजिग्नेट करेगा एरिया जो कि पोर्ट में रहेगा, मतलब custom designate area within port, port के अंदर कुछ एरिया डेजिग्नेट करेगा जहां पे आप क्या कर सकते हो, लोडिंग अनलोडिंग कर सकते हो। कस्टम ऑफिसर अपॉइंट होंगे जिसमें कमिश्नर अपॉइंट होगा, जॉइंट या डिप्यूटी असिस्टेंट कमिश्नर वगैरह क्या होंगे अपॉइंट होंगे, अप्रेजर्स होंगे, इंस्पेक्टर्स होंगे, ये सब चीजें, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ डिटेल छोटी मोटी लिखी हुई है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू पता नहीं, देख लेना, मतलब कुछ है ही नहीं खास ऐसा। फिर type of port, type of port की बात करें तो कितने टाइप के पोर्ट हो सकते हैं, तो उसके बारे में लिखा है। देखो पानी के रास्ते आओगे तो सी पोर्ट होगा, हवा के रास्ते आओगे तो एयरपोर्ट होगा, रोड के थ्रू आओगे तो लैंड कस्टम स्टेशन होंगे, करेक्ट है। फिर इनलैंडर, इनलैंड, इनलैंड कंटेनर डेपो और कंटेनर फ्रेट स्टेशन, सीएफएस और आईसीडी, ये पांच तरीके के आपके पोर्ट है जो कि यहाँ पे मेंशन है, ठीक है। पांच में क्या, अगर देख पानी के थ्रू आओगे तो सी पोर्ट, हवा के थ्रू आओगे तो एयरपोर्ट, लैंड के थ्रू आओगे तो लैंड कस्टम स्टेशन। फिर इनलैंड कंटेनर डेपो, उसके अंदर ही जहाँ पे कंटेनर्स वगैरह रखेंगे, और कंटेनर फ्रेट स्टेशन। तो ये पांच पॉइंट है। और मोड ऑफ क्लियरेंस क्या है, मतलब कैसे कैसे क्लियरेंस हो सकता है। देखो सबसे पहले तो रेगुलर क्लियरेंस जैसे इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है, फिर कुरियर के थ्रू हो सकता है, पोस्ट ऑफिस के थ्रू हो सकता है, और जो आदमियों के साथ का सामान आता है, बैगेज आता है, उसके थ्रू क्लियरेंस हो सकता है। चार, एक तो रेगुलर, एक पोस्ट ऑफिस, एक कुरियर और एक बैगेज। तो यहाँ पे 834 पेजेस हो चुके हैं। आप यहाँ पे देखोगे तो नाइन थर्टी फोर पेजेस का चैप्टर है, तो 10 पेज बचे हैं जो हम लोग नेक्स्ट पार्ट में कर लेंगे और आपका कस्टम हो जाएगा। नाइन थर्टी फोर मैंने बोला एट फोर्टी फोर, ऑब्वियसली बात है, 100 पेज नहीं है, 10 पेज ही है। आ, तो ये अगले पार्ट में जो आज ही आपका अपलोड कर दिया जाएगा उसमें मैं कवर कर दूंगा। तो यहाँ पे आपका कस्टम का पूरा रिविजन इन डेप्थ मॉड्यूल से लाइन बाय लाइन, हर एक लाइन में आपको कवर करवा रहा हूँ, हो जाएगा, ठीक है। चलो bye bye, God bless you. वो बस फ्रेट वगैरह का वो जो रेट है ना one point one two zero one, वो वाला ट्वेंटी परसेंट और one point one two five percent वाला, वो याद रख लेना फ्रेट और इंश्योरेंस का। और बाकी इतना टाइम नहीं लगेगा, यही इसको टू एक्स की स्पीड में सुन लेना, दो तीन बार तो हो जाएंगे क्लियर। और लाइक वगैरह कुछ करना है तो कर लो। Hello friends, my name is Mahendra, welcome to your own channel Taxxcenter. Custom का पार्ट थ्री स्टार्ट करते हैं, रिवीजन करना फटाफट फटाफट एकदम करने वाले हैं, तो stay tune, God bless you, और स्टार्ट करते हैं पार्ट थ्री। नेक्स्ट आते हैं ट्रांस ट्रांसपोर्टेशन एंड वेयरहाउसिंग, जिसमें ट्रांजिट और ट्रांसशिपमेंट का कंसेप्ट समझना है। बहुत ही सिंपल है। एक है कंट्री, यहां से आपकी शिप निकल रही है, एक सेकंड मैं बताता हूँ अच्छे से। ये समुंदर है, ठीक है, ये है कंट्री एक्स जहां से शिप निकल रही है, कंट्री जेड तक आपको जाना है, बीच में कंट्री वाई आता है, ठीक है।
तो यहाँ से कंट्री एक्स से कंट्री वाई तक जब शिप जाती है तो इसके अंदर कुछ रिपेयर एंड मेंटेनेंस वगैरह का काम करना रहता है। तो यहाँ पे ये शिप रुक जाती है और यहाँ से ये शिप आगे जाती है। तो यहाँ पे इसने क्या किया, टेम्पररी हॉल्ट किया है कंट्री वाई में, तो यहाँ पे टैक्स देना पड़ेगा नहीं देना पड़ेगा, सिर्फ रुकी है, रिपेयर एंड मेंटेनेंस वगैरह कराया है और वहां से जेड में चली गई है। तो इसको क्या बोलेंगे, ट्रांजिट बोलेंगे। क्या बोलेंगे, ट्रांजिट बोलेंगे। ट्रांसशिपमेंट किसको बोलेंगे, ये शिप यहाँ पे रुकी है और यहाँ से कोई दूसरी शिप है जिसमें ये सब सामान ये दूसरी शिप में लोड कराया है और ये शिप फिर आगे जेड की तरफ जाती है, तो इसको क्या बोलेंगे, ट्रांसशिपमेंट बोलेंगे। इसमें भी टैक्स लगेगा नहीं लगेगा, बस यही है ट्रांजिट और ट्रांसशिपमेंट का सिंपल सा कंसेप्ट है। ट्रांजिट यहाँ से एक्स से वाई जा रही है, वाई से वही शिप जेड में जा रही है, पर ट्रांसशिपमेंट से एक्स से वाई दूसरी शिप जाएगी, वाई में वो पुरानी शिप से नई शिप में सब सामान लोड होगा, नई शिप लेके कहाँ जाएगी, आपको जेड पे लेके जाएगी। A conveyance or vessel may reach a port but may not unload the goods at the port. ठीक है, रीच कर जाएगी पर अनलोड नहीं करेगी। It may halt the port for any other purpose like repair, uh, replenishment of supplies, refueling. Once the purpose is over, it may start sailing to the destination port. Uh, यहाँ पे जो जहाँ पे हॉल्ट करिए कंट्री वाई को क्या बोला जाएगा, ट्रांजिट पोर्ट बोला जाएगा, और लास्ट कंट्री जेड को क्या बोला जाएगा, पोर्ट ऑफ क्लियरेंस बोला जाएगा। Such a phenomenon of temporary stay at a port other than destination port is called a transit. इसको क्या बोला जाएगा, ट्रांजिट बोला जाएगा। सिंपल है। इन ट्रांजिट जो गुड्स है वो सेम वेसल में रहेंगे। आ, और लास्ट है ट्रांसशिपमेंट में क्या होगा, जो वेसल है आफ्टर रीचिंग इंटरमीडिएट पोर्ट, मतलब जो कंट्री वाई में आएगी, ट्रांसफर करेगी गुड्स टू अनदर वेसल। दूसरे वेसल में आप क्या कर रहे हो, ट्रांसफर कर रहे हो। The second vessel into which goods is transferred from the first vessel, जो फर्स्ट वेसल से आप सेकंड वेसल में ट्रांसफर कर रहे हो, carries the goods to the destination port. Destination port लेके जाने के लिए उसको ट्रांसशिपमेंट बोला जाएगा। Transit of goods without payment of duty, without payment of duty आप क्या कर सकते हो, ट्रांजिट से गुड्स लेके जा सकते हो। ट्रांसशिपमेंट में भी आप क्या कर सकते हो, विदाउट ड्यूटी लेके जा सकते हो। आ, पर यहाँ पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, इंपोर्ट मैनिफेस्ट या फिर import report, depend upon vehicle, कौन सा व्हीकल है उसके हिसाब से या तो इंपोर्ट मैनिफेस्ट लगता है या इंपोर्ट रिपोर्ट लगता है, ठीक है, as the case may be. Transit in a conveyance to any place outside India और custom station may be allowed to transited without payment of duty, duty देने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो है ट्रांसशिपमेंट की, ऊपर मतलब बता दिया है ट्रांसशिपमेंट का क्या होता है, तो अभी देखते हैं अंदर ट्रांसशिपमेंट का मतलब होता क्या है। In case goods are imported into custom station are intended for transshipment, तो आपको क्या देना पड़ेगा, बिल ऑफ ट्रांसशिपमेंट देना पड़ेगा, प्रेजेंट करना पड़ेगा प्रॉपर ऑफिसर के सामने। पर अगर अपनी कंट्री का किसी और कंट्री के साथ इंटरनेशनल ट्रीटी है या बायलैटरल एग्रीमेंट है, तो बिल ऑफ ट्रांसशिपमेंट की जगह आपको क्या देना पड़ेगा, डिक्लेरेशन देना पड़ेगा, डिक्लेरेशन ऑफ ट्रांसशिपमेंट देना पड़ेगा instead of bill of transshipment, ठीक है।
और ये अगर आप दे देते हो, आपके डॉक्यूमेंट वगैरह प्रॉपर है, तो आपको विदाउट ड्यूटी आपका गुड्स ट्रांसशिपमेंट के लिए कर दिया जाएगा। तो लोड करके आप दूसरे पोर्ट पे दूसरी वेसल से लेके जा सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। डिफरेंसेस देखते हैं ट्रांजिट और ट्रांसशिपमेंट के बीच पे। तो सबसे पहला डिफरेंस है कि यहाँ पे ट्रांजिट में सेम व्हीकल रहेगा, ट्रांसशिपमेंट में डिफरेंट व्हीकल रहेगा, ठीक है। ट्रांजिट में आपको इंपोर्ट मैनिफेस्ट या जो इंपोर्ट रिपोर्ट देना पड़ेगा, यहाँ पे आपको बिल ऑफ ट्रांसशिपमेंट या डिक्लेरेशन देना पड़ेगा अगर इंटरनेशनल ट्रीटी है तो। यहाँ पे कोई सुपरविजन की जरूरत नहीं है क्योंकि शिप आके रुकी ही है, कुछ हो नहीं रहा है। यहाँ पे ट्रांसशिपमेंट के टाइम पे कस्टम ऑफिसर को बैठना पड़ेगा चेक करने के लिए कि प्रॉपर सामान निकाला डाला जा रहा है कि नहीं। वेसल जो है वो सेम वेसल रीच होगी और यहाँ पे डिफरेंट वेसल वही कॉपी पेस्ट कर दी है, पहला पॉइंट। फिर बात करते हैं वेयर हाउसिंग की। वेयर हाउसिंग का मतलब क्या होता है, समझो कि कोई सामान आया है इंडिया के पोर्ट पे, दो ऑप्शन है, या तो सीधा का सीधा होम कंजम्पशन के लिए निकाल के लेके चले जाओ घर पे। दूसरा ऑप्शन है घर पे नहीं लेके जा रहे हो, कहाँ पे लेके जा रहे हो, उधर ही वेयर हाउस बने हुए customs के, वहां पे रख रहे हो। क्यों रख रहे हो, आपको डीमरेज चार्जेस फेस नहीं करने हैं, आपको सीधा सीधा दूसरे कंट्री एक्सपोर्ट करना है वहां से, तो आप क्यों लेके जाओगे अंदर फिर वापस लेके आओगे, तो वहां से आप एक महीने के बाद पंद्रह दिन के बाद क्या कर देते हो, एक्सपोर्ट कर देते हो। ऐसा कोई केस होता है तो आप क्या कर सकते हो, वेयर हाउस कर सकते हो। तीन तरीके के वेयर हाउस होते हैं, एक होता है पब्लिक वेयर हाउस, पब्लिक वेयर हाउस, दूसरा होता है प्राइवेट वेयर हाउस, तीसरा होता है स्पेशल वेयर हाउस। तीन तरीके के होते हैं, आपके मॉड्यूल में ओवरव्यू दिया हुआ है, ठीक है, देख लेंगे। आ, फिर इंपोर्टर अगर विश करता है तो वो यहीं पे रख देगा, ठीक है। He may store such goods in warehouse without payment of goods, ठीक है। वेयर हाउस मतलब ड्यूटी पे किए बिना आप वेयर हाउस में रख सकते हो, मतलब घर पे लेके जाओगे तो ड्यूटी लगेगा ना, तो थोड़े टाइम के लिए आप क्या कर सकते हो, ड्यूटी का डिफरमेंट कर सकते हो, डिफरमेंट कर सकते हो। Goods are to be release from warehouse subject to clearance, that is post assessment, payment of duty किए बिना आपको गुड्स लेके जाने नहीं देंगे, आपको ड्यूटी का पेमेंट करने के बाद ही गुड्स लेके जा सकते हो वहां से। फिर बात करते हैं पब्लिक बॉन्डेड वेयर हाउस का मतलब क्या होता है, इसको मैनेज करता है या तो गवर्नमेंट या गवर्नमेंट का कोई बॉडी या गवर्नमेंट का एजेंसी। सिंपल सी बात है, पब्लिक वेयर हाउस है तो कौन मैनेज करेगा, गवर्नमेंट मैनेज करेगा या गवर्नमेंट का कोई बॉडी मैनेज करेगा या गवर्नमेंट का कोई एजेंसी मैनेज करेगा। इसमें सिर्फ ड्यूटीएबल गुड्स रखे जा सकते हैं, मतलब जिसके ऊपर टैक्स लगने वाला है, ड्यूटी लगने वाला है, वही सिर्फ गुड्स रख सकते हो। तीसरा, आपको स्पेस सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा फ्रॉम the ware house keeper, जो भी वो वेयर हाउस संभाल रहा है उससे आपको क्या देखना पड़ेगा, स्पेस सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, जगह है कि नहीं। चौथा, आपको क्या करना पड़ेगा, अगर सामान रख रहे हो फिर आप भाग गए तो ऐसा कुछ हो सकता है ना, तो गवर्नमेंट क्या करेगा, सबसे पहले आपको डबल ड्यूटी बॉन्ड साइन कराएगा, मतलब जितना आपका ड्यूटी बन रहा है, समझो एक लाख रुपए ड्यूटी बन रहा है तो उसका डबल दो लाख रुपए का बॉन्ड आपसे साइन कराएगा, फिर आपका गुड्स क्या करेगा, डिपॉजिट करने देगा, ठीक है। और पांचवा पॉइंट है, also the person seeking warehousing would need to pay rental. और जब तक आप वो वेयर हाउस में रखते हो आपको क्या करना पड़ेगा, रेंटल पे करना पड़ेगा या वेयर हाउसिंग चार्जेस जो लगेंगे वो पे करने पड़ेंगे। किसको, जो वेयर हाउसिंग कीपर है उसको आपको क्या करने पड़ेंगे, देने पड़ेंगे। ये हो गया पब्लिक वेयर हाउस के बारे में। क्या है, दो डबल ड्यूटी का बॉन्ड देना पड़ेगा, आपको सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, ठीक है, गवर्नमेंट ये मैनेज करेगी, बस यही पॉइंट है। प्राइवेट बॉन्डेड वेयर हाउस का ओन और मैनेज कौन करेगा, प्राइवेट एंटिटी करेंगे, नाम से ही दिख रहा है। These are not generally allowed where the public bonded warehouse are available, मतलब अगर पब्लिक वेयर हाउस अवेलेबल है तो प्राइवेट जनरली नहीं अलाउड होंगे, पर जब वो फुल हो चुके हैं तो क्या गवर्नमेंट और स्पेस चाहती है, तो शायद इसलिए प्राइवेट को भी मौका दे रही है। ड्यूटेबल गुड्स यहाँ पे भी वेयर हाउस करने देंगे सिर्फ जिसके ऊपर ड्यूटी लगने वाला है। अवेलेबल फॉर स्पेस यहाँ पे जरूरत नहीं है, स्पेस सर्टिफिकेट की यहाँ पे जरूरत नहीं है जो ऊपर जरूरत होती थी, यहाँ पे वुड नॉट बी रिक्वायर्ड, आपको कोई वेयर हाउस कीपर से स्पेस सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे भी अब आपको डबल बॉन्ड ड्यूटी क्या करना पड़ेगा, साइन करना पड़ेगा अगर आपको सामान रखना है तो। Goods so warehouse can vary depending on the whether these are 100% EOU और अदरवाइज, मतलब आप कितने टाइम तक गुड्स रख सकते हो तो उसके ऊपर डिपेंड करेगा। देखो अगर आपका एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट है, मतलब आप पूरा का पूरा क्या कर देते हो, एक्सपोर्ट कर देते हो बाद में, तो आपका कैपिटल गुड्स है, आप ईओयू हो और आप वेयर हाउस क्या कर रहे हो, कैपिटल गुड्स वेयर हाउस कर रहे हो, तो पांच साल तक कर सकते हो। आप ईओयू हो और आप कैपिटल गुड्स को छोड़ के कोई दूसरा गुड्स वेयर हाउस कर रहे हो तो तीन साल तक कर सकते हो। और कोई दूसरा हो, मतलब एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट नहीं हो आप, तो आप क्या एक साल के लिए क्या कर सकते हो, वेयर हाउस कर सकते हो। जब आप विदाउट एक्सपोर्ट रिमूव करोगे गुड्स अपने घर पे लेके जाने के लिए, तो आपको ड्यूटी वगैरह पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। पांच साल export oriented unit capital goods है तो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट का कोई और गुड्स है तो तीन साल, और कोई और है तो एक साल। यहाँ पे हो गया आपका क्या, वेयर हाउसिंग खत्म हो गया, इतना ही आपके मॉड्यूल में दिया है। फिर बात करते हैं बैगेज रूल्स। बैगेज रूल्स क्या होता है, बैगेज का मतलब क्या होता है, जो सामान वामान होता है ना, एक आता है आदमी और आदमी के साथ उसका सामान भी तो आता है, कुछ वहां से दारू वारू लेके आएगा, ज्वेलरी वगैरह लेके आएगा, जो भी इंडिया में लेके आएगा उसके ऊपर भी क्या लेंगे हम, टैक्स लेंगे। गुड्स इंपोर्टेड बाय पैसेंजर और a member of crew member crew, मतलब जो फॉरेन शिप वगैरह शिप वगैरह जाते हैं उसमें क्रू मेंबर होते हैं ना, या फिर जो पैसेंजर है वो जो गुड्स इंपोर्ट करते हैं उसी लाइन में बैगेज भी क्या होगा, क्लासिफाइड होगा, वही टैरिफ रेट में, टैरिफ हेडिंग में होगा, and levied to a single rate of duty, वही रेट ऑफ ड्यूटी लगेगा। सेक्शन 77 प्रोवाइड करेगा ओनर ऑफ बैगेज, जो बैगेज का ओनर है वो for the purpose of clearing it, उसको घर पे लेके जाने के लिए डिक्लेरेशन देगा ऑफ द कंटेंट कि वो बैगेज का क्या कंटेंट है वो देगा। बैगेज इंक्लूड, ये डेफिनेशन था, अनअकम्पेन्ड बैगेज, ये भी बैगेज में आ जाएगा, बट एक्सक्लूड, ये इंपॉर्टेंट है, बैगेज में हर चीज आएगा पर एक्सक्लूजन क्या है वो देखो। कोई भी मोटर कार आपका बैगेज नहीं है, अल्कोहलिक ड्रिंक दारू आपका क्या नहीं है, बैगेज नहीं है, बियॉन्ड सर्टेन लिमिट, मतलब कुछ लिमिट तक है शायद, पर बियॉन्ड सर्टेन लिमिट आपका अल्कोहलिक ड्रिंक जो है वो आपका बैगेज नहीं है। And goods imported through courier, अगर आप कुरियर से कोई गुड्स इंपोर्ट कर रहे हो तो ये आपका क्या नहीं है, बैगेज नहीं है। तीन चीजें, मोटर कार आपकी बैगेज नहीं है, अल्कोहलिक ड्रिंक आपकी बैगेज नहीं है, और कोई आप कुरियर के थ्रू गुड्स इंपोर्ट कर रहे हो वो आपकी बैगेज नहीं है। बैगेज रूल प्रोवाइड करते हैं ड्यूटी फ्री क्लियरेंस। कौन सा duty free clearance? Up to certain limit, कुछ अमाउंट तक, नीचे दिया हुआ है कितना अमाउंट है, वहां तक आप क्या कर सकते हो, विदाउट ड्यूटी पे किए आप क्या कर सकते हो, बैगेज को ला सकते हो।
सच एज आपका जो पर्सनल इफेक्ट वगैरह है। पर्सनल इफेक्ट का मतलब क्या होता है, जो आपके रोज की जरूरत है, daily necessity and does not include jewellery. Jewellery आपका पर्सनल इफेक्ट नहीं होता। जनरली ड्यूटी फ्री अलाउंस दिया जाता है किसको, इंडियन रेजिडेंट को और फॉरेनर जो कि इंडिया में रिसाइड कर रहे हैं उनको। जो आगे देखते हैं नीचे, तो यहाँ पे ऊपर आपको ये मतलब समझ लेना कि बैगेज में क्या क्या तीन चीजें नहीं आती, एमसीक्यू बन सकता है। Duty free baggage allowance of dutiable and non prohibited article. तो इसमें देखो सर तीन चार रूल दिए है, सिंपल सिंपल है। अगर कोई इंडियन रेजिडेंट है, अगर कोई इंडियन रेजिडेंट है या कोई फॉरेनर है जो इंडिया में रहता है, पहला इंडियन रेजिडेंट है, दूसरा कोई फॉरेनर है जो इंडिया में रहता है, या कोई टूरिस्ट है, कहाँ का, इंडियन ओरिजिन का टूरिस्ट है, मतलब इंडिया का कोई आदमी है जिसको घूमने का बहुत शौक है, वो घूमता रहता है, और वो कहाँ से आ रहे हैं, कोई भी कंट्री से आ रहे हैं अदर देन नेपाल, भूटान और म्यांमार। नेपाल, भूटान, म्यांमार को छोड़ के बाकी कहीं से भी तुम इंडिया में आ रहे हो, कौन हो, इंडियन रेजिडेंट हो, फॉरेनर हो जो इंडिया में रहते हो, या टूरिस्ट हो इंडियन ओरिजिन के, तो आप पचास हजार रुपए तक, पचास हजार रुपए तक क्या ला सकते हो, बैगेज ला सकते हो, ड्यूटी फ्री, कोई टेंशन की बात नहीं है। सेकंड पॉइंट, अगर आप फॉरेन ओरिजिन के टूरिस्ट हो, ऊपर तो इंडियन ओरिजिन का टूरिस्ट आ गया, यहाँ पे कौन सा फॉरेन ओरिजिन के कोई टूरिस्ट हो और आप आ रहे हो अदर देन नेपाल, भूटान, म्यांमार, तो पंद्रह हजार रुपया, कितना, पंद्रह हजार रुपए तक का आप क्या ला सकते हो, ड्यूटी फ्री बैगेज ला सकते हो। अगर आप इंडियन रेजिडेंट हो या फॉरेनर हो रिजाइडिंग इन इंडिया, मतलब वही पॉइंट है, अगर आप इंडियन रेजिडेंट हो या फॉरेनर हो रिजाइडिंग इन इंडिया या टूरिस्ट हो, कोई भी टूरिस्ट, फॉरेन टूरिस्ट है, इंडियन ओरिजिन का टूरिस्ट, और आप कहाँ से आ रहे हो, नेपाल, भूटान और म्यांमार से आ रहे हो, तो भी आप कितना पंद्रह हजार रुपए तक का ड्यूटी फ्री बैगेज ला सकते हो, मतलब पंद्रह हजार रुपए तक का आपका सामान वामान आ सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, डेली नीड्स की जो चीजें हैं। और कोई भी पर्सन जो कि अब्रोड रहता है एक साल से ज्यादा टाइम के लिए, कितने टाइम के लिए, मोर देन वन ईयर, कोई भी कंट्री से आ रहा है तो कितना ज्वेलरी ला सकता है, तो देखो आदमी कितना ला सकता है और लेडी कितना ला सकता है, उसका दोनों का अलग अलग दिया है। देखो आदमी से लेडीज डबल ज्वेलरी पहनती है, करेक्ट है, तो डबल है। आदमी कितना ला सकता है, ट्वेंटी ग्राम ला सकता है with a value of cap of rupees fifty thousand. और लेडी कितना ला सकती है, बीस ग्राम का डबल कर दो चालीस ग्राम, वैल्यू कैप पचास हजार का डबल कर दो कितना, एक लाख रुपए। सिंपल है। यस सर, देखो कुछ नहीं है, चार पॉइंट है बस, पचास हजार, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार और बीस ग्राम चालीस ग्राम गोल्ड का, करेक्ट है। इंडियन रेजिडेंट है, फॉरेनर है जो इंडिया में रहता है, टूरिस्ट है इंडियन ओरिजिन का, कहाँ से आ रहा है, नेपाल, भूटान, म्यांमार को छोड़ के आ रहा है, पचास हजार रुपए तक ला सकता है। और फॉरेन टूरिस्ट है तो पंद्रह हजार तक ला सकता है। कोई नेपाल, भूटान, म्यांमार से आ रहा है, ऊपर वाले जितने भी लोग हैं, तो पंद्रह हजार रुपए का ला सकते हो बिना ड्यूटी दिए बैगेज। और कोई और आदमी है जो अब्रॉड रहता था, एक साल से ज्यादा रहा और इंडिया में आ रहा है, तो गोल्ड का ज्वेलरी कितना ला सकता है, अगर जेंटलमैन है तो बीस gram with a value cap कितना पचास हजार, लेडी है तो चालीस gram with a value of cap कितना वन लाख।
सिंपल है। यस सर। नेक्स्ट आते हैं ड्यूटी drawback के ऊपर। ड्यूटी drawback का मतलब क्या होता है? आप गुड्स का क्या किया आपने, पहले इंपोर्ट किया, उसके ऊपर आपने क्या दिया रहेगा, इंपोर्ट ड्यूटी दिया रहेगा। अभी वही गुड्स को आप कुछ प्रोसेस करते हो और अभी क्या कर रहे हो, आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, करेक्ट है। तो जब आप एक्सपोर्ट कर रहे हो तो जो पहले इंपोर्ट ड्यूटी पे किया था उसका आपको क्या मिल जाएगा, drawback मिल जाएगा। ठीक है, फिर पढ़ना स्टार्ट करते हैं। ड्यूटी drawback प्रोविजन क्या करते हैं, एक्सपोर्टर को राइट देते हैं कि वो ऑब्टेन कर सकता है रिफंड ऑफ इंपोर्ट ड्यूटी, जो उसने पहले जब सामान लिया था तब जो इंपोर्ट ड्यूटी पे किया था, आ, किस पे, imported goods which are meant for re exportation, ऐसे इंपोर्टेड गुड्स जो किसके लिए लिए हैं, री एक्सपोर्ट करने के लिए लिए हैं या फिर इनपुट लिए हैं जो कि प्रोसेस किया जाएगा, मैन्युफैक्चर किया जाएगा और जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो क्या कर दिया जाएगा, एक्सपोर्ट कर दिया जाएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके पास पावर है ड्यूटी drawback देने का। फिर बेनिफिट किसको मिलेगा, not only on re export of duty, जो मतलब जब भी आप री एक्सपोर्ट कर रहे हो वो टाइम पे जो ड्यूटी पे कर रहे हो सिर्फ उसके ऊपर बेनिफिट नहीं मिलेगा, but also on imported material use in manufacturing, जो पहले इंपोर्ट किया था उसके ऊपर भी मिलेगा। These goods are should be entered for export within 18 months. Uh, जो आपके गुड्स है वो 18 महीने के अंदर अंदर आपको क्या कर देने हैं, वापस एक्सपोर्ट कर देने हैं। जब आपने इंपोर्ट किया है 18 महीने के, अगर आपको ड्यूटी drawback चाहिए तो डेढ़ साल के अंदर अंदर, डेढ़ साल के अंदर अंदर, डेढ़ साल के अंदर अंदर आपको क्या कर देने हैं, री एक्सपोर्ट कर देने हैं। प्रोसीजर क्या है, बड़ा ही सिंपल सा फालतू सा प्रोसीजर है। जब आप एक्सपोर्ट करने जाओगे तो आपको शिपिंग बिल देना है, शिपिंग बिल दे दिया उसके बाद कुछ फॉर्म तो भरने पड़ेंगे ना कि भाई मुझे ड्यूटी drawback चाहिए, कुछ तो फॉर्म भरोगे तो फॉर्म का नाम क्या है, A R E one R one, A R E one form आपको क्या करना है, सबमिट करना है। कस्टम ऑफिसर क्या करेगा, क्लियरेंस देगा एक्सपोर्टेशन के लिए, ऑब्वियसली बात है जो उसका काम है एक्सपोर्ट के लिए क्या करेगा, क्लियरेंस देगा। जो ड्यूटी drawback का अमाउंट है, अगर वो आपको आपको समझो एक लाख रुपए देना चाहिए था, आपको डेढ़ लाख रुपया दे दिया ड्यूटी drawback का अमाउंट, जो पचास हजार रुपया हायर दिया है वो आपको क्या करना है, रीपे करना पड़ेगा with interest, with interest, interest condition लगेगा, आगे देखेंगे। आपको क्या, अगर ज्यादा पैसा मिल गया तो आपको क्या करना पड़ेगा, वापस करना पड़ेगा। अगर drawback है वो एक्सपोर्टर को मिला है, वो eventually can not realise the invoice, इसका मतलब क्या होता है, आपको ड्यूटी drawback ले लिया आपने गुड्स एक्सपोर्ट करके, जब आपने गुड्स एक्सपोर्ट किया उसका पैसा आपको आया ही नहीं। drawback देने का पर्पस क्या है, गवर्नमेंट चाहती है तुम इंडिया में फॉरेन एक्सचेंज लेके आओ, तुमने फॉरेन एक्सचेंज लाया ही नहीं, तुम्हारा पैसा डूब गया, तो भाई हम क्या करेंगे, drawback भी आपसे रिकवर कर लेंगे। तो पांच पॉइंट है, एक्सपोर्टर को शिपिंग बिल देना है, A R E one form जमा करना है, फॉर्म जमा कर दिया उसके बाद आपको क्या करना है, कस्टम ऑफिसर का काम आएगा कि वो क्लियरेंस दे देगा। अगर आपको ड्यूटी drawback ज्यादा मिल गया तो वापस दे दो बचा हुआ जो एक्सेस मिला है, और अगर आप पैसा नहीं लेके आ पाए तो आपको क्या करना पड़ेगा, कस्टम ऑफिसर जो भी है रिकवरी कर लेंगे। An exporter could opt for drawback as per all industry rate. दो तरीके के रेट से आप क्या कर सकते हो, एक ड्यूटी drawback क्लेम कर सकते हो, एक तो ऑल इंडस्ट्री रेट AIR बोल सकते हो और दूसरी brand rate. All industry rate हर साल आपकी चेंज होगी, जो डायरेक्टरेट ऑफ drawback है वो फिक्स करेगा मतलब, और ब्रांड रेट क्या होगी, स्पेसिफिक टू प्रोडक्ट होगी, स्पेशल प्रोडक्ट के ये ब्रांड के ऊपर इतना परसेंट लगेगा ड्यूटी drawback मिलेगा। तो दो तरीके से, या तो ऑल इंडिया ऑल इंडिया रैंक ही निकलता है, ऑल इंडस्ट्री रेट या फिर दूसरा brand rate, all industry rate या फिर ब्रांड रेट, ये दो तरीके से आपको क्या मिलेगा, एक्सपोर्ट ड्यूटी ड्रॉबैक मिल सकता है। फिर where goods are not put into use after import, आपने क्या किया, गुड्स को इंपोर्ट किया, उसके बाद इंडिया में यूज नहीं किया, सीधा सीधा आपने री एक्सपोर्ट कर दिया, तो आपको कितना 98% ऑफ ड्यूटी ड्रॉबैक मिल जाएगा। मतलब जितना आपने पहले ड्यूटी पे किया था उसका 98% आपको क्या मिल जाएगा, ड्यूटी ड्रॉबैक मिल जाएगा, अगर आप उसको पुट टू यूज नहीं करते हो तो। ठीक है, अगर पुट टू यूज करोगे तो किस हिसाब से मिलेगा देखते हैं आगे। In cases where goods have been put to use after import, import करने के बाद आपने उसको यूज किया है इंडिया में, ड्यूटी ड्रॉबैक वो ग्रांट होगा ऑन the basis जो आगे लिखा हुआ है। ठीक है, ड्यूटी ड्रॉबैक मिलेगा ही नहीं अगर आपने 18 महीना इंडिया में यूज कर लिया, मतलब 18 मंथ के बाद तो अंदर अंदर आपको एक्सपोर्ट करना था, आपने नहीं किया तो आपको ड्यूटी ड्रॉबैक नहीं मिलेगा। एप्लीकेशन जो है वो आपको तीन महीने के अंदर अंदर फाइल करनी है from the date of export of goods. जब आप एक्सपोर्ट कर देते हो उसके तीन महीने के अंदर अंदर, एमसीक्यू तीन महीने के अंदर अंदर, तीन महीने के अंदर अंदर आपको क्या करना है, ड्यूटी ड्रॉबैक का एप्लीकेशन कर देना है, which can be extended up to twelve month subject to condition and payment of requisite fee and provided. मतलब आपका जो थ्री मंथ्स का टाइम है वो कुछ रीजन है तो ट्वेल्थ मंथ भी एक्सटेंड हो सकता है, उसके साथ आपको वो फॉर्म के साथ फी वगैरह भी जो है वो भर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या देखा, अगर आपने विदाउट यूज किए इंडिया में डायरेक्टली इंपोर्टेड प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर दिया तो 98% तक का ड्रॉबैक मिल जाएगा। आपको एप्लीकेशन तीन महीने के अंदर अंदर कर देना, जो कि बारह महीने तक एक्सटेंड हो जाएगा। करेक्ट है, इतना सिंपल है? यस सर, इतना सिंपल है। अभी नीचे क्या लिखा है कि अगर आपने कितना टाइम इंडिया में यूज किया तो कितना परसेंट ड्रॉबैक मिलेगा। तो सर याद कैसे रखें, देखो बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले अगर आपने तीन महीना यूज किया तो कितना मिलेगा, फिर थ्री टू सिक्स मतलब तीन तीन महीना बढ़ रहा है, three to six, six to nine, nine to twelve, twelve to fifteen, fifteen to eighteen और मोर देन एटीन। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्या हो रहा है, तीन तीन महीना बढ़ रहा है। सबसे पहले क्या है, अप टू थ्री मंथ तो 95% मिल जाएगा। सबसे ऊपर कितना मिल रहा था, 98% मिल रहा था, उसकी जगह पे कितना मिलेगा, 95% मिलेगा। सिर्फ आपको ये याद रखना है, 90 अगर आपने कोई इंपोर्ट करके गुड्स तीन महीने के लिए यूज किया है तो आपको कितना मिलेगा, 95% का ड्रॉबैक मिलेगा। सिंपल है। फिर अगर आपने कोई goods more than three month to six month use किया है, कोई भी गुड्स तीन महीने से ज्यादा यूज किया है पर सिक्स मंथ तक यूज किया है तो ऊपर 95 था, दस परसेंट कम कर दो, 85% आपको क्या मिल जाएगा, ड्रॉबैक मिल जाएगा। अगर छह महीने से ज्यादा नाइन मंथ तक यूज किया तो 85 का दस परसेंट कम कर दो, 75%। तो अप टू नाइन मंथ तक, एटीन मंथ के बाद तो कुछ मिलेगा ही नहीं। अप टू नाइन मंथ तक कितना मिलेगा, 95, 85, 75। अभी पाँच पाँच परसेंट कम होगा। अगर मोर देन नाइन मंथ है अप टू ट्वेल्व मंथ तो सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी फाइव से पाँच परसेंट कम हो गया। मोर देन ट्वेल्व मंथ है अप टू फिफ्टीन मंथ तो सिक्सटी फाइव परसेंट और more than fifteen month up to eighteen month है तो सिक्सटी परसेंट। याद करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। देखो वहां से क्या आपको लेना है, तीन महीना लेना है, तीन से छह, छह से नौ, मतलब तीन तीन महीना ऐड करते रहना है। और यहाँ पे ninety five, eighty five, seventy five, फिर पाँच पाँच कम करते रहो, सेवेंटी, सिक्सटी फाइव, सिक्सटी, जब सिक्सटी आएगा तो रुक जाओ, ऑब्वियसली आप यहाँ पे फिफ्टीन टू एटीन मंथ के ऊपर आ जाओगे। करेक्ट है, करेक्ट है सर।
फिर बात करते हैं drawback is allowed if use is over 24 month only with permission of commissioner of custom if sufficient cause is drawn. Drawback फिर भी मिलेगा अगर जो यूज है वो 24 महीने से ज्यादा, 24 मंथ से ज्यादा हुआ है तो भी अगर परमिशन लेके आते हो तो आपको मिल सकता है। कुछ केसेस में आपको ड्यूटी drawback मिलेगा ही नहीं, एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखो। अगर आपका ड्यूटी drawback का अमाउंट पचास रुपए से कम है, पचास रुपए से कम है तो आपको नहीं देंगे भाई, ठीक है ना, क्या फर्क पड़ता है, अननेसेसरी कंप्लायंस बढ़ जाएगा। अगर आपका ड्यूटी drawback का अमाउंट लेस देन फिफ्टी रुपीज है तो आपको drawback नहीं मिलेगा। यहाँ पे चार पॉइंट है ना, उसमें आपको drawback नहीं मिलेगा। Drawback shall be admissible, no duty drawback shall be admissible, मतलब कोई भी तरीके का ड्यूटी drawback आपको नहीं मिलेगा। पहला, अगर ड्यूटी drawback का अमाउंट पचास रुपए से कम है। दूसरा, ड्यूटी drawback एक्सीड करता है one third of market price of exported product. मतलब समझो आपका एक्सपोर्टेड प्रोडक्ट कितने का था, तीन लाख रुपए का था, और उसके ऊपर ड्यूटी drawback जो है ना वो एक लाख रुपए से भी ज्यादा है। मतलब वन थर्ड कितना होता है, तीन लाख का वन थर्ड एक लाख होगा, एक लाख से भी ज्यादा है तो आपको ड्यूटी, आपका ड्यूटी drawback का अमाउंट है वो एक परसेंट, जो एफओबी का वैल्यू है ना, एफओबी का मतलब क्या होता है, जो आपने पोर्ट तक जितना भी खर्चा किया है, पोर्ट एयरपोर्ट जो भी, उसका एफओबी के वन परसेंट से भी कम है ड्यूटी drawback का amount. The duty drawback amount is less than one percent of FOB value of export, तो वो केस में हम क्या नहीं करेंगे, हम आपको क्या नहीं देंगे, ड्यूटी drawback देंगे नहीं, बहुत छोटा अमाउंट है। एक्सेप्ट, पर उसका एक एक्सेप्शन है, where the amount of duty drawback exceed rupees पांच सौ, पांच सौ रुपए से ज्यादा अगर आपका ड्यूटी drawback का अमाउंट हो जाएगा तो हम दे देंगे, पर पांच सौ से कम है, प्लस यहाँ पे क्या लिखा है कि एक परसेंट ऑफ एफओबी से कम है तो हम आपको ड्यूटी drawback नहीं देंगे। और last point, where value of export goods is less than value of imported material use in a manufacture. अगर आपने जो एक्सपोर्ट गुड्स का वैल्यू है, जितना वैल्यू का एक्सपोर्ट किया है उससे ज्यादा आपने इंपोर्टेड गुड्स का वैल्यू है, मतलब जितना इंपोर्ट किया था उससे कम है एक्सपोर्टेड गुड्स का वैल्यू, तो where value of exported goods is less than value of imported material use in manufacture, तो वो केस में हम आपको क्या नहीं देंगे, ड्यूटी drawback नहीं देंगे। If necessary certain minimum value addition over the value of imported material can also be prescribed by government, government prescribe कर सकता है। तो ये चार पॉइंट वापस एक बार चाहिए तो पीछे जाके सुन लो, आ, पूछ सकते हैं क्वेश्चन, ठीक है। आ, फिर ड्यूटी drawback जो है आपको गवर्नमेंट को एक महीने के अंदर अंदर पे करना पड़ेगा, अगर नहीं पे करता है तो उसके ऊपर इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। अगर आपको ज्यादा ड्यूटी drawback मिल गया है, जितना आपका हक बनता था उससे ज्यादा, तो आपको दो महीने के अंदर अंदर क्या करना पड़ेगा, जो एक्सेस वाला पोर्शन है वो रिटर्न करना पड़ेगा, नहीं तो आपके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा और आपसे रिकवरी किया जाएगा। ड्यूटी drawback एनकरेज करता है एक्सपोर्ट को, क्यों करता है, ताकि डिमांड बढ़े, accelerates aggregate demand, it intends to propel the economic growth of the nation and they accelerate the GDP, ठीक है। यहाँ पे ये जो चार्ट दिया है कोई करने की जरूरत नहीं है, जो ऊपर पांच छह पॉइंट लिखे थे ना ड्यूटी drawback के, वही एज इट इज यहाँ पे ऐसे ऐसे करके बनाए हुए हैं, तो सेम टू सेम है। मतलब यहाँ पे जो थे ना, कहाँ पे पता है, ये वाले जो पॉइंट है ना, ये वाले, यही सेम टू सेम वहां पे ऐसा चार्ट बना के दिए हुए। फिर बात करते हैं डिमांड एंड रिकवरी का।
डिमांड ऑफ ड्यूटी, मतलब डिमांड का मतलब क्या होता है, पहले आपने टैक्स वगैरह नहीं भरा तो बाद में गवर्नमेंट आपको डिमांड कर रही है, उसके बाद तो जो डिमांड का नोटिस आना चाहिए वो राइटिंग में आना चाहिए, जरूरी है। उसके बाद उसमें रीजन लिखा रहना चाहिए क्यों डिमांड भेजा जा रहा है, और अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड भी देना चाहिए कि भाई सामने वाले को बोलने का मौका देना चाहिए कि भाई तुम भी अपना पक्ष रख सको, ठीक है। सो कॉज नोटिस दिया जाता है, कारण बताओ नोटिस कितने टाइम में, एक साल के अंदर अंदर दिया जाएगा from relevant date, that is one year from assessment या पेमेंट ऑफ ड्यूटी। जब आपने पहले पेमेंट ऑफ ड्यूटी किया था, ड्यूटी नहीं किया, तो जब असेसमेंट खत्म हुआ उसके एक साल के अंदर अंदर आपको क्या सो कॉज नोटिस सर्व होगा। आ, अगर आपका जो ड्यूटी है या उसके ऊपर का इंटरेस्ट है या तो पे नहीं किया है या फिर शॉर्ट पेड किया है, किसकी वजह से, कल्यूजन की वजह से या मिस रिप्रेजेंटेशन या सप्रेशन ऑफ फैक्ट या मिस स्टेटमेंट, मतलब फ्रॉड वगैरह की वजह से आपने नहीं किया है, तो आपका जो नोटिस है वो पांच साल तक सर्व हो सकता है। पहले क्या लिखा, एक साल तक सर्व होगा सो कॉज नोटिस, एक साल फ्रॉम डेट ऑफ असेसमेंट। बाद में क्या बोला, अगर ये तीन केसेस है, collusion, wilful suppression of fact या फिर मिस स्टेटमेंट, तो पांच साल तक हो सकता है। Demand of duty provision also calls attachment of property, आपकी प्रॉपर्टी को भी जब्त किया, अटैच किया जा सकता है, मतलब वो लोग क्या कर लेंगे, सीज कर लेंगे। कब तक, छह महीने तक कर सकते हैं और छह महीने के लिए और बढ़ा सकते हैं, मतलब सिक्स मंथ प्लस एक्सटेंड कर सकते हैं सिक्स मंथ पर दो साल से ज्यादा आपका प्रॉपर्टी का अटैचमेंट नहीं कर सकते, मैक्सिमम दो साल कर सकते हैं। पहले बोला छह महीना कर सकते हैं प्लस छह महीना और एक्सटेंड कर सकते हैं, पर दो साल से ज्यादा नहीं कर सकते आपका अटैच प्रॉपर्टी। फिर post which duty must be collected, post which the duty must be collected in name of custom duty and paid to the credit of the government, ठीक है। Uh, फिर बात करते हैं confiscation of goods and conveyance. यहाँ पे अभी क्या बोला है, बहुत ही चिंदी चिंदी चीजें लिखी हुई है कि आपकी इंपोर्टेड गुड्स कब ये कॉन्फिस्केट हो सकते हैं। कॉन्फिस्केट का मतलब क्या होता है, uh, फोर्सफुल सीजर, आपका सीज कर दिया है गुड्स, या repossession of goods by government, government ने पोजेस कर लिया है without any compensation to owner. ये इंपॉर्टेंट है कि आप ओनर को कंपेंसेट किए बिना आपने गुड्स क्या कर लिया है, रख लिया है। कब रख सकते हो, तो इंपोर्टेड गुड्स कब रख सकते हो, एक्सपोर्टेड गुड्स कब रख सकते हो, ऐसा तीन चार कन्वेंस कब रख सकते हो, उसके बारे में बोला हुआ है। सबसे पहले इंपोर्टेड गुड्स अब कब कब कर सकते हो कॉन्फिस्केट। तो देखो पहला पॉइंट क्या लिखा है, बहुत ही सिंपल लिखा है कि आपको जिस पोर्ट पे आना चाहिए था, अपॉइंटेड पोर्ट पे, उसको छोड़ के आप कोई दूसरे पोर्ट पे जाके गुड्स लोड करके आ गए तो आपके गुड्स क्या कर देंगे, कॉन्फिस्केट कर देंगे, आपको वही जगह पे लेके जाने। दूसरा, आपने कोई रूट दूसरा चूज कर दिया, जो रूट आपको बताया गया था उसको छोड़ के आप कोई दूसरे रूट से आ रहे हो तो आपको गुड्स क्या कर दिया जाएगा, कॉन्फिस्केट कर दिया जाएगा। थर्ड पॉइंट है, आ, कोई आप दूसरे पोर्ट पे लेके चले गए, purpose of being landed at a place other than custom port, custom port को छोड़ के कोई और पोर्ट पे आपने लैंड करा दिया। चौथा क्या है, ड्यूटीएबल या प्रोहिबिटेड गुड्स जो है वो आपने कंसील करके रखे हैं, मतलब छुपा के रखे हैं, तो भी आपका गुड्स क्या कर लिया जाएगा, कॉन्फिस्केट कर लिया जाएगा। पांचवा, आपने डिस्क्लोज नहीं किए हैं, आपने जो गुड्स थे वो इंपोर्ट जनरल मैनिफेस्ट में, मतलब जो भी डॉक्यूमेंट थे उसमें क्या नहीं किया, डिस्क्लोज नहीं किया, तो भी कॉन्फिस्केट कर दिया जाएगा। छठा, आपने वेयर हाउस से या फिर कस्टम स्टेशन से निकाल दिए गुड्स बिना परमिशन के, मतलब ऐसे ही घर पे लेके चले गए, तो भी आपके गुड्स कॉन्फिस्केट किए जा सकते हैं। सातवां पॉइंट, Goods which do not match with description, जो डॉक्यूमेंट में गुड्स का डिस्क्रिप्शन लिखा था, बोला था गोल्ड है पर आप लेके कुछ और आए हो, तो ऐसा कुछ हो रहा है तो भी आपका क्या हो जाएगा, कॉन्फिस्केट हो जाएगा। और लास्ट पॉइंट, जो कि गुड्स एग्जेम्प्ट थे from duty which eventually not met, मतलब any goods which are exempted from a duty subject to a condition, मतलब कोई ऐसा कंडीशन था कि ये कंडीशन फुलफिल करोगे तो हम एग्जेम्पशन देंगे, पर आपने वो कंडीशन फुलफिल नहीं की तो भी आपके गुड्स क्या हो जाएंगे, कॉन्फिस्केट हो जाएंगे। तो याद करने की जरूरत है बिल्कुल नहीं, सुन लो, समझ लो, एक दो बार रीड कर लो, बस काम बन जाएगा, रटने की कोई जरूरत नहीं इसको। फिर आपके एक्सपोर्टेड गुड्स का भी कॉन्फिस्केट होंगे, सेम टू सेम पॉइंट है। आप कोई दूसरे पोर्ट पे लेके चले गए, आपने कोई दूसरा रूट ले लिया, आपने कोई दूसरा कस्टम पोर्ट पे डाल दिया, आपने गुड्स कंसील किए थे मतलब छुपा के रखे थे, आपने परमिशन नहीं ली, एनी गुड्स लोडेड, आपने एक्सपोर्ट करने के लिए लोड कर दिया wrongful manner without permission, permission लिए बिना आपने क्या कर दिया, लोड कर दिया, डिस्क्रिप्शन आपके डॉक्यूमेंट से मैच नहीं हो रहा है, या फिर any goods on which import duty was not paid, आपने जब इंपोर्ट किया था वो टाइम पे इंपोर्ट ड्यूटी पे नहीं किया, अभी आप ड्यूटी drawback मांगने जा रहे हो तो भी आपके गुड्स क्या हो जाएंगे, कॉन्फिस्केट हो जाएंगे। सिंपल है। फिर बात करते हैं कन्वेंस की। आपका कन्वेंस कब कॉन्फिस्केट हो सकता है, तो कन्वेंस कॉन्फिस्केट कब होगा? आ, तो सबसे पहले लिखा है कि आप गुड्स को कंसील कर रहे थे उसमें डाल के, any vessel which has been within Indian custom water, Indian water में है, या फिर एयरक्राफ्ट इंडिया में है, या व्हीकल इंडिया में है, जो कि ऐसा स्ट्रक्चर किया हुआ है कि जिसमें क्या हो रहा है, गुड्स का कंसीलमेंट हो रहा है, मतलब गुड्स को छुपाया जा रहा है। फिर सेकंड बात करें conveyance from which goods are destroyed to prevent seizure, मतलब गुड्स को गवर्नमेंट कब्जा करे उससे पहले अगर आप ऐसे कन्वेंस में उसको डिस्ट्रॉय कर रहे हो तो वो कन्वेंस के ऊपर ही गवर्नमेंट क्या कर देगी, सीज कर देगी, कॉन्फिस्केट कर देगी। थर्ड पॉइंट क्या है, कन्वेंस को रोकना था पर वो didn't so any conveyance which had to stop in stop और लैंड, मतलब वहां पे उतरना था या वहां पे वो गाड़ी को लैंड करवाना था, पर वो लैंड की ही नहीं, वो किधर और निकल गई, तो उसको भी क्या कर लिया जाएगा, कॉन्फिस्केट कर दिया जाएगा। चौथा, any vessel from which goods which have been cleared for exportation, कोई भी ऐसी वेसल है जिससे गुड्स की क्या करना था, क्लियर करना था एक्सपोर्टेशन के लिए, under a claim for duty drawback were unloaded without necessary permission, मतलब आपने गाड़ी से अनलोड कर दिया बिना परमिशन के तो भी आपका कन्वेंस जो है वो जो गाड़ी है वो हम क्या कर लेंगे, कॉन्फिस्केट कर लेंगे। Any conveyance which carries goods into India, कोई भी ऐसी कन्वेंस है जो इंडिया में गुड्स लेके आ रही है वो खुद मिसिंग है, मतलब इंडिया में लेके आई सामान फिर वो गायब हो गई, तो वो केस में वो गाड़ी को कन्वेंस करना, तुम्हारा कॉन्फिस्केट करना तुम्हारा काम है। और लास्ट में कोई भी कन्वेंस या एनिमल जो स्मगलिंग के लिए यूज हो रहा है तो उसको भी हम क्या करेंगे, कॉन्फिस्केट करेंगे। तो छह पॉइंट है। सबसे पहले गुड्स कंसील कर रहे हो, फिर गुड्स डिस्ट्रॉय कर दिए, आपने क्या किया, आप रुके नहीं, मतलब डिडंट स्टॉप, फिर आपने क्या किया, अनलोड कर दिया विदाउट परमिशन, फिर पांचवा क्या था आपका गुड्स जो व्हीकल है वो मिसिंग है, और लास्ट आपने स्मगलिंग के लिए यूज कर रहे थे। Uh, फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या बोलता है, जो पैकेजेस है, ऐसे कोई गुड्स है जो कि स्मगलिंग वगैरह के लिए यूज हो रहे थे या कॉन्फिस्केशन के लिए लायबल है, तो वो जो पैकेज में आए थे वो पैकेज भी क्या हो जाएंगे, कॉन्फिस्केट हो जाएंगे।
फिर नेक्स्ट क्या बोलता है, any goods use to conceal the smuggled goods, कोई भी ऐसे गुड्स है जिसकी वजह से स्मगलिंग गुड्स का स्मगलिंग हो रहा था, मतलब बाइक वगैरह कोई भी ऐसे तरीके की गुड्स है जिसकी वजह से वो स्मगलिंग हो रहा था, तो वो भी कॉन्फिस्केट कर लिया जाएगा। फिर बात करते हैं state that where the smuggled goods undergo a change in their physical form. अगर आपने स्मगलिंग वाले गुड्स का फिजिकल फॉर्म चेंज कर दिया है, कोई दूसरे फॉर्म में कर दिया, जैसे गोल्ड बार थे उनको ज्वेलरी बना दिया तो वो ज्वेलरी को भी कॉन्फिस्केट किया जाएगा। या फिर आपने वो जो स्मगलिंग गुड्स है उसको किसी और गुड्स के साथ मिक्स कर दिया है जो कि अभी सेपरेबल नहीं है, इनसेपरेबल है, मतलब एक ही हो गए हैं, तो वो केस में भी आ, आपका कॉन्फिस्केशन हो जाएगा, भले ही वो इनसेपरेबल है फिर भी। आ, फिर कस्टम अथॉरिटी को आपको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देना पड़ेगा, ऑब्वियस सी बात है। फिर बात करते हैं कि ओनर्स ओनर के ऊपर होगा, मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी ओनर के ऊपर होगा कि उसको बताना पड़ेगा कि जो ये मैं लेके आया हूँ वो आपका ये नहीं है, स्मगलिंग वाला गुड्स नहीं है। फिर बात करें कि आपको सो कॉज नोटिस, डिपार्टमेंट को सो कॉज नोटिस देना जरूरी है किसको, ओनर को, on the ground that he should be given opportunity to make representation. उसको भी अपना रिप्रेजेंटेशन करने का मौका देना है कि भाई वो क्या सोचता है, उसका क्या पॉइंट है। और सो कॉज नोटिस वो इश्यू कर देगा ऐसा ऑफिसर जो कि असिस्टेंट कमिश्नर के नीचे का रैंक का नहीं है, मतलब मिनिमम असिस्टेंट कमिश्नर या उसके ऊपर का ऑफिसर क्या करेगा, आपको सो कॉज नोटिस भेजेगा। फिर 125 क्या बोलता है, states that authorise officer may allow the owner an option to pay fine, मतलब आपका गुड्स कॉन्फिस्केट करने की जगह आपके ऊपर क्या लगा देंगे, फाइन लगा देंगे। आ, फिर confiscated goods vest with the central government, और गुड्स किसके पास रहेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट के। पता है ये सब एक प्रोसीजर दिया हुआ है। नेक्स्ट आते हैं रिफंड के केस में। तो देखो दो तरीके के रिफंड यहाँ पे बताए हुए, एक्सपोर्ट ड्यूटी के सामने रिफंड कैसे मिलेगा, इंपोर्ट ड्यूटी के सामने कैसे मिलेगा। एक्सपोर्ट ड्यूटी के सामने रिफंड तब मिलेगा जब आपने पहले गुड्स एक्सपोर्ट किए थे तो आपने एक्सपोर्ट ड्यूटी पे किया रहेगा, करेक्ट है। अभी आपने एक्सपोर्ट ड्यूटी जो पे किया है उसका रिफंड चाहिए तो आपको वो गुड्स वापस आपके पास आने चाहिए। The goods are return to such person other than by way of resale, मतलब आपने वापस परचेस नहीं किया, मतलब कोई डिफेक्टिव निकल गया या कोई ऐसी चीज है कि वो गुड्स वापस आपके पास आए हैं तो आपको रिफंड मिल सकता है। और दूसरा, the goods are re imported within one year from date of exportation. आपने जब एक्सपोर्ट किया था वहां से एक साल के अंदर अंदर आपने क्या कर दिया है, री इंपोर्ट कर दिया। तो ये केस में आपको रिफंड मिल जाएगा। रिफंड का एप्लीकेशन आपको छह महीने के अंदर अंदर करना है। छह महीना कहाँ से, जब आपने प्रॉपर ऑफिसर ने पहले आपको क्लियरेंस दिया था एक्सपोर्ट के लिए, ठीक है। फिर इंपोर्ट ड्यूटी के रिफंड की बात करते हैं। तो इंपोर्ट ड्यूटी के रिफंड की बात तब करेंगे जब आपका गुड्स जो है वो फाउंड होता है कि वो जो गुड्स है वो डिफेक्टिव है, या तो क्या है डिफेक्टिव है या फिर कंफर्मिटी विद स्पेसिफिकेशन नहीं है, मतलब जो स्पेसिफिकेशन का गुड्स आपके पास आना चाहिए था उसके अलावा कोई अजीब टाइप का गुड्स आ चुका है। दूसरा, ऐसा गुड्स जिसके ऊपर आपने ड्यूटी ड्रॉबैक क्लेम नहीं किया है, या तीसरे ऐसे टाइप के गुड्स जो कि या तो एक्सपोर्ट कर दिए चुके हैं वापस, या फिर जो इम्पोर्टर है उसने अपना टाइटल छोड़ दिया है कि भाई ये गुड्स मेरे है ही नहीं, मुझे चाहिए ही नहीं। या तीसरा पॉइंट जहां पे आपके गुड्स डिस्ट्रॉय कर दिए हैं आपने, In presence of proper officer, तो आपको क्या ड्यूटी का रिफंड मिल जाएगा। पहला आपने एक्सपोर्ट वापस कर दिया, या फिर आपने टाइटल रिलिंक्विश कर दिया, या फिर आपने गुड्स को ही डिस्ट्रॉय कर दिया, या फिर गुड्स डिफेक्टिव निकले, या फिर आपने ड्यूटी ड्रॉबैक क्लेम नहीं किया, ये सब केसेस में आप रिफंड ले सकते हो। रिफंड कब रिफंड ले सकते हो, एप्लीकेशन कब तक करना है, यहाँ पे भी छह महीने के अंदर अंदर करना है from relevant date. Relevant date का मतलब क्या है, अगर एक्सपोर्ट किया है तो जब आपने एक्सपोर्ट किया है वहां से छह महीना, रिलिंक्विश किया है तो जब टाइटल रिलिंक्विश किया है वहां से छह महीना, डिस्ट्रॉय हो चुका है तो गुड्स जहां से डिस्ट्रॉय हुआ है वहां से छह महीना, तो बेसिकली वो, वो है। और यहाँ पे नीचे क्या लिखा है कि ये ऊपर वाले केस को छोड़ दे तो बाकी सब केस में आपका लिमिटेशन पीरियड वन ईयर का है, मतलब आपको एक महीने वन एक साल का है, आपको एक साल के अंदर अंदर एप्लीकेशन करना है, एक्सेप्ट दिस केस जहाँ पे छह महीना लिखा हुआ है ये केसेस, ठीक है। ये date of relinquishment, date of proper, मतलब ये सब केसेस को छोड़ दे तो बाकी सब केस में वन ईयर है लिमिटेशन पीरियड। फिर यहाँ पे मिसलेनियस है, एक बार मिसलेनियस असेसमेंट के बारे में कुछ चीजें बोली हुई है, एक बार रीड कर लेना। उसके बाद प्रोहिबिशन के बारे में बोले तो सेंट्रल गवर्नमेंट में प्रोहिबिट इधर एब्सोल्युटली और सब्जेक्ट टू सच कंडीशन, या तो पूरा का पूरा या कंडीशन के साथ स्पेसिफाई कर सकता है इन नोटिफिकेशन द इंपोर्ट और export of goods specified description को क्या कर सकता है, प्रोहिबिट कर सकता है, मतलब रोक सकता है। कब रोकेगा, जब एनपीएस का पैनल बैठेगा तब क्या करेगा, वो प्रोहिबिट करेगा। एनपीएस पैनल क्या होता है, एन यानी जब नेशनल सिक्योरिटी का खतरा रहेगा, पी यानी पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करना है, एस यानी कुछ स्मगलिंग को प्रोहिबिट कर सकता है, नेक्स्ट पी यानी बैलेंस ऑफ पेमेंट को सेफगार्ड करने के लिए, ए यानी कोई एनिमल को प्रोटेक्ट करने के लिए, ह्यूमन लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए, नेक्स्ट एन यानी नेशनल खजाने को बचाने के लिए, ई यानी आपका है exchange, conservation of exchange, foreign exchange का कंजर्वेशन करने के लिए, ई यानी आपका है ई, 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 ई तो हो गया, चलो कंजर्वेशन ऑफ एक्सचेंज, और एल यानी कानून लॉ के कॉन्ट्रावेन ना हो उसका प्रिवेंशन करने के लिए, और पेटेंट का या ट्रेडमार्क का प्रोटेक्ट करने के लिए। ये एनपीएस पैनल करके एक मेमोनिक है जो दो मिनट में आप याद कर सकते हो, चार पॉइंट याद रख लेना, चार पांच पॉइंट। नेशनल सिक्योरिटी, एन यानी पी यानी पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए, एस यानी स्मगलिंग, पी यानी आपका payment, next balance of payment, next P यानी पेटेंट, ए यानी एनिमल या ह्यूमन, नेक्स्ट एन है आप नेशनल ट्रेजर को प्रोटेक्ट करने के लिए, फिर ई यानी है आपका एक्सचेंज को कंजर्व करने के लिए, और लास्ट में लॉ को प्रोटेक्ट करने के लिए। फिर अगर आप ऑफेंस कुछ कर देते हो, ऑफेंस का मतलब क्या होता है, ऑफेंस का मतलब होता है आपने मिस डिक्लेरेशन किया है गुड्स के बारे में, उसकी वैल्यू डिस्क्रिप्शन के बारे में, उसके डॉक्यूमेंट वगैरह में, या फिर आपने कोई अलाइड एक्ट है, रिलेटेड कानून है, जैसे कि वाइल्ड लाइफ का एक्ट है, ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट है, फूड लॉ एक्ट है, उसमें कोई वायलेशन कर दिया है, या फिर आपने गुड्स को गलत जगह पे लैंड करा दिया है, तो वो केस में आपके ऊपर सिविल लाइबिलिटी भी लगेगा, क्रिमिनल लाइबिलिटी भी लगेगा। क्रिमिनल लाइबिलिटी क्या रहेगा, सात साल का पनिशमेंट, सेवन ईयर्स का पनिशमेंट, सेवन ईयर्स का पनिशमेंट। अगर आपका ऑफेंस में आपने ड्यूटी को चोरी किया है पचास लाख रुपए से ज्यादा, कितना, पचास लाख रुपए से ज्यादा तो आपका नॉन बेलेबल वारंट इशू हो जाएगा। अगर आपने ड्यूटी ड्रॉबैक क्लेम किया है फ्रॉडुलेंटली पचास लाख रुपए से ज़्यादा, तो भी नॉन बेलेबल आपके ऊपर क्या हो जाएगा, वारंट इशू हो जाएगा, मतलब आपका क्राइम नॉन बेलेबल रहेगा बेसिकली। देखो सात साल का पनिशमेंट, अगर 50 लाख रुपए से ज़्यादा ड्यूटी चोरी कर रहे हो या 50 लाख रुपए से ज़्यादा ड्यूटी ड्रॉबैक क्लेम कर रहे हो फ्रॉडुलेंटली, तो आपके ऊपर नॉन बेलेबल आपका क्राइम हो जाएगा। सिविल लाइबिलिटी क्या है, बहुत ही सिंपल सी है, आपका ड्यूटी आपसे ले लेंगे जो आपने नहीं भरा, आपके ऊपर इंटरेस्ट लगाएंगे, आपके ऊपर पेनल्टी लगाएंगे, आपका गुड्स कॉन्फिस्केट करेंगे, आपका कन्वेंस कॉन्फिस्केट करेंगे, फिर आपका जो भी अनअकाउंटेड गुड्स है उसके ऊपर 200% तक ड्यूटी लगाएंगे, और आपका जो फॉर्ज डॉक्यूमेंट है वैल्यू दिखाया है उसके ऊपर पाँच टाइम तक का क्या लगाएंगे, ड्यूटी लगाएंगे। तो क्या आपका टैक्स लेंगे, इंटरेस्ट लेंगे, पेनल्टी लेंगे, कॉन्फिस्केट करेंगे गुड्स को भी कन्वेंस को भी, डबल क्या लगाएंगे, अनअकाउंटेड गुड्स के ऊपर ड्यूटी लगाएंगे, और पांच टाइम तक फॉर्ज डॉक्यूमेंट के ऊपर क्या लगाएंगे, टैक्स लगाएंगे। The normal limit of above prosecution, jail भी होगा एक साल तक, पर अगर आपने फ्रॉड का कोशिश किया है तो पाँच साल का जेल हो सकता है, जो एक ऊपर पॉइंट था सेम टू सेम है। फिर बस दो छोटे छोटे टॉपिक बचे हुए हैं, पॉइंट बचे हुए हैं, आपको ये वीडियो दो एक दो बार टू एक्स की स्पीड में देखना है, ये सब चीज़ें बैठ जाएगी। एडवांस रूलिंग, एडवांस रूलिंग का क्या मतलब होता है, आप डिसीज रूलिंग का मतलब क्या होता है, जजमेंट। एडवांस का मतलब क्या होता है, आप एडवांस में जजमेंट ले रहे हो, करेक्ट है। This refers to determination by authority of question of law or fact specified in the application regarding liability to pay duty in relation to activity proposed to be undertaken. अभी आपने अंडरटेक एक्टिविटी नहीं किया, आप करने वाले हो, उसके लिए आप अभी से क्या ले रहे हो, जजमेंट ले रहे हो कि मुझे कितना ड्यूटी पे करना है। ये किसके रिलेटेड होगा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए होगा कस्टम में। आपको एप्लीकेशन चार कॉपी में देना है, कितने में, क्वाड्रिक क्वाड्रा डुप्लीकेट, ठीक है भाई, चार कॉपी में देना पड़ेगा विद द फीस स्पेसिफाइड, जो भी फीस है वो दे दो। और ये आप एप्लीकेशन एक बार देते हो तो उसके तीस दिन के अंदर अंदर आप क्या कर सकते हो, विड्रॉ कर सकते हो एप्लीकेशन, ठीक है। It is important to note that, ये इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना आ, कि जो पहले से कोर्ट ट्रिब्यूनल या कोर्ट के सामने पेंडिंग है उसके सामने आप एडवांस रूलिंग नहीं ले सकते, और आपका जो रूलिंग का जजमेंट है वो 90 डेज के अंदर अंदर आना चाहिए। तो यहाँ पे क्या क्या ध्यान रखने की जरूरत है, एडवांस रूलिंग का मतलब क्या होता है, आपको जो प्रपोज ट्रांजेक्शन है उसके सामने ले सकते हो, क्वेश्चन ऑफ लॉ के सामने भी ले सकते हो, फैक्ट के सामने भी ले सकते हो। इंपोर्ट एक्सपोर्ट के लिए लोगे, क्वाड्रा डुप्लीकेट चार कॉपी में आप क्या दोगे, एप्लीकेशन दोगे, फीस जो भी स्पेसिफाइड है उसके बारे में आ, आपको जमा करा देनी है। तीस दिन के अंदर अंदर आप विड्रॉ कर सकते हो, पर इसकी जगह पे आपका कोई ट्रिब्यूनल या कोर्ट में ऑलरेडी केस पड़ा हुआ है तो आप क्या नहीं ले सकते, एडवांस रूलिंग नहीं ले सकते। और ruling must be made within ninety days, और नब्बे दिन के अंदर अंदर आपको रूलिंग देना पड़ेगा। थर्टी डेज में आप विड्रॉ कर सकते हो, नब्बे दिन में सामने वाला आपको रूलिंग देगा, मतलब डिपार्टमेंट देगा। सेटलमेंट कमीशन की बात करते हैं तो सेटलमेंट कमीशन क्या बोलता है, settlement commission has been constituted under customs act to settlement commission, नाम भी देखो ना क्या है, सेटलमेंट का कमीशन है, मतलब मांडवली कमान करने वाला कमीशन है, मतलब आपका मांडवली करने वाला है एक इसके साथ, गवर्नमेंट के साथ। तो settlement commission has been constituted under the custom act to provide speedy resolution of dispute. जो भी आपके डिस्प्यूट लंबे लंबे टाइम तक चलते हैं ना, आप यहाँ पे एप्लीकेशन कर दो, फटाफट आपके डिस्प्यूट सॉल्व कर देंगे आप।
Cases can be referred by applicant with commission, ठीक है। नो एप्लीकेशन फॉर डिटरमाइनिंग, यहाँ पे कुछ लिखना भूल गए इंस्टीट्यूट वाले, छोड़ो। Once the case is submitted, अगर आपका एक बार केस सबमिट हो जाता है तो ये सेटलमेंट कमीशन का इसके ऊपर एक्सक्लूसिव जुरिस्डिक्शन होगा, मतलब दूसरे कस्टम ऑफिसर इसमें फिर कुछ इंक्वायरी वगैरह नहीं कर सकते। एक बार यहाँ पे केस आ गया, final. Application will be dispose effectively and suitable order would be issued by the commission. एक बार आपका एप्लीकेशन डिस्पोज हो चुका है तो कमीशन क्या करेगा, एक बार ऑर्डर दे देता है तो आपका जो एप्लीकेशन है वो डिस्पोज हो जाएगा इफेक्टिवली, ठीक है। Order of commission are non appealable, ये एमसीक्यू पूछ सकता है। जो सेटलमेंट कमीशन का ऑर्डर होता है उसके सामने आप अपील नहीं कर सकते, पर रिट पिटिशन डाल सकते हो, writ jurisdiction of high court है यहाँ पे, पर आप अपील नहीं कर सकते। Appellant can also take route of, जिसको अपील करना है वो क्या कर सकता है, ट्रिब्यूनल का या हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का रूट ले सकता है अंडर लिटिगेशन मोड, तो वो ले सकता है, पर अपीलेबल नहीं है आपका ऑर्डर, ठीक है, समझ गए। तो यहाँ पे सेटलमेंट कमीशन के साथ आपका पूरा का पूरा customs खत्म हो जाता है। 30-35 पेज आपके मॉड्यूल में थे, सब कुछ हम लोग ने कर लिया है। एक सेशन शायद मैं और करवा लूंगा आपको जिसमें क्वेश्चन आंसर सॉल्व करा दूंगा, प्रैक्टिस कर लेंगे कुछ। एक डेढ़ पेज जो बचा हुआ है इंपोर्ट एक्सपोर्ट प्रोसीजर, वो शायद उसमें कर लेंगे, नहीं तो कुछ ऐसी बड़ी बातें रीड कर लेना। बाकी अपना मोस्ट ऑफ मैंने पूरा आपको फटाफट Revise करा लिया है। अगर सिर्फ यहाँ से देख के भी क्वेश्चन सॉल्व करोगे आपके सब क्वेश्चन सॉल्व होंगे, this is my guarantee. आपको क्या करना है, एक दो बार अच्छे से two x, one point five x, one point seven five x की स्पीड में एकदम कॉन्सेंट्रेट मोड में एक जगह पे बैठ के देखना है तो आपका हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका Customs Act पूरा हो जाता है। अभी लेसन राउंड अप कर रहे हैं, तो अपन तो राउंड अप भी किया, फटाफट एकदम किया वैसे भी, चलो ठीक है। Thanks a lot for watching this video, bye bye, God bless you, take care. अच्छा लगा तो लाइक वाइक कर देना, अच्छा लगा तो नहीं तो कोई बात नहीं, ठीक।